Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो चलिए आज हम रिवाइज करने वाले हैं बहुत ही ज्यादा जरूरी टॉपिक आप लोगों के लिए, जिसका नाम है P G B P, profit and gain from business और प्रोफेशन। एंड गाइज ये टॉपिक जो है आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन रहता है, और वो फर्स्ट क्वेश्चन आपका टोटल इनकम का क्वेश्चन रहता है, जिसमें आपको टोटल इनकम निकालनी रहती है। उसमें आप देखोगे मेजर पोर्शन जो है वो आपका पीजीबीपी से रहता है। इसको अपन बार बार पीजीबीपी बोलेंगे तो मेजर कंपोनेंट रहता है, मेजर पोर्शन रहता है, वो आपका पीजीबीपी से रहता है। तो ये टॉपिक को रिवाइज करने से पहले कुछ चीजें मैं आपको बता दूं। पहली चीज तो आप अपने आप को बिजनेसमैन समझोगे इस टॉपिक में, और दूसरी चीज जब भी आप इस टॉपिक को पढ़ते हैं तो आपके दिमाग में ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हमेशा रहना चाहिए। मीन्स ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हमेशा आपके दिमाग में रहना चाहिए। और इस प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड में है वो आपकी इनकम्स आती है, और वो इनकम कौन सी सेक्शन में दे रखी है, एक तो अट्ठाईस में और एक तुम्हारी इकतालीस में। तो सेक्शन अट्ठाईस एंड इकतालीस है वो इनकम की बात करती है जो पी एंड एल के क्रेडिट साइड में आएगी, और डेबिट साइड में आपके जितने भी एक्सपेंसेस है वो डेबिट साइड में आएंगे। एक्सपेंसेस दे रखे हैं सेक्शन तीस से लेके सैंतीस के बीच में। तो सेक्शन तीस से सैंतीस है वो एक्सपेंसेस की बात करता है। एक्सपेंसेस पी एंड एल के डेबिट साइड में आएंगे और जो भी इनकम है वो पी एंड एल के क्रेडिट साइड में आएगी, और जो भी बचेगा उसको हम बोलेंगे आपका पीजीबीपी का इनकम, या आप नेट प्रॉफिट बोल सकते हो। और ये वाली इनकम पे आपको पीजीबीपी हेड में टैक्स लगेगा। तो चलिए चालू करते हैं इस टॉपिक को रिवाइज करना। सबसे पहली सेक्शन है सेक्शन अट्ठाईस, जो कि चार्जिंग सेक्शन है। चार्जिंग सेक्शन ये बोलती है कि इस पर्टिकुलर हेड में कौन सी इनकम आएगी। तो मैं बता दूं यहां पे एक लिस्ट दे रखी है कि ये ये इनकम है वो पीजीबीपी हेड में आती है। सबसे पहला पॉइंट बोलता है any profit or gain arising from business or profession carried on by assessee at any time during the previous year. मैं साल में कभी भी आप बिजनेस या प्रोफेशन करते हो और उससे कोई भी प्रॉफिट और गेन होता है that's taxable under this head. ये कॉमन पॉइंट हो गया। अब एक चीज समझना, हमेशा गवर्नमेंट चाहती है आप एक्सपोर्ट करो। अब आप जब एक्सपोर्ट करते हो, एक्सपोर्ट के सामने आपको ड्यूटी ड्रॉबैक मिलता है, वो ड्यूटी ड्रॉबैक पीजीबीपी हेड में टैक्सेबल होगा। या जब आप एक्सपोर्ट करते हो उसके सामने आपको सब्सिडी मिलती है, आपको गवर्नमेंट ग्रांट मिलता है, एक्सपोर्ट के अगेंस्ट में सब्सिडी मिलती है, तो वो टैक्सेबल होगा पीजीबीपी हेड में। और जब आप एक्सपोर्ट करते हो तो उसके अगेंस्ट में आपको डीईपी भी मिलता है, ड्यूटी एग्जेम्पशन पासबुक करके, ठीक है। या फिर डीएफआरसी, ये आजकल होता नहीं है, पहले होता था डीईपीबी डीएफआरसी, आपको एक सर्टिफिकेट मिलता है और वो सर्टिफिकेट अगर आप किसी को बेच देते हो तो उससे जो इनकम होगी that is also taxable under the head P G B P. अब एक चीज समझना, कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी से अगर आपको कुछ भी पैसा मिलता है that is taxable under the head P G B P अगर एम्प्लॉयर को मिलता है तो। अगर आपको याद रहेगा कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी से अगर एम्प्लॉयर को पैसा मिलता है that is taxable under the head P G B P, अगर एम्प्लॉय को पैसा मिलता है it is taxable under the head salary. And अगर मान लो एम्प्लॉय एम्प्लॉयर का रिलेशनशिप नहीं है और किसी को पैसा मिलता है that is taxable under income from other sources. एक और चीज समझना, अगर बिजनेस की वजह से आपको कोई भी गिफ्ट मिलता है, बेनिफिट मिलता है, परक्यूजिट मिलता है, Whether it is converted into money और not, means भले वो कन्वर्टेड इनटू मनी है या नहीं, मतलब बिजनेस की वजह से आपको कोई भी गिफ्ट मिलता है that is always taxable under the head P G B P. एक और चीज समझना, अगर कोई पार्टनर होता है और उस पार्टनर को पार्टनरशिप फर्म से सैलरी मिलती है, बोनस मिलता है, कमीशन मिलता है, रेम्यूनरेशन मिलता है, इवन इंटरेस्ट मिलता है, इवन इंटरेस्ट मिलता है पार्टनर को पार्टनरशिप फर्म से, it is always taxable under the head P G B P. एक और चीज समझना, अगर आपको कोई नॉन कॉम्पिट फीस मिलती है, नॉन कॉम्पिट फीस का मतलब होता है कंपटीशन ना करने के लिए आपको पैसा मिलता है। कि चलिए मैं आपको, आपने बोला कि आप डी टी नहीं पढ़ाओगे और डी टी नहीं पढ़ाओगे उसके लिए मैंने आपको कुछ पैसा दिया, that is called non compete fees, और वो आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा अंडर the head P G B P. या फिर not sharing of any know how, patent, copyright, trademark, franchise, design, formula, means आपके पास कोई इंटेंजिबल है, आपने किसी एक के साथ शेयर किया और आपने बोला कि मैं किसी और के साथ शेयर नहीं करूंगा, उसके लिए अगर आपको कोई भी पैसा मिलता है that is taxable under the head P G B P. एक और चीज समझना, अगर आपका स्टॉक इन ट्रेड है, वो स्टॉक इन ट्रेड को आप अगर कन्वर्ट कर देते हो इनटू कैपिटल असेट, तो जैसे ही स्टॉक इन ट्रेड को आप कैपिटल असेट में कन्वर्ट करते हो, वो कन्वर्जन की डेट पे जो भी फेयर मार्केट वैल्यू रहेगी उस स्टॉक इन ट्रेड की, that is taxable under the head P G B P. एक और चीज समझना, अगर मान लो आपका कोई भी बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट है और वो बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट जो था उसमें कुछ मॉडिफिकेशन हो जाता है, ऑल्टरेशन हो जाता है, टर्मिनेशन हो जाता है, और उसकी वजह से आपको अगर कोई कंपनसेशन मिलता है that compensation is taxable under the head P G B P. जैसे मान लो मेरे पास डोमिनोज पिज्जा की एक फ्रेंचाइजी है और वो पिज्जा की फ्रेंचाइजी मुझे दी गई है, उसके लिए टेन ईयर्स के लिए मेरे पास फ्रेंचाइजी है और उसमें कंडीशन है कि मेरे इस एरिया में डोमिनोज वाले और किसी को फ्रेंचाइजी नहीं देंगे। लेकिन मान लो डोमिनोज वालों ने किसी और को भी फ्रेंचाइजी दे दी, तो मैंने बोला ये तो गलत हो गया, आपने बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट था उसका वायलेशन कर दिया, टर्मिनेट कर दिया बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट को, मैंने उस उनसे कंपनसेशन मांगा और जब मैंने उनसे कंपनसेशन मांगा उन्होंने मुझे कोई कंपनसेशन दे दिया, तो that compensation is taxable under the head P G B P, वो पीजीबीपी हेड में टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, हमेशा ध्यान रखना कि कभी भी आपका जो बिजनेस होता है ना, बिजनेस में एक नॉर्मल बिजनेस होता है, एक स्पेकुलेटिव बिजनेस होता है। स्पेकुलेटिव बिजनेस को आप अलग बिजनेस ट्रीट करोगे, उसको आप सेपरेटली ट्रीट करना है स्पेकुलेटिव बिजनेस को। लेकिन आप मुझे पूछोगे स्पेकुलेटिव बिजनेस किसको बोलते हैं, तो स्पेकुलेटिव बिजनेस ऐसा बिजनेस होता है जिसको वादे का बिजनेस बोला जाता है, जिसमें एक्चुअल डिलीवरी नहीं होती है। मींस जो ट्रांजैक्शन है वो सेटल हो जाता है लेकिन उसमें एक्चुअल डिलीवरी नहीं होती है, उसको बोला जाता है स्पेकुलेटिव बिजनेस। तो नॉर्मल बिजनेस को और स्पेकुलेटिव बिजनेस को आपको अलग अलग ट्रीट करना है। अब आप मुझे बोलेंगे कि ऐसा क्यों, स्पेकुलेटिव बिजनेस को क्यों अलग से ट्रीट करते हैं? क्योंकि आपको याद रहेगा set off and carry forward में स्पेकुलेटिव बिजनेस के जो लॉस होते हैं ना, that can be set off only against speculative business का इनकम, एंड स्पेकुलेटिव बिजनेस के लॉस होते हैं वो that can be carry forward only for the four assessment year. ये दो रीजन की वजह से स्पेकुलेटिव बिजनेस के लॉसेस को अलग से ट्रीट करते हैं, स्पेकुलेटिव बिजनेस है उसको अलग से ट्रीट करते हैं। लेकिन एक चीज समझना, चार बिजनेस ऐसे हैं जो आपको लगेंगे स्पेकुलेटिव बट ये स्पेकुलेटिव नहीं है।
जिसमें एक्चुअल डिलीवरी नहीं हो रही है। ये लगेंगे स्पेकुलेटिव बट वो स्पेकुलेटिव नहीं है। ऐसे कौन कौन से बिजनेस है? सबसे पहला, अगर कोई हेजिंग कॉन्ट्रैक्ट है, हेजिंग कॉन्ट्रैक्ट है रॉ मटेरियल, मर्चेंडाइज या स्टॉक एंड शेयर्स में, वहां पे रिस्क को हेज करने के लिए, रिस्क को मिटिगेट करने के लिए आपने कोई हेज कॉन्ट्रैक्ट ले लिया तो वो तुम्हारा स्पेकुलेटिव ट्रांजैक्शन नहीं है। या फिर आपने कोई फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया है वो स्पेकुलेटिव नहीं है। एज वेल एज आपका डेरिवेटिव्स, डेरिवेटिव्स आपका शेयर से रिलेटेड है या कमोडिटी से रिलेटेड डेरिवेटिव्स है। शेयर से रिलेटेड डेरिवेटिव जिसको अपन फ्यूचर ऑप्शंस बोलते हैं, एंड कमोडिटी से रिलेटेड जो डेरिवेटिव्स रहते हैं जो एम सी एक्स में करते हैं, तो वहां पे अगर कोई डेरिवेटिव ट्रांजैक्शन है जो कि यहां रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में आपने किया है तो वो आपका स्पेकुलेटिव नहीं माना जाएगा, वो तुम्हारा नॉर्मल बिजनेस ट्रांजैक्शन ही माना जाएगा। तो स्पेकुलेटिव बिजनेस का मतलब होता है ऐसा बिजनेस जिसमें एक्चुअल डिलीवरी नहीं होती, जिसमें एक्चुअल डिलीवरी नहीं होती, that is called your speculative business करके। जैसे मान लो मैंने आपको बोला कि मैं वन मंथ के बाद आपको एक के जी गोल्ड सेल करूंगा। अब आपको भी पता है आप परचेज करने वाले नहीं है, मैं सेल करने वाला नहीं हूं। हम क्या करेंगे, एक महीने के बाद जो गोल्ड की रेट में फ्लक्चुएशन रहेगा उतना डिफरेंस एक दूसरे से सेटल कर देंगे। ऐसा करते हैं, that is called speculative. या फिर आपने इंट्राडे सुना होगा, इंट्राडे मतलब सुबह लाइक खरीदा, शाम तक आपने बेच दिया, आपको एक्चुअल डिलीवरी नहीं हुई, that is called speculative. But guys ध्यान रखना, ये थ्री टाइप्स के ट्रांजेक्शन स्पेकुलेटिव नहीं है। Hedging contract is not a speculative, forward contract is not a speculative and derivative is not a speculative. It is treated as a normal business transaction. You got my point or not? चलिए, आफ्टर सेक्शन अट्ठाईस नेक्स्ट सेक्शन आती है उनतीस। उनतीस ये बोलती है how to calculate the P G B P का इनकम। तो पीजीबीपी की इनकम निकालने के लिए बड़ा ही सिंपल है, आप सेक्शन तीस से लेकर तैंतालीस डी को फॉलो करो, आपको पीजीबीपी का इनकम मिल जाएगा। सेक्शन तीस से लेकर सैंतीस तक है, ये आपके एक्सपेंडिचर की बात करती है कि पी एंड एल के डेबिट में कौन कौन से खर्चे आएंगे। तो सेक्शन थर्टी ये बोलती है कि rent, rate, taxes, insurance and repair of the building. अगर कोई भी बिल्डिंग है, उस बिल्डिंग का जो रेंट है, रेट्स है, टैक्सेस है, इंश्योरेंस है, रिपेयर है, क्या उसका खर्चा अलाउ होगा या नहीं? तो देखो, रेंट के केस में अगर आप बिल्डिंग के ओनर हो तो आप खुद को तो रेंट पे नहीं कर सकते, तो रेंट है वो टेनेंट ने पे किया तो अलाउ है, ओनर खुद को तो रेंट पे नहीं कर सकता। लेकिन जो रेट्स है, टैक्सेस है, इंश्योरेंस है एंड रिपेयर है, रिपेयर में भी दो तरह के रिपेयर होते हैं, एक होता है रेवेन्यू रिपेयर, एक होता है कैपिटल रिपेयर। रेवेन्यू रिपेयर को करंट रिपेयर भी बोलते हैं, जो छोटा मोटा रिपेयर होता है that is called revenue repair. तो रेवेन्यू रिपेयर है वो अलाउ होता है, कैपिटल रिपेयर अलाउ नहीं होता, क्योंकि कैपिटल रिपेयर क्या होता है, असेट की कॉस्ट में जाके ऐड हो जाता है। तो देखिए सेक्शन थर्टी के हिसाब से जो भी आपका रेंट है, रेट्स है, टैक्सेस है, इंश्योरेंस है एंड रेवेन्यू रिपेयर है, तो रेंट है वो टेनेंट ने पे किया तो अलाउ हो जाएगा। अगर ओनर रेंट पे नहीं कर सकता तो ओनर के केस में कुछ भी अलाउ नहीं होगा। अब एक बात समझना, जब मैं बात करता हूं rates, taxes, insurance and revenue repair की, ये दोनों को अलाउ है। अगर ओनर ने पे किया तो भी अलाउ है, टेनेंट ने पे किया तो भी अलाउ है। रिपेयर अलाउ नहीं होता, कैपिटल रिपेयर अलाउ नहीं होता, क्योंकि वो असेट की कॉस्ट में जुड़ जाता है।
उसके बाद एक सेक्शन आती है थर्टी वन। थर्टी वन क्या बोलती है? Insurance and repair of plant and machinery furniture. अगर आपने इंश्योरेंस एंड रिपेयर करवाया प्लांट एंड मशीनरी फर्नीचर का, तो अगर आप इंश्योरेंस करवाते हो या फिर आप रेवेन्यू रिपेयर कराते हो तो ओनर ने करवाया तो भी अलाउ है, अगर आप उस असेट के टेनेंट हो तो भी अलाउ है, रेवेन्यू रिपेयर दोनों को अलाउ है, लेकिन कैपिटल रिपेयर अलाउ नहीं होता। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि क्या सर अगर कोई रेंट पे किया, प्लांट एंड मशीनरी फर्नीचर का रेंट पे किया, जैसे ये कैमरा हमारे ऑफिस में लगा हुआ है, ये प्लांट एंड मशीनरी है, ये रेंट पे ले रखा है, तो ये रेंट पे किया तो क्या रेंट अलाउ होगा? आंसर is yes, ये रेंट टेनेंट को अलाउ हो जाएगा। ये इस सेक्शन की वजह से नहीं, ड्यू टू सेक्शन थर्टी सेवन है वो अलाउ होता है। अब एक और चीज समझना, एक क्वेश्चन ये आता है कि सर यहां पे जो अपन ने सेक्शन थर्टी और थर्टी वन में जो देखा, यहां पे बिल्डिंग है, प्लांट एंड मशीनरी फर्नीचर अगर बिजनेस के लिए यूज हो रहा है तो ही ये खर्चे अलाउ होंगे, अगर बिजनेस के लिए यूज नहीं हो रहा तो ये खर्चे अलाउ नहीं होंगे। एक और चीज समझना, बहुत बार क्या होता है कि आप जो है टेनेंट ने कैपिटल रिपेयर कराया तो, क्योंकि आप क्या बोल रहे हो कि यहां पे सर टेनेंट ने अगर कैपिटल रिपेयर कराया तो अलाउ नहीं होगा बिल्डिंग के केस में, तो टेनेंट ने कैपिटल रिपेयर कराया उसका करेगा क्या? तो उस पर्टिकुलर केस में टेनेंट ने जितना कैपिटल रिपेयर कराया ना उसको डीम्ड बिल्डिंग माना जाएगा और टेनेंट उस पर क्या करेगा, डेप्रीशिएशन क्लेम करेगा। टेनेंट उस पर डेप्रीशिएशन क्लेम करेगा, उसको डीम्ड बिल्डिंग है वो टेनेंट मानेगा अपनी बुक्स में और उस पर डेप्रीशिएशन क्लेम करेगा टेनेंट। उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन आती है, that is the section number thirty two, depreciation. एक गाइस एक चीज ध्यान रखना, डेप्रीशिएशन कब अलाउ होता है? जब दो कंडीशन सेटिस्फाइड होती है। पहली कंडीशन यह है कि वो असेट आपके बिजनेस में यूज होनी चाहिए। यूज का मतलब active use as well as the passive use भी यूज माना जाता है, तो एक्टिव यूज या पैसिव यूज होती है, यूज होनी चाहिए, और दूसरा आप उस असेट के ओनर होने चाहिए। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती है तो आपको डेप्रीशिएशन अलाउ होगा, अदरवाइज आपको डेप्रीशिएशन अलाउ नहीं होगा। एक और चीज समझना, डेप्रीशिएशन लेने के लिए क्या आपका ओनर होने चाहिए, बट ओनर का मतलब रजिस्टर्ड ओनर या beneficial owner? Right answer is beneficial owner. There is no need of the registered owner, even you are a beneficial owner, you can claim the depreciation, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्वेश्चन ये आता है सर लीज के केस में डेप्रीशिएशन कौन लेगा? तो आप अकाउंट्स में तो ये पढ़ते हो कि लीज के केस में ऑपरेटिंग लीज है तो लेसर लेगा, फाइनेंसिंग लीज है तो लेसी लेगा। हमारे इनकम टैक्स में ऐसा नहीं है। इनकम टैक्स में लीज के केस में डेप्रीशिएशन है ना, वो हमेशा लेसर लेता है, हमेशा लेसर को डेप्रीशिएशन अलाउ होगा, भले वो ऑपरेटिंग लीज हो या फाइनेंसिंग लीज हो। अब एक और चीज समझना, हायर परचेज के केस में आप ओनर तो कब बनते हो, जब आप लास्ट इंस्टॉलमेंट पे करते हो, तो भी आप डेप्रीशिएशन ले सकते हो from the beginning, means starting से आप डेप्रीशिएशन ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। भले आप ओनर बनते हो, वो लास्ट इंस्टॉलमेंट पे बनते हो, बट आप स्टार्टिंग से डेप्रीशिएशन है वो ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक और चीज समझना, अगर कोई असेट आपके पास पार्टली ओन है, जैसे मान लो मैंने कंप्यूटर खरीदा, मेरे फ्रेंड और मैंने मिलकर खरीदा, हम दोनों हमारे बिजनेस में यूज करते हैं, तो क्या हम डेप्रीशिएशन ले सकते हैं या नहीं? बिल्कुल ले सकते हैं। आधा डेप्रीशिएशन मैं लूंगा, आधा डेप्रीशिएशन वो लेगा, मींस जितना मैं ओनर हूं उस पर डेप्रीशिएशन मैं लूंगा, बाकी वाला डेप्रीशिएशन है वो वो वाला बंदा है वो ले लेगा। You got my point और not? Yes.
अब एक बात समझना, एक केस लॉ है that is I C D S limited, supreme court two thousand thirteen का जजमेंट। इसमें क्या हुआ था कि एक लीजिंग कंपनी थी, मींस उसको लेसर बोलेंगे। लीजिंग कंपनी ने क्या किया, कुछ बसेज है वो लीज पे ली, मतलब बसेज है वो पहले खरीदी और खरीद के और फिर आई सी डी एस लिमिटेड ने किसी पर्सन को उसको लीज पे दे दी। मींस आई सी डी एस लिमिटेड जो है वो एक लेसर है, उन्होंने क्या किया, कुछ बसेज है वो खरीद के किसी मान लो ट्रक वाले को, ट्रक ट्रक मतलब एक ट्रक वाला बंदा, उसको कुछ बसेज या ट्रक खरीद के और लीज पे दे दिए। बट आई सी डी एस लिमिटेड ने क्या किया पता है, उस व्हीकल का रजिस्ट्रेशन है वो लेसी के नाम पे करा लिया। Because motor vehicle act में क्या होता है, रजिस्ट्रेशन उस पर्सन के नाम पे होना चाहिए जो उस व्हीकल को चलाता है। तो उन्होंने उसका रजिस्ट्रेशन है वो लेसी के नाम पे करा दिया, बट पैसा लेसर ने लगाया है, बसेज लेसर ने खरीदी थी। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर इसका ओनर कौन माना जाएगा, डेप्रिसिएशन किसको मिलेगा? क्योंकि अभी अपन ने क्या देखा था, इनकम टैक्स में always depreciation is claimed by the lessor. तो यहां पे डेप्रिसिएशन किसको मिलेगा? तो यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, लेसर और लेसी के बीच में जो अग्रीमेंट था उस अग्रीमेंट को रीड किया, और अग्रीमेंट को रीड करने के बाद उन्होंने four conclusion, four type of the four उन्होंने पॉइंट्स को नोटिस किया और उसके बाद उन्होंने कंक्लूड किया। पहला पॉइंट ये नोटिस किया कि लेसर जो है आई सी डी एस लिमिटेड जो कंपनी है वो कंपनी एक्सक्लूसिव ओनर है व्हीकल की at all time of the all at all point of the time. Means her point पे जो ओनर है उन व्हीकल्स की वो अल्टीमेटली कौन है, लेसर है। दूसरा उन्होंने ये नोटिस किया कि भैया अगर लेसी ने इंस्टॉलमेंट पे नहीं किया, लेसी ने अगर इंस्टॉलमेंट पे नहीं किया तो लेसर के पास में ये पावर है कि वो वापस से उस बसेस को, ट्रक को ले सकता है, मींस वापस से उसकी ओनरशिप, उसकी जो पोजीशन है वो रिटेन कर सकता है। तीसरा कंडीशन उन्होंने देखा कि जो लेसर है ना आई सी डी एस लिमिटेड company, वो कभी भी जाके बस का इंस्पेक्शन कर सकती है। एंड चौथा उन्होंने ये देखा कि लीज पीरियड जब खत्म हो जाएगा तो वो बसेस वापस से आई सी डी एस लिमिटेड laser को देनी पड़ेगी। तो ये चार पॉइंट को एनालाइज करके, अग्रीमेंट को एनालाइज करके सुप्रीम कोर्ट ने ये जजमेंट दिया कि इस पर्टिकुलर पॉइंट में ये समझ में आता है कि ये जो बसेस है ना, ये बसेस का अल्टीमेट ओनर लेसर ही है और लेसर को यहां पे डेप्रिसिएशन मिल जाएगा। मींस आई सी डी एस लिमिटेड है वो डेप्रिसिएशन मिलेगा, आई सी डी एस लिमिटेड है वो बेनिफिशियल ओनर है, भले इसका रजिस्ट्रेशन है वो कराते टाइम लेसी के नाम पे कराया है तो भी लेसर इस पे डेप्रिसिएशन ले सकता है। You got my point और not? Yes. Now next point आता है क्लासिफिकेशन ऑफ डेप्रिशिएबल असेट। तो मैं बता दूं यहां पे डेप्रिशिएबल असेट है वो बेसिकली चार क्लास की होती है। चार क्लास की कौन कौन सी? सबसे पहली क्लास होती है that is the building. Building is a depreciable asset. Second is a furniture, third is a plant and machinery and fourth is a intangible asset. एक चीज ध्यान रखना, इंटेंजिबल असेट में आपका goodwill, patent, copyright, trademark, franchise, design, formula, वो सब इंटेंजिबल असेट में आएगा। लेकिन एक चीज समझना, मैंने गुडविल भी बोला है, गुडविल पे डेप्रिसिएशन नहीं मिलता। गुडविल पे डेप्रिसिएशन नहीं मिलता मींस हर इंटेंजिबल असेट पे डेप्रिसिएशन आपको मिलेगा, बट बेटा अदर देन गुडविल, गुडविल पे आपको डेप्रिसिएशन है वो आपको नहीं मिलता। Means goodwill of the business and goodwill of profession है वो इंटेंजिबल असेट पे डेप्रिसिएशन नहीं मिलता, पहले मिलता था।
पहले मिलता था। तो intangible asset include the patent, know how, copyright, trademark, franchise, design, formula, but other than goodwill of the business and profession, goodwill of business and profession पे अब डेप्रिसिएशन नहीं मिलता है। तो चार क्लास की असेट हो गई। पहला आपका building, second is your furniture, third is plant and machinery, fourth is intangible asset, but intangible asset will not include the goodwill of business and profession. अब एक और चीज समझना, डेप्रिसिएशन की रेट क्या होती है। तो मैं बता दूं, डेप्रिसिएशन की रेट समझाने से पहले मैं डेप्रिसिएशन की आपको मेथड समझाता हूं। देखो, दो तरह की मेथड होती है, एक तुम्हारी होती है डब्ल्यूडीवी मेथड, एक होती है एसएलएम मेथड। हमेशा इनकम टैक्स में आपको डब्ल्यूडीवी मेथड ही फॉलो करनी पड़ेगी। इनकम टैक्स में आपको डब्ल्यूडीवी मेथड ही फॉलो करनी पड़ेगी। बट गाइस इसका एक एक्सेप्शन है, और वो एक्सेप्शन यह है कि अगर कोई असेसी है in the business of generation और generation and distribution of power, या तो पावर जनरेशन में है या पावर के जनरेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन में है, या तो पावर जनरेशन में है या पावर के जनरेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन में है, तो उसके पास ऑप्शन है कि वो एसएलएम या डब्ल्यूडीवी कोई भी, दोनों में से कोई भी मेथड फॉलो कर सकता है। लेकिन गाइज इसको छोड़ के बाकी जितने भी असेसी है they have to follow the W D V method, W D V method he follow करना पड़ेगा। तो देखो, पावर यूनिट्स के केस में जनरेशन एंड जनरेशन या जनरेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन में है तो एसएलएम या डब्ल्यूडीवी दोनों में से कोई भी मेथड फॉलो कर सकते हैं, ये ऑप्शन है। लेकिन बाकी जितने भी असेसी है उनको डब्ल्यूडीवी मेथड ही फॉलो करनी पड़ेगी। अब क्वेश्चन ये आता है कि डब्ल्यूडीवी मेथड फॉलो कर रहे हैं तो सर एक बात बताइए, डेप्रीशिएशन की रेट क्या होती है? तो मैं आपको समझाता हूं डेप्रीशिएशन की रेट, इधर ध्यान देना। सबसे पहले अगर मैं बात करूं बिल्डिंग की, बिल्डिंग में ध्यान रखना जो रोड्स होते हैं, ब्रिज होते हैं, वेल्स होते हैं, ट्यूबवेल्स होते हैं, वो भी तुम्हारे बिल्डिंग की कैटेगरी में आ जाते हैं। बिल्डिंग में अगर आपका रेसिडेंशियल बिल्डिंग है, जैसे कि आपके रेसिडेंशियल बिल्डिंग का मतलब होता है कि जैसे आपके एम्प्लॉय वगैरह रहते हैं जिसको एम्प्लॉय क्वार्टर वगैरह बोलते हैं, अगर मान लो रेसिडेंशियल बिल्डिंग है तो आपकी डेप्रीशिएशन की रेट फाइव परसेंट है। अदर बिल्डिंग के केस में, कमर्शियल बिल्डिंग के केस में टेन परसेंट है, और जो टेम्पररी बिल्डिंग होती है या वुडन स्ट्रक्चर होते हैं उसमें आपको फोर्टी परसेंट की रेट से डेप्रीशिएशन मिलेगा। उसके बाद में बात करते हैं फर्नीचर की। फर्नीचर के केस में आपका डेप्रीशिएशन का रेट टेन परसेंट है। अब अपन प्लांट एंड मशीनरी की बात करते हैं। प्लांट एंड मशीनरी में सबसे पहला मोटर व्हीकल। अब एक चीज समझना, मोटर व्हीकल के केस में नॉर्मली आपका डेप्रीशिएशन का रेट है वो फिफ्टीन परसेंट है, और वो मोटर व्हीकल अगर मान लो हायरिंग पर बिजनेस में यूज हो रहा है, जैसे जो लॉरीज, ट्रक वगैरह होते हैं, बसेस वगैरह होते हैं, अगर वो हायरिंग बिजनेस में यूज होता है तो फिफ्टीन परसेंट की जगह आपका थर्टी परसेंट हो जाएगा। लेकिन इसमें एक चीज और ध्यान रखना, अगर कोई मोटर व्हीकल है वो acquired and put to use किया है between twenty third August two thousand nineteen से लेके thirty first March two thousand twenty के बीच में, twenty third August two thousand nineteen से लेके और thirty first March two thousand twenty के बीच में, इस पर्टिकुलर पीरियड में अगर उसको acquired and put to use किया है तो नॉर्मल रेट जो फिफ्टीन परसेंट है उसकी जगह आपका थर्टी परसेंट हो जाएगा।
और हायरिंग वाले में जो थर्टी परसेंट है उसकी जगह आपका फोर्टी फाइव परसेंट है वो डेप्रिसिएशन का रेट हो जाएगा। उसके बाद में जो शिप है वो शिप आपके पानी में चलती है, शिप है, वेसल है, स्पीड बोट्स है, उसके केस में ट्वेंटी परसेंट डेप्रिसिएशन की रेट। जो भी आपका एयरक्राफ्ट रहता है, हेलीकॉप्टर रहते हैं, उसके केस में आपको फोर्टी परसेंट डेप्रिसिएशन की रेट। कंप्यूटर कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के केस में, लैपटॉप के केस में फोर्टी परसेंट है वो डेप्रिसिएशन की रेट। उसके बाद में बुक्स के केस में कोई भी बुक्स हो, भले वो एनुअल पब्लिकेशन हो या लाइब्रेरी बिजनेस में यूज हो रही हो, बुक्स के केस में आपको फोर्टी परसेंट की रेट से depreciation rate. Pollution control equipment होते हैं उसमें फोर्टी परसेंट की रेट से डेप्रिसिएशन रेट। विंडमिल्स जो होती है एंड उसके इक्विपमेंट अगर one four two thousand fourteen से पहले इंस्टॉल हो चुके हैं तो तो fifteen percent, but one four two thousand fourteen या उसके बाद में इंस्टॉल हुए हैं तो फोर्टी परसेंट आपकी डेप्रिसिएशन की रेट रहेगी। जो भी तुम्हारे रिन्यूएबल एनर्जी डिवाइसेस होते हैं इंक्लूडिंग जो E V means electric vehicle होते हैं, उसके केस में आपको फोर्टी परसेंट की रेट से डेप्रिसिएशन मिलता है। ऑयल वेल के केस में fifteen percent, other plant and machinery जो बचेगा उस पर भी फिफ्टीन परसेंट, एंड जो इनटेंजिबल असेट्स होती है उनके केस में आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट की रेट से डेप्रिसिएशन मिलेगा। तो देखिए अगर मैं रेट्स की बात करूं, इधर देखो मेरी तरफ, सबसे पहली चीज यह है कि बिल्डिंग के केस में आपका residential building five percent, other building ten percent, temporary building forty percent, furniture के केस में ten percent, plant and machinery motor vehicle के केस में फिफ्टीन परसेंट, हायरिंग बिजनेस है तो thirty percent, but motor vehicle twenty third August two thousand nineteen से लेकर thirty first March two thousand twenty के बीच में acquired and put to use किया है तो आपका नॉर्मल के केस में थर्टी परसेंट, हायरिंग बिजनेस के केस में फोर्टी फाइव परसेंट। उसके बाद में शिप शिप के केस में शिप जो होती है उस पर ट्वेंटी परसेंट, एयरक्राफ्ट पे forty percent, pollution control equipment forty percent, computer computer software पे फोर्टी परसेंट, बुक्स पे forty percent, windmills one four two thousand fourteen के बाद में पुट टू यूज हुआ है फोर्टी परसेंट, उससे पहले हुआ था तो फिफ्टीन परसेंट, ऑयल वेल के केस में आपका fifteen percent, other planted machinery fifteen percent, E V vehicle electric vehicle है उसके केस में आपका फोर्टी परसेंट, इंटेंजिबल असेट के केस में ट्वेंटी फाइव परसेंट। एक और चीज समझना, क्या डेप्रिसिएशन क्लेम करना मैंडेटरी है? आंसर is yes, आपको क्लेम करना ही पड़ेगा डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन is mandatory. एक और चीज समझना, जो मोबाइल फोन्स होते हैं जो अपन बोलते हैं हेलो, या फिर E P A B x machine होती है, E P A B x क्या होती है? जो इंटरकॉम कॉलिंग सिस्टम होती है ना, जब बोलते हैं कि आई we are जो बोलता है कि ऑपरेटर के लिए नाइन दबाए, that is called E P A B X machine. तो जो मोबाइल फोन होते हैं E P A B X machine है वो कंप्यूटर नहीं है, ये अदर प्लांटेड मशीनरी में आएगा और उस पर आपको फिफ्टीन परसेंट की रेट से डेप्रिसिएशन मिलेगा। एक और चीज समझना, जो कंप्यूटर से रिलेटेड एसेसरीज होती है, जैसे कंप्यूटर के साथ प्रिंटर है या यू पी एस है या स्कैनर है, वो आपके कंप्यूटर के पार्ट्स ही माना जाता है, उस पर आपको फोर्टी परसेंट की रेट से डेप्रिसिएशन मिल जाएगा करके। एक और चीज समझना, जब प्लांट एंड मशीनरी की बात करोगे ना तो जो शिप रहती है वो भी प्लांट एंड मशीनरी में आएगी, व्हीकल प्लांट एंड मशीनरी में आते हैं, बुक्स भी प्लांट एंड मशीनरी में आते हैं, सर्जिकल इक्विपमेंट जो होते हैं वो भी प्लांट एंड मशीनरी में आते हैं, लेकिन कुछ चीजें प्लांट एंड मशीनरी में नहीं आएगी। एक तो जो एनिमल्स होते हैं जिसको अपन लाइव स्टॉक बोलते हैं वो प्लांट एंड मशीनरी में नहीं आएंगे। टी बुशेस होते हैं जिसपे टी की पत्तियां निकलती है वो प्लांट एंड मशीनरी में नहीं आएगा, बिल्डिंग प्लांट एंड मशीनरी में नहीं आएगा, फर्नीचर प्लांट एंड मशीनरी में नहीं आएगा। अब एक और चीज समझना सर, डेप्रिसिएशन लेने का सिस्टम क्या होता है? तो देखो अपने नॉर्मली क्या होता है, दो सिस्टम होते हैं, एक होता है ब्लॉक ऑफ असेट सिस्टम, एक होता है इंडिविजुअल असेट सिस्टम।
इंडिविजुअल असेट सिस्टम किसको बोलते हैं? जैसा कि आप अकाउंट में करते हो, तो अकाउंट या एफ आर में जो आप करते हो ना, that is called individual asset system. Her asset पे अलग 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 डेप्रीशिएशन निकालो, हर असेट पे अलग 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 डेप्रीशिएशन निकालो, that is called individual asset system. अब एक चीज समझना, इंडिविजुअल असेट सिस्टम उनको लगता है जो लोग S L M method follow करते हैं, और हमारे यहां पे एस एल एम मेथड एक ही पर्सन फॉलो कर सकता है, पावर यूनिट्स जो पावर जनरेटिंग या पावर जनरेटिंग एंड डिस्ट्रीब्यूटिंग में है। अगर वो S L M method follow करते हो तो आपको इंडिविजुअल सिस्टम फॉलो करना है, और इंडिविजुअल सिस्टम सेम वैसा ही है जैसा आपने एफ आर और अकाउंट में सीखा हुआ है। लेकिन जब आप डब्ल्यूडीवी मेथड फॉलो करते हो, और मैं बता दूं इनकम टैक्स में ninety nine point nine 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 percent assessee has to follow the W D V method, और जब आप डब्ल्यूडीवी मेथड फॉलो करते हो तो आपको ब्लॉक ऑफ असेट सिस्टम लगेगा। अब आप मुझे बोलोगे ब्लॉक ऑफ असेट का मतलब क्या होता है, पता है? ब्लॉक ऑफ असेट का means group of asset, means assets का आप ग्रुप बना दो जिसमें सेम रेट की असेट एंड सेम क्लास की असेट। रेट इतनी सारी दे रखी है एंड क्लास आपकी चार है, तो सेम क्लास की असेट एंड सेम रेट की असेट को एक साथ में ले लो, एक साथ में गुलू गुलू करा दो करके, ठीक है, एक साथ में ले लो, सेम रेट की असेट एंड सेम क्लास की असेट को एक साथ में ले लो, that is called your block of asset. तो ब्लॉक ऑफ असेट वाइज आपको हिसाब रखना है। तो इनकम टैक्स में ध्यान रखना है, आपको ब्लॉक ऑफ असेट सिस्टम लगेगा और ब्लॉक ऑफ असेट वाइज है वो आपको हिसाब रखना है। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट पे आता है डेप्रीशिएशन कैलकुलेट कैसे करना है। तो बड़ा सिंपल है, डेप्रीशिएशन कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले आप एक काम करिए, ओपनिंग डब्ल्यूडीवी ऑफ ब्लॉक ले लीजिए। ब्लॉक का opening W D V means last year का जो क्लोजिंग था वो इस साल का ओपनिंग होगा, वाओ, वो ले लीजिए। उसमें ऐड कर दीजिए actual cost of asset acquired during the previous year. In simple word जो आपका परचेज है वो परचेज वाला उसमें ऐड करिए। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, परचेज ऐड करते टाइम आपको परचेज को थ्री पार्ट्स में ऐड करना है। पहला, acquired and put to use one eighty days or more. Second is acquired and put to use less than one eighty days, and third acquired but not put to use. ऐसा भी तो हो सकता है कोई असेट एक्वायर्ड कर ली और उसको पुट टू यूज ही नहीं किया। अरे गाइस, जब एक्वायर्ड कर ली और पुट टू यूज नहीं किया तो उस पर डेप्रीशिएशन तो नहीं मिलेगा, लेकिन वो आपके ब्लॉक का पार्ट बनेगी, उसको ब्लॉक में आपको जोड़ना पड़ेगा। तो देखिए अपन तीन पार्ट में ऐड करेंगे। One is the acquired and put to use one eighty days or more, acquired and put to use less than one eighty days, and last is acquired but not put to use. अब एक चीज समझना, इसमें से आपने अगर कोई भी असेट सेल कर दी है तो सेलिंग प्राइस उसका लेस कर दो। इस साल में उस ब्लॉक की कोई असेट अगर आपने सेल कर दिया तो सेलिंग प्राइस आप उसमें से लेस कर दो। एज वेल एज अगर मान लो आपका कोई स्लम सेल में यूनिट बिका है तो स्लम सेल में जो यूनिट बिका है उन असेट्स की जो डब्ल्यूडीवी रहेगी वो भी आप ब्लॉक में से लेस कर दो, जो भी बचेगा इसको बोला जाता है W D V for depreciation purpose. और जो ये डब्ल्यूडीवी आएगी ना उसमें से आप क्या करोगे, फर्स्ट प्रायोरिटी उसको दोगे asset acquired but not put to use. तो असेट अगर एक्वायर्ड की बट पुट टू यूज नहीं की तो उस पर तो डेप्रीशिएशन ही नहीं मिलेगा। अगर कोई असेट एक्वायर्ड की put to use less than one eighty days किया तो उस पर हाफ रेट से डेप्रीशिएशन मिलेगा और जो बैलेंस बचेगा उस पर आपको फुल रेट से डेप्रीशिएशन मिलेगा।
अब आप बोलोगे कि सर एक बात बताओ, आप बोल रहे हो कि कोई असेट एक्वायर्ड की जाती है and put to use less than one eighty days है तो उस पर हाफ रेट से डेप्रिसिएशन मिलेगा। सर डेट बता दो कौन सी डेट रहती है, क्या डेट याद रखनी है? तो मैं बता दूं आपका जो एग्जाम हो रहा है उसके लिए प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस है और तेईस चौबीस आपका चौबीस जो है वो लीप ईयर है और लीप ईयर में फेब में उनतीस डेज है और जब फेब में उनतीस डेज है तो आपको डेट याद रखनी है fourth October and fifth October. अगर कोई असेट है वो फर्स्ट अप्रैल दो हज़ार तेईस से लेके और फोर्थ अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक आपने पुट टू यूज कर दिया तो तो उस पर फुल रेट से मिलेगा और fifth October onwards till thirty first March दो हज़ार चौबीस तक आपने पुट टू यूज किया तो आपको हाफ रेट से डेप्रिसिएशन मिलेगा। तो fourth October and fifth October आप याद रखेंगे आपके एग्जाम के लिए लीप ईयर है, तो फोर्थ अक्टूबर तक पुट टू यूज कर दिया तो आपको फुल रेट से मिलेगा और फोर्थ अक्टूबर के बाद it means fifth October onwards आपने यूज किया तो आपको हाफ रेट से डेप्रिसिएशन मिलेगा। अब एक और चीज समझना, जब भी आप असेट को बेचते हो तो मैंने क्या बोला, यहां पे जो मनी पेबल है ना वो लेस होता है। मनी पेबल या आप इसको ये समझ सकते हो मनी रिसीवेबल, मतलब जितना पैसा मिलता है, सेलिंग प्राइस होती है वो लेस करनी है। अगर आपने बिल्डिंग बेची और उसका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू भी दे रखा है तो क्या एस डी वी लेस करेंगे? ना बाबा, एस डी वी लेस नहीं करना है, जो एक्चुअल पैसा आपको रिसीव या रिसीवेबल है वो वाला आपको लेस करना है। लेकिन जब कैपिटल गेन अगर लग रहा है तो कैपिटल गेन कैलकुलेट करते टाइम जो कैपिटल गेन में जो फिफ्टी सी वाली सेक्शन है उसमें अगर एस डी वी सेलिंग प्राइस के एक सौ दस परसेंट से ज्यादा है तो फिर एस डी वी कंसिडर होगा। एक और चीज समझना, सेल प्राइस का मतलब होता है आप या तो असेट को सेल करते हो तो पैसा मिलता है, या फिर मान लो आपको कोई इंश्योरेंस क्लेम मिल गया या कोई स्क्रैप्ड वैल्यू मिल गई तो वो भी आपके सेल कंसिडरेशन में आता है और यहां पे आपका लेस हो जाएगा करके, ठीक है। चलिए अब एक और चीज समझना, अगर कोई असेट आप एक्वायर करते हो एंड उसको पुट टू यूज करते हो less than one eighty days in current year तो आपको हाफ रेट से डेप्रिसिएशन मिलेगा, मींस रेट आधी हो जाएगी। लेकिन एक चीज समझना, ये वाली रेस्ट्रिक्शन सिर्फ उसी ईयर के लिए है जिस ईयर में आप असेट को एक्वायर करते हो। मींस असेट को आपने एक्वायर्ड मान लो इस ईयर किया और पुट टू यूज आपने अगले साल किया, एक्वायर्ड इस साल किया, पुट टू यूज आपने अगले साल किया और अगले साल मान लो लेस देन एक सौ अस्सी डेज है तो भी आपको फुल रेट से डेप्रिसिएशन मिल जाएगा, because ये फंडा जो है वो सिर्फ उस ईयर के लिए लगेगा जिस ईयर में आप असेट को एक्वायर करते हो। तो देखिए मैंने क्या दे रखा, depreciation is restricted to fifty percent if asset is put to use for less than one eighty days in the year of acquisition. Means acquired इस साल किया और पुट टू यूज भी इस साल किया और लेस देन एक सौ अस्सी डेज है तो आपको हाफ रेट से डेप्रिसिएशन मिलेगा। लेकिन एक्वायर्ड इस साल किया, पुट टू यूज अगले साल किया तो बेटा आपको फुल रेट से डेप्रिसिएशन अगले साल मिल जाएगा। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है कि अगर मान लो, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है कि अगर मान लो आपका इन बिटवीन the year दो कंपनीज का अमलगमेशन हो जाता है, डीमर्जर हो जाता है या सक्सेशन हो जाता है। सक्सेशन किसको बोलते हैं? आपको याद रहेगा कैपिटल गेन, जिसमें मैंने बताया था कि अगर प्रोप्राइटरी कंसर्न है या फिर पार्टनरशिप फर्म है, प्रोप्राइटरी कंसर्न या पार्टनरशिप फर्म है, वो क्या करती है, कंपनी में कन्वर्ट हो जाती है, या छोटी छोटी कंपनियां एल एल पी बन जाती है, that is called succession. तो अमलगमेशन डीमर्जर सक्सेशन के केस में सर जिस ईयर में अमलगमेशन डीमर्जर सक्सेशन होता है उस ईयर का डेप्रिसिएशन किसको मिलेगा? तो गाइस आप एक काम करिए, पहले डेप्रिसिएशन ऐसे कैलकुलेट करिए जैसे अमलगमेशन डीमर्जर सक्सेशन हुआ ही नहीं है।
And guys जो भी डेप्रिसिएशन आता है ना, that has to be bifurcated between the predecessor and successor in the ratio of number of days asset used by them. जिसने जितने दिन असेट यूज की है उस रेशियो में उस डेप्रिसिएशन को आप डिवाइड कर लीजिए और दोनों को डेप्रिसिएशन दे दीजिए। You got my point और not? Yes. चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है कि अगर आप असेट को सेल कर देते तो क्या होगा। अब गाइस ब्लॉक ऑफ असेट की असेट है, उसको अगर आप सेल कर देते हैं तो क्या कैपिटल गेन आएगा या नहीं, तो उसको दो पार्ट में हम समझेंगे। सबसे पहले अगर मान लो आपने पूरा ब्लॉक ही सेल कर दिया, पूरा ब्लॉक ही सेल कर दिया, आपने पूरा ब्लॉक सेल कर दिया, इसका मतलब ब्लॉक में जितनी असेट थी वो सब बेच दी। तो जितनी असेट थी वो सब बेच दी, तो ब्लॉक में असेट तो बची ही नहीं है। तो यहां पे क्या होगा, आइदर कैपिटल गेन होगा या फिर कैपिटल लॉस होगा, यहां डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। जैसे एग्जांपल के थ्रू मैंने आपको समझाया है कि opening W D V of block है वो सिक्स लाख था, उसमें आपकी फाइव असेट थी, आपने टू लाख में टू असेट और खरीदी तो एट लाख की वैल्यू हो गई और टोटल सेवन असेट थी। अब आपने क्या किया, ऑल सेवन असेट को बेच दिया और ऑल सेवन असेट को आपने फाइव लाख ट्वेंटी थाउजेंड में बेचा। तो ऑल सेवन असेट को आपने फाइव ट्वेंटी में बेचा तो फाइव ट्वेंटी लेस कर दीजिए, आपके पास में टू एटी है वो वैल्यू बचा, बट आपके पास असेट तो कोई है ही नहीं। तो इस पर्टिकुलर एग्जांपल में आप देखेंगे आपके पास क्या कोई असेट है? ना बाबा ना, असेट तो नहीं है। आपके पास डब्ल्यूडीवी है, आंसर is yes. क्या डेप्रिसिएशन मिलेगा? डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। एक चीज ध्यान रखना, डेप्रिसिएशन तभी मिलता है जब आपके पास असेट भी होनी चाहिए एंड डब्ल्यूडीवी भी होनी चाहिए। यहां पे आपके पास डब्ल्यूडीवी तो है बट असेट नहीं है तो डेप्रिसिएशन आपको नहीं मिलेगा। यहां कैपिटल गेन होगा, आंसर is yes, क्योंकि यहां पे लॉस हुआ। आपका डब्ल्यूडीवी है वो एट लाख था, आपको सिर्फ फाइव लाख ट्वेंटी थाउजेंड का रिकवरी हुआ, तो यहां टू एटी का लॉस हुआ और इस लॉस को बोला जाता है शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस। हमेशा ध्यान रखना, डेप्रिशिएबल असेट जब भी आप बेचते हो हमेशा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन या शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस आता है, ये लॉन्ग टर्म नहीं होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो जब आपने डेप्रिसिएशन लिया था तो डेप्रिसिएशन लेते टाइम आपने बिजनेस की इनकम कम की थी और बिजनेस की इनकम कम की थी, इसका मतलब आपने थर्टी परसेंट बिजनेस की इनकम पे नॉर्मली थर्टी परसेंट की रेट से टैक्स लगता है, तो आपने थर्टी परसेंट टैक्स सेव किया था, तो अब अगर टैक्स लग रहा है तो वो भी थर्टी परसेंट की रेट से लगेगा। इसके लिए हमेशा यहां पे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन या शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस होगा। अब एक बात समझो, आपने क्या किया, सेम एग्जांपल, आपका ओपनिंग डब्ल्यूडीवी सिक्स लाख था, पांच असेट थी उसमें, आपने टू लाख में टू असेट्स और एक्वायर की, टोटल एट लाख हो गया, टोटल असेट सेवन हो गई, आपने सेवन की सेवन असेट बेच दी नाइन थर्टी में, तो नाइन थर्टी में बेचा तो यहां पे आपको गेन हो गया कितना, one lakh and thirty thousand का। इस पर्टिकुलर एग्जांपल में आपके पास असेट है क्या? नहीं, असेट नहीं है। आपके पास में डब्ल्यूडीवी है? नहीं, डब्ल्यूडीवी भी नहीं है। तो क्या आपको डेप्रिसिएशन मिलेगा? नहीं मिलेगा। जो भी गेन है वो आपके कैपिटल गेन हेड में जाएगा और वन लाख थर्टी थाउजेंड है वो आपका कैपिटल गेन होगा, जो कि शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगा। अब एक चीज समझना, अगर आप ब्लॉक में से कुछ असेट बेच देते हो तो क्या होगा, that is called part block transfer. अगर आप ब्लॉक में से पार्ट ब्लॉक ट्रांसफर कर देते हो, मींस जैसे आपके पास में ओपनिंग डब्ल्यूडीवी है वो सिक्स लाख थी, टोटल असेट फाइव थी, आपने करंट ईयर में टू लाख में टू असेट और खरीदी, टोटल हो गया एट लाख और टोटल सेवन असेट है। अब सेवन असेट में से आपने क्या किया, फोर असेट्स को बेच दिया और फोर असेट्स को नाइन लाख टेन थाउजेंड में बेचा। अब जब आपने नाइन लाख टेन थाउजेंड में फोर असेट बेच दिया तो आप ब्लॉक में से लेस कितना करोगे, ब्लॉक में से लेस ऑब्वियसली आपको नाइन लाख टेन थाउजेंड करना चाहिए। बट एक चीज ध्यान रखना, हमारे इनकम टैक्स में block can be nil but never be negative. Block nil हो सकता है बट कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। तो मैक्सिमम आप यहां पे एट लाख ही लेस कर सकते हो, आपको यहां पे कोई भी बैलेंस बचेगा नहीं। तो इस पर्टिकुलर एग्जांपल में मुझे बताइए क्या आपके पास असेट है? आंसर is yes, मेरे पास असेट है। लेकिन क्या यहां पे डब्ल्यूडीवी है? आंसर is no, W D V नहीं है। तो क्या यहां पे डेप्रीशिएशन मिलेगा? नहीं मिलेगा। यहां पे कैपिटल गेन हेड में जाएगा और कैपिटल गेन हेड में nine lakh ten thousand selling price minus W D V कितना था एट लाख, तो आपका वन लाख टेन थाउजेंड है, उतने का आपको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आ जाएगा। यहां पे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आएगा। अब आप मुझे बोलोगे सर इस पर्टिकुलर एग्जांपल में तो थ्री असेट्स बची है तो भी डेप्रीशिएशन नहीं मिलेगा? नहीं मिलेगा डेप्रीशिएशन। बट जब भी फ्यूचर में ये थ्री असेट्स को आप बेचोगे तो जितने में बेचोगे ना वो सेलिंग प्राइस सीधा तुम्हारा क्या हो जाएगा, short term capital gain. Last example, आपके पास ओपनिंग डब्ल्यूडीवी सिक्स लाख है, उसमें आपके पास टोटल फाइव असेट है, आपने टू असेट टू लाख में एक्वायर की, टोटल असेट हो गई सेवन और एट लाख की वैल्यू हो गई। आपने क्या किया, उसमें से फोर असेट्स को बेच दिया at six lakh twenty thousand, तो आपके पास में थ्री असेट्स बची और W D V one lakh eighty thousand का बचा। यहां पे देखिए आपके पास क्या असेट है, आंसर is yes है। क्या आपके पास में डब्ल्यूडीवी है, आंसर is yes है। तो यहां डेप्रीशिएशन मिलेगा, आंसर is yes मिलेगा। क्या कैपिटल गेन होगा? ना बाबू ना, यहां कैपिटल गेन नहीं होगा। तो एक बात बताऊं, कैपिटल गेन दो ही केस में हो सकता है, या तो तुम्हारा पूरा ब्लॉक ट्रांसफर हो जाए, मींस पूरा ब्लॉक ही आपने ट्रांसफर कर दिया, पूरा ब्लॉक सेल कर दिया, तो आपको कैपिटल गेन होगा, या तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन या शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस। अगर आपका selling price opening W D V plus purchase से ज्यादा है तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, और अगर आपका selling price opening W D V plus purchase से कम है तो आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस। लेकिन गाइस अगर आपने यहां पे आपने यहां पे पार्ट ब्लॉक ट्रांसफर किया तो उस पर्टिकुलर केस में कैपिटल गेन एक ही केस में हो सकता है, अगर पार्ट ब्लॉक का selling price opening W D V plus purchase से ज्यादा है। बट अगर मान लो पार्ट ब्लॉक का sale price opening W D V plus purchase से कम है तो फिर आपको नॉर्मल डेप्रीशिएशन मिलेगा, कैपिटल गेन नहीं आएगा। एक और चीज समझना, एडिशनल डेप्रीशिएशन। एडिशनल डेप्रीशिएशन जो है वो एडिशनल डेप्रीशिएशन कब मिलता है, किसको मिलता है? यहां हर किसी को नहीं मिलता प्यार जिंदगी में। वैसे एडिशनल डेप्रीशिएशन है वो हर किसी को नहीं मिलता। एडिशनल डेप्रीशिएशन सिर्फ चार ही लोगों को मिलेगा, या तो आप मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस में हो, या पावर जनरेशन में हो, या पावर ट्रांसमिशन में हो, या पावर डिस्ट्रीब्यूशन में हो। तो पावर जनरेशन में हो, पावर ट्रांसमिशन में हो, पावर डिस्ट्रीब्यूशन में हो, या फिर आप मैन्युफैक्चरिंग में हो, तो आपको एडिशनल डेप्रीशिएशन मिलेगा। एडिशनल डेप्रीशिएशन हर असेट पे नहीं मिलता, सिर्फ प्लांट एंड मशीनरी पे मिलता है। And guys plant and machinery में भी ध्यान रखना, second hand plant and machinery पे नहीं मिलता। जो ऑफिस में प्लांट एंड मशीनरी यूज होती है या रेसिडेंशियल अकोमोडेशन में यूज होती है उस पे नहीं मिलता।
जिस प्लांट एंड मशीनरी पे आप ऑलरेडी हंड्रेड परसेंट डिडक्शन ले लेते हो उस पे नहीं मिलता। एंड गाइस जो शिप, एयरक्राफ्ट एंड व्हीकल्स होते हैं उस पे आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलता। अब आप मुझे बोलोगे एडिशनल डेप्रिसिएशन क्या रेट क्या होता है? एडिशनल डेप्रिसिएशन का रेट ट्वेंटी परसेंट होता है जो कि उसके एक्चुअल कॉस्ट पे मिलता है। तो जब आप असेट एक्वायर करते हो उस पर ट्वेंटी परसेंट आप एडिशनल डेप्रिसिएशन ले लीजिए और ये सिर्फ उस ईयर में मिलता है जिस ईयर में आप असेट को पहली बार पुट टू यूज करते हो। अब एक और चीज समझना, अगर मान लो असेट को इस साल में एक्वायर किया और इस साल में आपने put to use less than one eighty days किया, तो क्या एडिशनल डेप्रिसिएशन भी हाफ रेट से मिलेगा? Answer is yes. Additional depreciation आपको इस साल में टेन परसेंट से मिल जाएगा, लेकिन रिमेनिंग टेन परसेंट है वो आपको अगले साल मिल जाएगा। तो टेन परसेंट आप इस साल ले लीजिए, टेन परसेंट है वो आपको फिर अगले साल मिल जाएगा। एक और चीज समझना, अगर आपका प्रिंटिंग का बिजनेस है या प्रिंटिंग एंड पब्लिशिंग का बिजनेस है तो वो भी तुम्हारा मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस माना जाता है और उस पर भी आपको जो है वो एडिशनल डेप्रिसिएशन मिल जाएगा। एक और चीज समझना, एडिशनल डेप्रिसिएशन तभी मिलता है जब आप डब्ल्यूडीवी मेथड फॉलो करते हो। जो जो पावर जनरेटिंग कंपनियां अगर एसएलएम मेथड फॉलो करती है तो एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलता, सिर्फ आप डब्ल्यूडीवी मेथड फॉलो करते हो तो ही एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलता है। एक और चीज समझना, जो फोकलिफ्ट ट्रक होता है, फोकलिफ्ट ट्रक क्या होता है, जो फैक्ट्रीज होती है वो फैक्ट्रीज के अंदर सामान को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाता है, that is called forklift truck. Forklift truck जो होता है वो आपका व्हीकल नहीं है, मोटर व्हीकल नहीं है, ठीक है, उस पर एडिशनल डेप्रिसिएशन आपको मिल जाएगा। आंसर is yes, उस पर एडिशनल डेप्रिसिएशन आपको मिल जाएगा करके, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है, सर एक बात बताइए, जब ब्लॉक में असेट को ऐड करते हैं तो उसकी एक्चुअल कॉस्ट ऐड करते हैं, क्योंकि मैंने बताया actual cost of the asset acquired during the previous year. तो एक्चुअल कॉस्ट का मतलब क्या? तो एक्चुअल कॉस्ट बड़ा सिंपल है, सबसे पहले असेट की परचेज प्राइस ले लीजिए, उसमें जो भी आपका इंस्टॉलेशन का खर्चा है, ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा है, या फिर टेस्ट रन या ट्रायल रन का खर्चा है, उसको आप ऐड कर दीजिए। तो installation, transportation, trial run, test run का खर्चा है उसको ऐड कर दीजिए। लेकिन अगर मान लो असेट्स को एक्वायर किया, उस पर कोई भी आपने टैक्सेस या ड्यूटीज पे किया है, तो क्या वो भी ऐड होगा या नहीं होगा? तो गाइस मैं बता दूं, अगर उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट आपको मिलता है, I T C अगर आपको मिलता है, तो फिर यहां पे ब्लॉक में वो I T C वाला पार्ट ऐड नहीं होगा। लेकिन अगर आपको I T C नहीं मिलता, जैसे आपको पता है मोटर व्हीकल अपन खरीदते हैं बिजनेस में, जैसे आप मेरा बिजनेस है और मैंने कोई ट्रक खरीदा, या मैंने मान लो for an example not truck, मैंने एक कार खरीदी मेरे लिए, मींस डायरेक्टर के लिए या पार्टनर के लिए कार खरीदी, कार जो है मैं घर पे लेकर, बट वो बिजनेस के नाम पे है, क्या मैं उसका I T C ले सकता हूं? नहीं ले सकते। आपको याद रहेगा तो जी एस टी में आपने पढ़ा होगा वो ब्लॉक I T C में आता है। तो अगर कार खरीदी तो कार का जो इनपुट टैक्स क्रेडिट है वो अपने को नहीं मिलेगा, तो वो फिर आपके ब्लॉक में ऐड हो जाएगा। आंसर is yes, उसको ब्लॉक में ऐड कर दो। अगर आपने लोन लेके कोई भी असेट खरीदा है तो उसमें एक चीज ध्यान रखना कि जब आपने लोन लेके कोई असेट को खरीदा है तो पुट टू यूज तक की डेट का इंटरेस्ट है उसको कैपिटलाइज करो, पुट टू यूज के बाद का इंटरेस्ट है वो सीधा पी एंड एल के डेबिट में डाल दो। तो पुट टू यूज की डेट तक का इंटरेस्ट है उसको कैपिटलाइज करो और पुट टू यूज की डेट के बाद का जो इंटरेस्ट है उसको आप सीधा पी एंड एल के डेबिट में डाल दो। एक और चीज समझना, अगर मान लो कोई भी ट्रायल रन जब आप करते हो तो ट्रायल रन से जो प्रोडक्ट बनता है वो प्रोडक्ट को बेचने से जो भी पैसा आएगा वो आप लेस कर दीजिए। एज वेल एज the ध्यान रखना, अगर कोई असेट से रिलेटेड गवर्नमेंट ग्रांट है या असेट से रिलेटेड कोई गवर्नमेंट सब्सिडी मिलता है तो वो असेट की एक्चुअल कॉस्ट में से लेस हो जाएगा, जो भी बचेगा that is called your actual cost. एक और चीज ध्यान रखना, अगर आप कोई भी असेट को एक्वायर करते हो और उससे रिलेटेड आप कोई एक्सपेंडिचर कर रहे हो जो सिंगल डे में सिंगल पर्सन को पेमेंट टेन थाउजेंड से ज्यादा का कर रहे हो तो वो कैश में नहीं कर सकते। अगर आपने कैश में किया तो उसको एक्चुअल कॉस्ट में ऐड नहीं करेंगे। तो आपने जो असेट एक्वायर किया उसका पेमेंट या उससे रिलेटेड कोई खर्चे हैं इंस्टॉलेशन वगैरह के, सिंगल डे में सिंगल पर्सन को टेन थाउजेंड से ज्यादा का आप कैश में पेमेंट नहीं कर सकते। तो सर कैसे करना है? It has to be made by account pay cheque, account pay demand draft या any mode of electronic clearing system. Any mode of electronic clearing system में क्या क्या आएगा? Debit card, credit card, N E F T, R T G S, B M, Bhim U P I and Q R code करके, ठीक है, ये आएगा। इससे आप पेमेंट करोगे चलेगा। कैश में दस हजार से ज्यादा का कैश में पेमेंट किया तो वो तुम्हारे एक्चुअल कॉस्ट में नहीं आएगा। अब एक चीज समझना, यहां एक्चुअल कॉस्ट से रिलेटेड कुछ एक्सप्लेनेशन है और ये एक्सप्लेनेशन क्या बोलती है समझने की कोशिश करना। देखो ये एक्सप्लेनेशन से रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन आता नहीं, बट कभी कभार आ गया तो आपको ध्यान होना चाहिए। एक्सप्लेनेशन, सबसे पहली एक्सप्लेनेशन ये बोलती है कि अगर मान लो कोई असेट ऐसी थी जो पहले साइंटिफिक रिसर्च लेबोरेटरी में यूज होती थी और लेबोरेटरी में यूज होती थी, उसके बाद आपने सोचा कि यार लेबोरेटरी बंद कर दो और वो असेट को आप नॉर्मल बिजनेस में ले आओ। तो नॉर्मल बिजनेस में जब आप उस असेट को लेके आओगे तो उसकी एक्चुअल कॉस्ट क्या होगी? मैं बताऊं, उसकी एक्चुअल कॉस्ट आपको निल लेना है। Nil, actual cost is nil. क्यों ऐसा? क्योंकि आप साइंटिफिक रिसर्च लेबोरेटरी में जब यूज कर रहे थे तो उस पर हंड्रेड परसेंट डिडक्शन ले चुके थे, तो अगर आप उसको अपने बिजनेस में लेके आते हो और नॉर्मली उसको यूज करते हो तो उस पर्टिकुलर केस में उसकी एक्चुअल कॉस्ट है वो निल हो जाएगी। एक और चीज समझना, अगर आपका कोई स्टॉक इन ट्रेड था, जो पहले स्टॉक इन ट्रेड था उसको कैपिटल असेट में कन्वर्ट कर दिया और कैपिटल असेट में कन्वर्ट किया तो एफ एम वी पी जी बी पी में टैक्सेबल हो गई। अब उसी कैपिटल असेट को आप अगर अपने बिजनेस के लिए यूज कर रहे हो तो उसकी एक्चुअल कॉस्ट क्या होगी? तो उसकी एक्चुअल कॉस्ट वही एफ एम वी होगी जो कि as on date of conversion था। जैसे एग्जांपल के लिए डी एल एफ है, उसका एक ऑफिस था, डी एल एफ जो है वो बिल्डर है, बिल्डर का एक ऑफिस है, वो स्टॉक इन ट्रेड था, बट उन्होंने सोचा इस ऑफिस को क्यों ना अपन अपने बिजनेस में यूज कर लेते, तो स्टॉक इन ट्रेड को पहले कन्वर्ट किया इनटू कैपिटल असेट, तो जिस दिन कन्वर्ट किया उस दिन की एफ एम वी पे पहले पी जी बी पी में टैक्स लग गया और वही वाला एफ एम वी जो है वो तुम्हारे लिए एक्चुअल कॉस्ट माना जाएगा for the purpose of depreciation और उस पर आपको डेप्रिसिएशन अलाउ हो जाएगा। अब एक्सप्लेनेशन नंबर टू क्या बोलती है कि अगर मान लो आपको कोई असेट किसी से गिफ्ट में मिल रही है, विल में मिल रही है करके, ठीक है, इनहेरिटेंस में मिल रही है, तो उसकी एक्चुअल कॉस्ट क्या लेंगे? उसकी एक्चुअल कॉस्ट लेंगे जो प्रीवियस ओनर का एक्चुअल कॉस्ट था minus depreciation actually allowed to him, means जितना उसको डेप्रिसिएशन अलाउ हो गया वो लेस कर दो, जो भी बचेगा वो एक्चुअल कॉस्ट। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, मेरा एक दोस्त है जिसका नाम है लक्ष्मण। लक्ष्मण के पास में एक कार थी, क्या थी? कार। और उसने जो कार है वो कार जो है वो मान लो आज से टेन ईयर्स पहले खरीदा था, आज उसने मुझे गिफ्ट कर दिया, तो मेरी एक्चुअल कॉस्ट क्या होगी? जो लक्ष्मण की एक्चुअल कॉस्ट थी माइनस लक्ष्मण को डेप्रिसिएशन कितना अलाउ हो गया वो लेस कर दो, जो बचेगा वो मेरा एक्चुअल कॉस्ट। तो लक्ष्मण अगर उसको बिजनेस में यूज कर रहा था तो उसकी जो डब्ल्यू डी वी आएगी वही मेरी एक्चुअल कॉस्ट बन जाएगी। बट अगर लक्ष्मण उसको पर्सनल पर्पस के लिए यूज कर रहा था तो जो उसकी एक्चुअल कॉस्ट थी ओरिजिनल वाली, डेप्रिसिएशन लेस नहीं करना क्योंकि वो पर्सनल पर्पस के लिए यूज कर रहा था, तो जो उसकी ओरिजिनल कॉस्ट थी वही मेरी एक्चुअल कॉस्ट बन जाएगी। अब एक और चीज समझना, एक्सप्लेनेशन नंबर थ्री ये बोलता है कि अगर मान लो आप किसी से कोई असेट खरीद रहे हो और आपका इंटेंशन ये है कि ज्यादा वैल्यू पे डेप्रिसिएशन लेना, मींस आपने किसी से कोई असेट है जिसकी वैल्यू वन लाख की थी और आप वन करोड़ में खरीद रहे हो और बेटा ज्यादा वैल्यू पे खरीद रहे हो, क्यों? क्योंकि आप प्रॉफिट मेकिंग कंपनी हो, आपको मान लो प्रॉफिटेबल हो, तो आपको लगता है कि मैं ज्यादा वैल्यू पे डेप्रिसिएशन ले लूंगा। अगर आप ऐसा कर रहे हैं, हायर वैल्यू पे खरीद रहे हैं और सिर्फ इसलिए to claim the depreciation on higher value, तो आपकी एक्चुअल कॉस्ट है वो असेसिंग ऑफिसर डिसाइड करेगा with the prior approval of the joint commissioner. Joint commissioner की अप्रूवल लेके असेसिंग ऑफिसर डिसाइड करेगा। एक्सप्लेनेशन नंबर फोर ये बोलती है कि अगर मान लो मैंने क्या किया पता है, किसी से कोई असेट है वो मैंने मान लो कोई किसी ने कोई असेट है मेरे, मान लो फॉर एन एग्जांपल मेरे पास एक असेट थी, मैंने क्या किया वो असेट को किसी को बेच दिया, मैंने बेच दिया राकेश को, राकेश ने बेच दिया हरी को, हरी ने बेच दिया जय को, जय ने बेच दिया मान लो प्रवीण को, और प्रवीण से वो असेट मैंने वापस खरीद लिया। एक बात समझो, मैंने क्या किया, कोई असेट ट्रांसफर किया और ट्रांसफर करके और बाद में वापस मैंने रीएक्वायर्ड कर लिया, तो उसकी एक्चुअल कॉस्ट क्या आएगी? तो ये एक्सप्लेनेशन ये बोलती है कि जिस टाइम मैंने ओरिजिनल ट्रांसफर किया था तब उस टाइम पे डब्ल्यूडीवी क्या थी और जितने में मैं रीएक्वायर कर रहा हूं रीएक्विजिशन की कॉस्ट क्या है, which ever is lower रहेगा वो आपकी एक्चुअल कॉस्ट बनेगी। तो अगर आपने कोई असेट किसी को ट्रांसफर कर दिया और उसको वापस से रीएक्वायर्ड किया, तो ट्रांसफर किया था उस टाइम की डब्ल्यूडीवी क्या थी और रीएक्वायर्ड कर रहे हो उस टाइम पे एक्चुअल कॉस्ट क्या है, आपकी रीएक्विजिशन कॉस्ट क्या है, which ever is lower रहेगा वो आपकी एक्चुअल कॉस्ट बन जाएगी। एक्सप्लेनेशन नंबर फोर है ये बोलती है कि अगर मान लो मैंने कोई असेट किसी से परचेज किया, I am a buyer, मैंने किसी से परचेज किया और मैंने उसी को वापस से लीज बैक कर दिया, मैंने किसी से परचेज किया और उसी को मैंने वापस से लीज बैक कर दिया, तो उस पर्टिकुलर केस में मैं तो लेसर बन गया, तो मेरे लिए एक्चुअल कॉस्ट क्या होगी, क्योंकि मुझे डेप्रिसिएशन क्लेम करना पड़ेगा। तो मैं बताऊं जो सेलर था ना उसकी जो डब्ल्यूडीवी थी वही डब्ल्यूडीवी मेरी एक्चुअल कॉस्ट बन जाएगी। एक्सप्लेनेशन नंबर फाइव ये बोलता है कि अगर कोई बिल्डिंग है, वो बिल्डिंग है ना जो पहले आपके किसी पर्सनल पर्पस वगैरह के लिए यूज होती थी, अदर पर्पस के लिए यूज होती थी, आज आपने उस बिल्डिंग को अपने बिजनेस में ला लिया, आज आपने उस बिल्डिंग को अपने बिजनेस में ला लिया, तो क्वेश्चन ये आता है कि उस बिल्डिंग को जब आप अपने बिजनेस में आज लेके आते हो तो एक्चुअल कॉस्ट क्या होगी? तो उसकी एक्चुअल कॉस्ट के लिए आपको क्या करना है कि भैया जो पहले बिल्डिंग का कॉस्ट था कितना वो ले लो, और जितने दिन आपने बिजनेस में यूज नहीं किया उतने ईयर्स का आप नोशनल डेप्रिसिएशन लेस कर दो, और नोशनल डेप्रिसिएशन लेस करने के बाद जो भी बचेगा वो आपकी एक्चुअल कॉस्ट बन जाएगी। वापस बोल रहा हूं कि अगर कोई बिल्डिंग थी जो बिल्डिंग पहले किसी अदर पर्पस के लिए यूज होती थी, मींस पर्सनल पर्पस वगैरह के लिए यूज होती थी, अभी आपने उसको बिजनेस में ला लिया, तो एक्चुअल कॉस्ट क्या लेना है, जो उस बिल्डिंग की एक्चुअल कॉस्ट थी माइनस आप नोशनल डेप्रिसिएशन लेस कर दो, जितने साल के लिए आपने यूज बिजनेस में नहीं किया उतने सालों का आप नोशनल डेप्रिसिएशन लेस कर दो, जो भी बचेगा that is called your actual cost. You got my point और not? Yes.
अब एक बात समझना, आपको याद रहेगा हमने एक जगह ऐसा पढ़ा था कि जब भी आप tea coffee and rubber development, tea coffee and rubber growing and manufacturing में हो तो आपकी पार्टली इनकम है वो बिजनेस होती है एंड पार्टली है वो एग्रीकल्चर होती है। कितनी होती है, कैसे होती है, तो टी के केस में अपन फोर्टी सिक्सटी करते हैं, forty percent business sixty percent agriculture. Coffee के केस में अगर आप ग्रोन एंड क्योर कर रहे हो तो twenty five seventy five, twenty five percent business seventy five percent agriculture, and grown cure roasted grounded है तो फोर्टी सिक्सटी हो जाती है। रबर के केस में क्या होता है, रबर के केस में grown and manufacture of the rubber है तो थर्टी फाइव सिक्सटी फाइव होता है। हमेशा ध्यान रखना, ज्यादा वाला परसेंटेज है वो आपका एग्रीकल्चर का है, कम वाला आपका बिजनेस का है। क्योंकि इंडिया की ज्यादा पॉपुलेशन एग्रीकल्चर करती है तो ज्यादा वाला परसेंटेज है वो आपका एग्रीकल्चर का है, कम वाला बिजनेस का है। यहां पे एक और चीज ध्यान रखना, जब भी आपकी पार्टली बिजनेस और पार्टली एग्रीकल्चर है तो भी आप डेप्रीशिएशन ऐसे कैलकुलेट करोगे जैसे आपका पूरा इनकम ही आपका बिजनेस का है। डेप्रीशिएशन आप ऐसे कैलकुलेट करोगे जैसे पूरा इनकम आपका बिजनेस का है, और जितना डेप्रीशिएशन आता है वो सीधा पी एंड एल के डेबिट में जाएगा, और बेटा जितना डेप्रीशिएशन पी एंड एल के डेबिट में गया है उतना ही आपके ब्लॉक ऑफ असेट में से लेस होगा। मींस ब्लॉक ऑफ असेट में से जो डेप्रीशिएशन एक्चुअली अलाउड है वो उतना ही लेस होगा जितना आपका डेप्रीशिएशन कैलकुलेट होता है। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट पे आता है कि अगर कोई पावर जनरेटिंग यूनिट है, power generating and distributing unit है, वो अगर S L M method follow करती है, और जब S L M method follow करती है तो उसको एस एल एम मेथड से डेप्रीशिएशन मिलेगा। अब उसमें असेट को बेच देते तो क्या होगा, तो यहां पे अपन समझेंगे एक एग्जांपल के थ्रू। तो देखिए एक असेट ऐसी है जिसकी एक्चुअल कॉस्ट है वो मान लो हंड्रेड है। अब उसने क्या किया, टू इयर्स तक डेप्रीशिएशन लिया और थर्ड ईयर में उस असेट को बेच दिया। अगर सेवेंटी टू में बेचा तो क्या होगा, एटी नाइन में बेचा तो क्या होगा, और वन हंड्रेड सेवनटीन में बेचा तो क्या होगा। और टू इयर्स के लिए उसने ten percent S L M method से डेप्रीशिएशन लिया था। तो एक बात बताइए, टू इयर्स के बाद में उसकी डब्ल्यू डी वी जो है वो रिटर्न डाउन वैल्यू कितनी बची थी, एटी बची थी। अब उसने क्या किया, उसको सेवेंटी टू में बेचा, तो सेवेंटी टू में बेचा और उसकी वैल्यू एटी बची थी, तो एट का लॉस हो गया। इस एट के लॉस को बोला जाता है टर्मिनल डेप्रीशिएशन, एंड ये टर्मिनल डेप्रीशिएशन सीधा पी एंड एल के डेबिट में जाता है। इसको बोला जाता है टर्मिनल डेप्रीशिएशन और ये सीधा पी एंड एल के डेबिट में जाता है। लेकिन उसने अगर एटी नाइन में बेचा होता तो नाइन रुपीज जो है वो प्रॉफिट हो गया। इस प्रॉफिट को बोला जाता है बैलेंसिंग चार्ज और ये सीधा पी एंड एल के क्रेडिट साइड में जाता है, पी जी बी पी में टैक्सेबल हो जाता है due to section forty one subsection two. लेकिन मान लो आपने असेट को वन हंड्रेड सेवनटीन में बेचा, तो अगर आपने असेट को वन हंड्रेड सेवनटीन में बेचा, आपका रिटर्न डाउन वैल्यू एटी था, थर्टी सेवन का प्रॉफिट हुआ, तो थर्टी सेवन के प्रॉफिट को टू पार्ट में डिवाइड करेंगे। इसमें से जो ट्वेंटी है वो ट्वेंटी तो जाएगा पी जी बी पी में as a balancing charge, and बेटा जो सेवनटीन है वो सीधा जाएगा कैपिटल गेन हेड में और as a short term capital gain taxable होगा। आपने कैसे डिवाइड किया, तो डिवाइड कैसे किया, देखो आपकी एक्चुअल कॉस्ट कितनी थी, तो आपकी एक्चुअल कॉस्ट है वो असेट की हंड्रेड थी।
आपका हंड्रेड था, उसमें से आपका एटी है वो डब्ल्यूडीवी था, तो देखो आपको एक सौ सत्रह मिला, तो आपको डब्ल्यूडीवी से ज्यादा but up to the cost, cost कितना था, हंड्रेड था, तो ट्वेंटी का जो प्रॉफिट हुआ ना, इसको बोला जाता है आपका नोशनल प्रॉफिट। ये जाएगा पीजीबीपी हेड में। एंड गाइस जो कॉस्ट से भी ज्यादा पैसा मिला, because hundred cost था उससे भी ज्यादा पैसा मिला सेवनटीन, ये आपके जाएगा कैपिटल गेन हेड में और उसको बोलेंगे अपन short term capital gain. You got my point और not? Yes. अब एक और चीज समझना, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है कि बहुत बार असेट जो होती है उसको पार्टली आप बिजनेस पर्पस के लिए यूज करते हो और पार्टली अदर पर्पस के लिए यूज करते हो, तो ध्यान रखना उस असेट से रिलेटेड जितने भी खर्चे हैं ना वो पार्टली ही आपको अलाउ होंगे। जैसे डेप्रीशिएशन है, उसका रिपेयर एंड मेंटेनेंस का खर्चा, इंश्योरेंस का खर्चा वगैरह है, वो पार्टली अलाउ होंगे। मींस जितना आपको बिजनेस परसेंटेज है उतना अलाउ होगा, पर्सनल पर्पस वाला अलाउ नहीं होगा, और जितना अलाउ होता है उतना ही ब्लॉक में से लेस होगा। तो अगर डेप्रीशिएशन की बात करूं तो डेप्रीशिएशन एक्चुअली जितना अलाउ होता है उतना ही आपके ब्लॉक में से लेस होगा। अब नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रीशिएशन। अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रीशिएशन क्या होता है कि बहुत बार आपका डेप्रीशिएशन इतना होता है जिससे पीजीबीपी के इनकम से भी सेट ऑफ नहीं हो सकता। जैसे मान लो इस बार पीजीबीपी का इनकम है वो फाइव लाख है बिफोर डेप्रीशिएशन, बट इस साल का डेप्रीशिएशन है वो मान लो सेवन लाख है। तो इस पर्टिकुलर केस में से फाइव लाख में से सेवन लाख को लेस करके टू लाख का बिजनेस लॉस नहीं बताना। इसमें से फाइव लाख का इनकम जो था उसमें से आप एक काम करिए, फाइव लाख तक का डेप्रीशिएशन लेस कर दीजिए, टू लाख का जो डेप्रीशिएशन बचा उसको अपन अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन बोलेंगे। और ये अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन है ना, बहुत ही प्यारी चीज है। अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन है उसको आप अनलिमिटेड ईयर्स तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, एंड अनलिमिटेड ईयर्स तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं वो तो अच्छी बात है। आप फ्यूचर ईयर में जाके भी किसी भी हेड से इसको सेट ऑफ कर सकते हैं एक्सेप्ट सैलरी। सैलरी को छोड़ के किसी भी हेड से इसको सेट ऑफ कर सकते हैं। You got my point और not? Yes. अब एक और चीज समझना, रिसर्च। अब एक बात समझना, सेक्शन थर्टी फाइव है वो साइंटिफिक रिसर्च की बात करती है। साइंटिफिक रिसर्च का मतलब होता है कि आप अगर है वो साइंटिफिक रिसर्च पे खर्चा करते हैं अपने बिजनेस के रिलेटेड वगैरह। अब यहां पे इस सेक्शन को अपन दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, पहला है इन हाउस रिसर्च और दूसरा है donation to outsider. In house research का मतलब होता है कि आपके बिजनेस के लिए आप रिसर्च कर रहे हो, मींस आपका बिजनेस है और आप बिजनेस के लिए आप क्या कर रहे हो, रिसर्च कर रहे हो, that is called your in house research. अब एक बात समझना, ये रिसर्च आपके बिजनेस से रिलेटेड होना चाहिए। हो सकता है रिसर्च आप खुद कर रहे हो या कोई और कर रहा है, लेकिन आपके बिजनेस से रिलेटेड होना चाहिए, उसको हम इन हाउस रिसर्च बोलेंगे। अब इन हाउस रिसर्च में दो पार्ट, एक तो होता है research during the course of business और एक होता है research before commencement of business. Research during the course of business क्या होता है कि आपका बिजनेस भी चल रहा है और आप रिसर्च भी कर रहे हो। एग्जाम्पल के लिए रेनबैक्सी है, रेनबैक्सी का बिजनेस भी चल रहा है, रेनबैक्सी रिसर्च भी कर रही है। सिप्ला है, सिप्ला का बिजनेस भी चल रहा है, सिप्ला रिसर्च भी कर रही है। तो अगर research during the course of business है जिसमें आपका बिजनेस भी चल रहा है, रिसर्च भी कर रहे हो, अगर आप रेवेन्यू एक्सपेंडिचर करते हो तो आपको हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाएगा under section thirty five one one.
अगर आप कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हो तो गाइस कैपिटल एक्सपेंडिचर पे आपको लैंड पे डिडक्शन नहीं मिलेगा, क्योंकि उसको लेके प्लानिंग हो सकती है। लैंड पे आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा, बट अदर कैपिटल एक्सपेंडिचर पे आपको हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाएगा। तो मैंने क्या बोला, देखिए साइंटिफिक रिसर्च में सबसे पहला in house research. In house research में आपके खुद के बिजनेस के लिए रिसर्च। अगर research during the course of business कर रहे हो, मैं बिजनेस भी कर रहे हो और अगर आप रिसर्च कर रहे हो तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर पे hundred percent deduction, capital expenditure पे लैंड को छोड़ के बाकी वाले पे हंड्रेड परसेंट डिडक्शन। अब एक और चीज समझना, अगर आप रिसर्च करते हो बिफोर कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस, मतलब बिजनेस तो है ही नहीं और आप रिसर्च कर रहे हो, ऐसा बहुत बार होता है, बहुत सारी कंपनियां ऐसी होती है, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनका बिजनेस है ही नहीं अभी तक, बिजनेस बाद में चालू करेंगे रिसर्च करने के बाद, बट आप रिसर्च कर रहे हो, तो क्या वो रिसर्च के खर्चे अलाउ होंगे या नहीं? तो उसमें एक चीज समझना, maximum three years before the date of commencement of business expenditure is allowed. Means जिस डेट को बिजनेस चालू होता है उस डेट से पीछे पीछे के तीन साल आप ले लीजिए, मींस उसके पहले के तीन साल आप ले लीजिए, वो तीन साल में जो भी आप खर्चे करोगे उसका डिडक्शन आपको मिलेगा, लेकिन उसमें भी सब खर्चों का डिडक्शन नहीं मिलेगा। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में गाइस सिर्फ सैलरी और रॉ मटेरियल का डिडक्शन मिलेगा, क्योंकि एक तो बिजनेस ही नहीं है और आप रिसर्च कर रहे हो, तो दो चीजों की जरूरत पड़ सकती है, एक तो साइंटिस्ट की, जो साइंटिस्ट रिसर्च करेगा उसकी सैलरी, और दूसरा जो है वो मटेरियल जिसको लेकर रिसर्च किया जा रहा है, तो मटेरियल है एंड सैलरी है, उसका आपको हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलेगा। बट सैलरी में भी ध्यान रखना परक्यूजिट का डिडक्शन नहीं मिलेगा, परक्यूजिट का डिडक्शन नहीं मिलेगा, only salary and raw material का हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलेगा, अदर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। और कैपिटल एक्सपेंडिचर के केस में सेम लैंड पे डिडक्शन नहीं मिलेगा, बाकी जो भी कैपिटल एक्सपेंडिचर है उन पे डिडक्शन मिल जाएगा, और ये डिडक्शन ऑब्वियसली उस ईयर में मिलेगा जिस ईयर में आप बिजनेस चालू करोगे। तो जिस ईयर में पहली बार आप बिजनेस चालू करोगे उस ईयर में आपको ये डिडक्शन मिल जाएगा। You got my point और not? Yes. तो मैंने क्या बोला, देखिए दो पार्ट। सबसे पहला research during the course of business, revenue expenditure hundred percent, capital expenditure land को छोड़ के बाकी पे hundred percent. Before commencement of business में मैक्सिमम थ्री इयर्स का डिडक्शन मिलेगा, सिर्फ सैलरी और मटेरियल का मिलेगा रेवेन्यू में एक्सक्लूडिंग परक्यूजिट, कैपिटल में लैंड को छोड़ के बाकी पे हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाएगा करके, ठीक है। चलिए इसके बाद में एक और section thirty five two A B हुआ करती थी, पहले हम इसको बहुत ज्यादा महत्व देते थे, बट आज की डेट में इसका रिलेवेंस नहीं बचा। क्यों रिलेवेंस नहीं बचा? क्योंकि ये सेक्शन ये बोलती है ये सेक्शन ये बोलती है कि अगर मान लो ये तीन कंडीशन सेटिस्फाइड हो गई तो आपको ऑल रेवेन्यू कैपिटल एक्सपेंडिचर पे during the course of business hundred percent deduction मिल जाएगा। ये तीन कंडीशन क्या है? पहली कंडीशन असेसी कंपनी होना चाहिए, असेसी मैन्युफैक्चरिंग बायोटेक्नोलॉजी बिजनेस में एंगेज्ड है और जो रिसर्च है वो प्रिस्क्राइब है, तो बेटा ऑल रेवेन्यू कैपिटल एक्सपेंडिचर पे हंड्रेड परसेंट डिडक्शन आपको मिल जाएगा एक्सेप्ट लैंड एंड बिल्डिंग। अब एक बात बताओ, ये सेक्शन बोलती है लैंड पे तो डिडक्शन ही नहीं मिलेगा, अब ये सेक्शन तो बोलती है बिल्डिंग पे भी नहीं मिलेगा, बट बिल्डिंग पे तो बेटा यहां पे थर्टी फाइव वन फोर के हिसाब से मिल जाएगा ना, जो थर्टी फाइव वन फोर था वहां पे आपको मिल जाएगा। And other capital revenue expenditure hundred percent deduction. अब आप बोलोगे इस सेक्शन का क्या क्या महत्व है? इस सेक्शन का आज की डेट में कोई महत्व नहीं है।
क्यों महत्व नहीं है? क्योंकि यहां पे भी बेटा हंड्रेड परसेंट बोला हुआ है, तो हंड्रेड परसेंट तो ऐसे भी मिल रहा है ना। यहाँ पे during the course of business revenue पे ऐसे भी हंड्रेड मिल रहा है, कैपिटल में लैंड को छोड़ के बाकी पे ऐसे भी हंड्रेड मिल रहा है। तो इस सेक्शन का कोई महत्व नहीं है। इस सेक्शन का महत्व पहले हुआ करता था। पहले यहाँ पे इंस्टेड ऑफ हंड्रेड परसेंट पहले यहाँ पे वन फिफ्टी परसेंट हुआ था, कुछ ईयर पहले यहाँ पे टू हंड्रेड परसेंट हुआ करता था। तो पहले इसकी इंपॉर्टेंस थी, आज की डेट में नहीं है। तो आज की डेट में इसको आप इग्नोर कर सकते हैं, ऊपर जो पढ़ा है उसको आप ध्यान देंगे। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं, डोनेशन टू आउटसाइडर। मींस अगर आप साइंटिफिक रिसर्च आप खुद नहीं करते हो, आप क्या करते हो, दानदाता बनते हो, दाता दानी बनते हो और आप दूसरों को डोनेशन दे देते हो। अगर आप डोनेशन देते हो तो भी आपको डिडक्शन मिलेगा, लेकिन डोनेशन किसको देना है? सबसे पहले आपको देखना है, डोनेशन देना है to approved Rahul I C U को। किसको? To approved Rahul I C U. Rahul का मतलब होता है रिसर्च एसोसिएशन, आई का मतलब होता है इंस्टीट्यूट, सी का मतलब होता है कॉलेज और यू का मतलब होता है यूनिवर्सिटी। तो आपने अगर डोनेशन दिया वो अप्रूव्ड राहुल आई सी यू को दिया। राहुल का मतलब रिसर्च एसोसिएशन, आई का मतलब इंस्टीट्यूट, सी का मतलब कॉलेज और यू का मतलब यूनिवर्सिटी। और इनको अगर आपने डोनेशन साइंटिफिक रिसर्च के लिए दिया तो hundred percent deduction, social statistical research के लिए दिया तो हंड्रेड परसेंट डिडक्शन, एंड अगर कोई आई I T national laboratory है उनको साइंटिफिक रिसर्च के लिए दिया तो हंड्रेड परसेंट डिडक्शन, या फिर कोई अप्रूव्ड इंडियन कंपनी है जिसको रिसर्च एंड डेवलपमेंट में एंगेज्ड है जिसको साइंटिफिक रिसर्च के लिए दिया तो हंड्रेड परसेंट डिडक्शन आपको मिल जाएगा। अब एक बात समझना, अगर आपको इसकी सेक्शन याद रखनी है तो आप सेक्शन में ऐसे याद रखेंगे कि देखिए राहुल आई सी यू को साइंटिफिक रिसर्च के लिए दिया तो thirty five one two, social statistical के लिए thirty five one three, Indian company को दिया अगर research and development scientific research के लिए तो thirty five one two A and I I T national laboratory को दिया तो thirty five two double A, लेकिन सब में डिडक्शन हंड्रेड परसेंट ही मिलेगा। पहले यहां पे डिडक्शन वन फिफ्टी वगैरह हुआ करता था, बट now Nirmala Sitharaman जी को लगता है कि C A final C A intermediate के बच्चे कैसे याद रखेंगे, तो उन्होंने सब जगह हंड्रेड परसेंट कर दिया। अब एक और चीज समझना, क्वेश्चन यहां पे यह आता है कि सर एक बात बताओ, यहां पे आपने बोला अप्रूव्ड होना चाहिए, यहां पे आपने बोला अप्रूव्ड होना चाहिए, जिस दिन डोनेशन दिया तब तक तो वो इंस्टीट्यूट कॉलेज यूनिवर्सिटी अप्रूव्ड था, लेकिन डोनेशन के बाद मान लो पांच दिन बाद उनकी अप्रूवल विड्रॉ हो गई, तो भी क्या हमको डिडक्शन मिलेगा? यानी बाबू आपको डिडक्शन मिलेगा, आपने डोनेशन जिस दिन दिया उस दिन वो अप्रूव था ना, तो आपको डिडक्शन मिल जाएगा, भले उसके बाद उनकी अप्रूवल विड्रॉ कर दी जाती है। अब एक और चीज समझना, यहां पे बोला था कि आपको लैंड पे डिडक्शन मिलेगा, लैंड पे डिडक्शन नहीं मिलेगा, बाकी बिल्डिंग पे मिलेगा, आंसर is yes. लेकिन मान लो लैंड बिल्डिंग हमने साथ में खरीदा तो तो लैंड बिल्डिंग अगर आपने साथ में खरीदा तो आपको वैल्यू को बाइफर्केट करना पड़ेगा, लैंड वाली वैल्यू पे आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा, बिल्डिंग वाली वैल्यू पे आपको हंड्रेड परसेंट डिडक्शन है वो आपको मिल जाएगा। अब एक और चीज समझना, जो भी आपके unabsorbed capital expenditure of scientific research होते हैं ना, उसको ऐसे ही ट्रीट किया जाएगा जैसा कि आप ट्रीट करते हो अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन को। तो इसका मतलब यह हुआ कि अनएब्जॉर्ब्ड साइंटिफिक रिसर्च के जो एक्सपेंडिचर होते हैं वो अनलिमिटेड ईयर्स तक कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे और अगले सालों में जाके वो किसी भी हेड से सेटअप हो सकते हैं एक्सेप्ट the salary. अब एक और चीज समझना, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस का मतलब क्या होता है, ऐसे एक्सपेंडिचर जब आप बिजनेस को चालू करते हैं तब होते हैं।
एग्जाम्पल के लिए आपने अगर मान लो फिजिबिलिटी स्टडी रिपोर्ट या प्रोजेक्ट स्टडी रिपोर्ट बनवाई या मार्केट सर्वे करवाया, इंजीनियरिंग सर्विस ली, एमओए एओए का ड्राफ्टिंग प्रिंटिंग का खर्चा है, लीगल फीस है, या expenditure related to the public issue of the share debenture है, या any other expenditure may be notified by the C B D T, ये प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस में आता है। अब एक और चीज समझना, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस है ना, उसका डिडक्शन सिर्फ रेजिडेंट पर्सन को मिलता है, मींस ओनली रेजिडेंट पर्सन को मिलता है, नॉन रेजिडेंट को डिडक्शन नहीं मिलेगा। एक और चीज समझना, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस का डिडक्शन आपको तभी मिलता है जब प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस आपने किया है either at the time of commencement of the business, या फिर आप अपने बिजनेस का एक्सटेंशन कर रहे हैं, या फिर नया यूनिट सेटअप कर रहे हैं और तब आपने प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस किया तो ही डिडक्शन मिलेगा। अब आप बोलोगे सर हम तो प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस तभी तो करते हैं जब नया बिजनेस कमेंस करते हैं या फिर नया यूनिट सेटअप कर रहे हैं, एक्सटेंशन कर रहे हैं। ऐसा नहीं, बहुत बार गाइस ऐसा हो सकता है जैसे आपने डिबेंचर होल्डर को पे करने के लिए शेयर इशू किया, अब डिबेंचर होल्डर को पे करने के लिए शेयर इशू किया, वहां पे क्या कोई नया बिजनेस चालू हुआ? Answer is no. क्या उसका एक्सटेंशन हुआ? Answer is no. क्या नया यूनिट सेटअप हुआ? Answer is no. तो उस टाइम पे जो खर्चा किया उसका डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपने नया बिजनेस चालू करने के टाइम पे, एक्सटेंशन के टाइम पे या सेटअप अ न्यू यूनिट के टाइम पे अगर आप ये एक्सपेंडिचर करते हो प्रिलिमिनरी, तो इसका डिडक्शन मिलेगा। लेकिन इसका डिडक्शन कितना मिलेगा पता है? जितना आपका प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस है वो, या फिर five percent of cost of project whichever is lower. Means एक कैप लगा दी कि आप कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट के फाइव परसेंट से ज्यादा प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस नहीं हो सकता, अगर उससे ज्यादा है तो अपन फाइव परसेंट ही अलाउ करेंगे। जैसे फॉर एन एग्जांपल आपका कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है वो वन करोड़ है और उसका फाइव परसेंट होता है फाइव लाख, आपका प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस है वो सेवन लाख है, तो आपको सिर्फ फाइव लाख का प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस है वो अलाउ होगा करके, ठीक है। एक और चीज समझना, यहां पे कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट जो है ना, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट की जगह एक इंडियन कंपनी को यह ऑप्शन दिया है कि इंडियन कंपनी चाहे तो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट की जगह कैपिटल एम्प्लॉयड को यूज कर सकती है। तो इंडियन कंपनी के पास में ऑप्शन है कि कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट या फिर कैपिटल एम्प्लॉयड, उन दोनों में से कोई भी ले सकती है। मींस दोनों में से ऑब्वियसली हायर वाला रहेगा, उसका फाइव परसेंट लेना है और actual preliminary expenses whichever is lower है उतना डिडक्शन मिलेगा। एक और चीज समझना, ये डिडक्शन एक साथ में नहीं मिलता। प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस का जो डिडक्शन है वो एक साथ में नहीं मिलता, it will be allowed in the five equal instalment, आपको फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट में मिल जाएगा। जैसे मान लो प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस आपका फाइव लाख है तो one lakh one lakh one lakh one lakh one lakh ऐसे फाइव इयर्स में आपको डिडक्शन मिलेगा। अब क्वेश्चन यहां पे ये आता है कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट का मतलब क्या होगा? तो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट मींस जब भी आप नया बिजनेस कमेंस करते हो या फिर एक्सटेंशन करते हो, नया यूनिट सेटअप करते हो, उस ईयर के एंड में बैलेंस शीट देखने का और बैलेंस शीट में देखने का कि फिक्स असेट में कितना इन्वेस्ट हुआ है। नए बिजनेस के लिए या एक्सटेंशन के लिए या नया यूनिट सेटअप करने के लिए आपने फिक्स असेट में जितना अमाउंट इन्वेस्ट किया है that is called your cost of project. Capital employed किसको बोलते हैं? तो यहां कैपिटल एम्प्लॉयड का मतलब होता है कि जो भी आपकी शेयर कैपिटल है प्लस डिबेंचर है प्लस लॉन्ग टर्म बोरोइंग, कि नए बिजनेस के लिए, एक्सटेंशन के लिए या सेटअप अ न्यू यूनिट के लिए आपने share capital, debenture, long term borrowing कितना लगाया वो आपको देखना है उस ईयर के एंड में, और वो जो होगा वो तुम्हारा कैपिटल एम्प्लॉयड आ जाएगा। अब यहां पे एक और चीज समझना, कैपिटल एम्प्लॉयड में सिर्फ आपको share capital, debenture, long term borrowing लेना है, ध्यान रखना इसमें सिक्योरिटी प्रीमियम आपको नहीं लेना।
Reserve and surplus आपको नहीं लेना, सिर्फ share capital plus debenture plus long term borrowing. Security premium आपको नहीं लेना क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट है in case of the Berger Paints, और बर्जर पेंट के जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने भी ये बोला है कि यहां पे आपको सिक्योरिटी प्रीमियम है उसको लेने की जरूरत नहीं है, because law में क्लियरली बोला है share capital plus debenture plus long term borrowing. एक और चीज समझना, जब आप प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस करते हो तो जिस ईयर में पहला साल होता है, जिस ईयर डिडक्शन ले रहे हो उस ईयर में आपको ऑडिट करानी पड़ती है और आपको ऑडिट रिपोर्ट सबमिट करवानी पड़ेगी up to the due date given under section forty four A B, means आपके रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से एक महीने पहले चार्टर्ड अकाउंटेंट है वो ऑडिट रिपोर्ट फाइल करेगा करके, ठीक है। उसके साथ साथ में असेसी को यहां पे एक स्टेटमेंट भी देना पड़ेगा कि उसने कौन कौन से प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस किए हैं, उसका एक स्टेटमेंट है, वो स्टेटमेंट भी फाइल करना पड़ेगा। नेक्स्ट, अब नेक्स्ट सेक्शन आती है thirty five D D A. Thirty five D D A में क्या होता है कि वॉलंटरीली रिटायरमेंट स्कीम का कंपनसेशन। अब एक बात समझना, बहुत सारे एम्प्लॉय ऐसे होते हैं जिनकी एज बहुत ज्यादा हो जाती है, तो कंपनियां ऐसा बोलती है कि यार यहां बैठे बैठे क्या करोगे, एक काम करो घर पे रहो करके, ठीक है, आराम से वी आर एस ले लो, वॉलंटरी रिटायरमेंट ले लो, हम आपको कुछ कंपनसेशन दे देते हैं। अब एक चीज समझना, ये सेक्शन ऑल असेसी के लिए है और इसमें यह बोला हुआ है कि अगर वी आर एस का कंपनसेशन कोई भी पे करता है एम्प्लॉयर, तो एम्प्लॉयर को वो कंपनसेशन का डिडक्शन फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट में मिलेगा, फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट में डिडक्शन मिलेगा। अब एक और चीज समझना, थर्टी फाइव डी जो हमने प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस पढ़ा एंड थर्टी फाइव D D A जो वी आर एस का खर्चा पड़ रहे हैं, सर एक बात बताओ, अगर मान लो फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट में इन दोनों ही सेक्शन में डिडक्शन मिलता है, लेकिन बीच में अगर अमलगमेशन डीमर्जर हो गया तो, जैसे मान लो वोडाफोन आइडिया हुआ था मिलके, या फिर मान लो डीमर्जर के एग्जांपल के लिए जियो जो है वो जियो को अलग कर दिया रिलायंस से, अगर ऐसा हुआ तो तो लॉ मेकर्स यहां पे ये बोलते हैं कि अगर अमलगमेशन डीमर्जर हो जाता है तो जिस ईयर में अमलगमेशन डीमर्जर होता है उस ईयर का डिडक्शन नए वाले को मिलेगा एंड जो रिमेनिंग इंस्टॉलमेंट है उसका डिडक्शन भी आपके नए वाले असेसी को मिल जाएगा। तो देखो हमने दो सेक्शन पढ़ी, thirty five D, thirty five D D A. Thirty five D जो है वो बेसिकली रेजिडेंट असेसी के लिए, थर्टी फाइव डी डी ए है वो ऑल असेसी के लिए है। थर्टी फाइव डी प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस की बात करता है, थर्टी फाइव डी डी ए है वो वी आर एस की बात करता है। दोनों ही सेक्शन में फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट में डिडक्शन मिल जाता है, लेकिन थर्टी फाइव डी में एक चीज ध्यान रखना, वहां पे एक लिमिट है five percent of cost of project और कैपिटल एम्प्लॉयड बिजनेस। अब ये सेक्शन क्या बोलती है कि बेटा यहां पे टोटल फोर्टीन स्पेसिफाइड बिजनेस है और ये फोर्टीन स्पेसिफाइड बिजनेस ऐसे है जिसमें आपको हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाएगा ऑन the capital expenditure. और कैपिटल एक्सपेंडिचर पे नॉर्मली क्या होता है, डेप्रीशिएशन मिलता है, बट यहां पे इन्होंने बोला है थर्टी फाइव एडी में ये सेक्शन ऑप्शनल है, अगर आपको चाहिए तो लीजिए, नहीं चाहिए कोई बात नहीं। अगर आप ये सेक्शन लेना चाहते हैं तो फोर्टीन बिजनेसेस ऐसे हैं जिसमें कैपिटल एक्सपेंडिचर पे आपको हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाएगा। अब ये फोर्टीन बिजनेस कौन कौन सा है? सबसे पहले cold chain facility for the setting up and operating of cold chain facility for agriculture produce, fish product, meat product, उसके लिए कोल्ड चेन फैसिलिटी है। या फिर warehousing facility for the agriculture produce, या पेट्रोलियम नेचुरल गैस पाइपलाइन का बिजनेस, या फिर होटल होना चाहिए एटलीस्ट टू स्टार और अबोव कैटेगरी, या हॉस्पिटल होना चाहिए हंड्रेड बेड या उससे ज्यादा वाला, या फिर housing project under slum redevelopment और housing project under affordable housing scheme, या production of the fertilizer in India, या container depot container freight station का बिजनेस, या bee keeping and production of the bees honey and bee wax का बिजनेस, या फिर आपका warehousing facility for the sugar, slurry pipeline for transportation of iron ore, semiconductor wafer fabrication manufacturing unit and new infrastructure facility. ये तुम्हारे फोर्टीन बिजनेस है। अगर आप ये फोर्टीन बिजनेस में से कोई भी बिजनेस करते हो, एंड गाइज ये बिजनेस जो चालू होने चाहिए वो इन डेट्स के बाद में चालू होने चाहिए। अगर वो डेट याद रहती है तो ठीक है, नहीं रहती है तो ठीक है। आपको ये फोर्टीन बिजनेस के नाम याद रखने हैं। फोर्टीन बिजनेस कौन कौन से, मेरी तरफ देखिए, कोल्ड चेन फैसिलिटी, वेयरहाउस, देखो मैं ऐसा बोल सकता हूं कोल्ड चेन फैसिलिटी, उसके बाद warehousing facility for agriculture produce and warehousing facility for sugar, दोनों सेम सेम है। उसके बाद petroleum and natural gas pipeline and slurry pipeline for the transportation of iron ore. उसके बाद में आपका लाइक होटल होना चाहिए टू स्टार और अबोव कैटेगरी, हॉस्पिटल होना चाहिए हंड्रेड बेड और मोर वाला। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो production of the fertilizer and semiconductor wafer fabrication manufacturing unit, container depot, container freight station, bee keeping, bee honey, bee wax वाला business and new infrastructure facility. ये फोर्टीन बिजनेस करते हो तो आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर पे हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाएगा। अब यहां पे एक चीज समझना, यहां पे कुछ कंडीशन है। पहली कंडीशन यह है कि ये बिजनेस जितने भी है ना, ये न्यू बिजनेस होने चाहिए। It should not be split up और reconstruction of your existing business. आपको ये नए बिजनेस नए सिरे से चालू करने पड़ेंगे, तभी आपको डिडक्शन मिलेगा। एक और कंडीशन यह है कि इन बिजनेस में जो भी प्लांट एंड मशीनरी यूज होगा वो प्लांट एंड मशीनरी नया होना चाहिए, सेकंड हैंड नहीं चलेगा। बट गाइस सेकंड हैंड के लिए एक्सेप्शन है। पहला एक्सेप्शन तो यह है कि टोटल प्लांट एंड मशीनरी जितना भी होगा उसमें ट्वेंटी परसेंट तक आपका सेकंड हैंड हो सकता है। Means whatever the total plant and machinery, out of total plant and machinery twenty percent of plant and machinery can be second hand. And second, अगर आप इंडिया के बाहर से इंपोर्ट करोगे, वो भले second hand plant and machinery है, वो न्यू ही माना जाएगा for the purpose of this section. वो सिर्फ इस सेक्शन के लिए है, एडिशनल डेप्रिसिएशन के लिए नहीं है। इस सेक्शन के लिए क्या होगा कि इंडिया के बाहर से अगर कोई imported second hand plant and machinery है उसको अपन नया ही मानेंगे। अब एक और चीज समझना, इसमें एक कंडीशन है कि जो भी तुम्हारा पेट्रोलियम पाइपलाइन वाला बिजनेस है उसमें से कुछ पाइपलाइन का कैपेसिटी ऐसा रहेगा जो आपको दूसरों को भी यूज करने के लिए देना पड़ेगा। जैसे रिलायंस का ये बिजनेस है तो रिलायंस को क्या करना पड़ता है, some portion of the pipeline है वो बाकी को मींस बी पी सी एल या इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन वगैरह है उनको भी यूज करने के लिए देना पड़ेगा। अब एक और चीज समझना, यहां पे मैंने बोला आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर पे हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलेगा, लेकिन क्या ऑल कैपिटल एक्सपेंडिचर पे मिल जाएगा? ना बाबा ना, यहां पे तीन पे नहीं मिलेगा। किस किस पे नहीं मिलेगा? लैंड पे नहीं मिलेगा, गुडविल पे नहीं मिलेगा और फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट पे नहीं मिलेगा। तो लैंड, गुडविल और फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को छोड़ के बाकी कोई भी आप कैपिटल एक्सपेंडिचर करोगे उस पर आपको हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाएगा। लेकिन एक और चीज समझना, in a single day single person को आपने टेन थाउजेंड से ज्यादा का पेमेंट किया तो वो वाले खर्चे का डिडक्शन नहीं मिलेगा अगर आपने कैश में किया। It means it has to be paid by account pay cheque, account pay demand draft, any mode of electronic clearing system through bank account. एक और चीज समझना, जब आप यहां पे डिडक्शन ले लेते हो तो आपको डेप्रिसिएशन है वो नहीं मिलेगा। एक और चीज समझना, यहां पे जो आपके स्पेसिफाइड बिजनेस है, जब capital expenditure P and L के डेबिट में डाल रहे हो हंड्रेड परसेंट, तो ऑब्वियसली इनिशियल ईयर में आपको ह्यूज लॉसेस होगा।
ध्यान रखना, जो स्पेसिफाइड बिजनेस है ये फोर्टीन बिजनेस, इनके अगर कोई भी लॉसेस होते हैं तो that losses can be set off only against the income from specified business. ये स्पेसिफाइड बिजनेस में ये फोर्टीन बिजनेस की कोई इनकम होती है, उस इनकम से ही सेट ऑफ हो सकते हैं और किसी से सेट ऑफ नहीं हो सकते। और अगर मान लो स्पेसिफाइड बिजनेस का लॉस है वो रिमेनिंग रहा, सेट ऑफ नहीं हो पाया, तो उसको आप कैरी फॉरवर्ड करोगे। कैरी फॉरवर्ड कितने ईयर्स तक कर सकते हो आप? अनलिमिटेड ईयर्स तक कर सकते हो। उसको अनलिमिटेड ईयर्स तक कैरी फॉरवर्ड है वो आप कर सकते हो। तो specified business loss can be set off only against specified business income. And अगर कोई भी आपका बिजनेस लॉस सेट ऑफ नहीं होता है स्पेसिफाइड बिजनेस का, तो उसको आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो अनलिमिटेड ईयर्स तक। अब यहां पे एक और एंटिक चीज आती है कि जैसे मान लो आपका कोई होटल है जिसपे आप थर्टी फाइव एडी में डिडक्शन लिया है, टू स्टार और अबो होटल है, उसका लॉस हो गया, तो स्पेसिफाइड बिजनेस से ही सेट ऑफ कर सकते हो। अब मान लो मेरे पास एक दूसरा होटल है जो कि ट्वेंटी ईयर्स पहले चालू किया था, लेकिन वो ट्वेंटी ईयर्स पहले वाला है, उस पर मैं थर्टी फाइव एडी में डिडक्शन नहीं लेता, लेकिन उस होटल का अगर कोई प्रॉफिट हुआ तो क्या ये होटल का लॉस है वो उस होटल के प्रॉफिट से सेट ऑफ कर सकता हूं? आंसर is yes, बिल्कुल आप कर सकते हो, क्योंकि जो वो पुराना वाला होटल है वो थर्टी फाइव एडी के लिए एलिजिबल नहीं है, बट अगर वो टू स्टार और अबो कैटेगरी होटल है तो वो स्पेसिफाइड बिजनेस है, और जब स्पेसिफाइड बिजनेस है तो आप क्या कर सकते हैं, उसके सामने सेट ऑफ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक और चीज समझना, जब आप यहां पे डिडक्शन ले लेते हो ये स्पेसिफाइड बिजनेस पे, तो और कहीं पे इन बिजनेस में आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर का डिडक्शन नहीं मिलेगा, मींस और कहीं पे आपको डिडक्शन है वो आपको नहीं मिलेगा। एक और चीज समझना, यहां पे जितने भी ये बिजनेसेस है ना, वो बिजनेस का आपको ही ऑपरेट करना पड़ेगा, मींस आप खुद बिजनेस को चलाएंगे, बिजनेस को आपको खुद चलाना पड़ेगा, जिसने पैसा लगाया वही बिजनेस को रन करेगा। लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है कि होटल के केस में अगर आपने ऑपरेशन किसी और को ट्रांसफर कर दिए तो भी चलेगा। जैसे मैंने एक फाइव स्टार होटल बनाया, मैं खुद नहीं चला रहा हूं, मैंने ऑपरेशन ताज ग्रुप को या ओबरॉय ग्रुप को ट्रांसफर कर दिए तो भी चलेगा। अब एक और चीज समझना है, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी का मतलब होता है कि ऐसा बिजनेस करते हो जिसमें आप क्या करते हो, रोड बनाते हैं, टोल रोड बनाते हैं, ब्रिज बनाते हैं, रेल सिस्टम बनाते हैं, हाईवे प्रोजेक्ट बनाते हैं, वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट है, water treatment system, irrigation system, sanitation या सेवरेज सिस्टम है, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम है, या फिर आप पोर्ट बनाते हो, एयरपोर्ट बनाते हो, इनलैंड वाटरवेज बनाते हो या नेविगेशन चैनल्स बनाते हो, ये सब बिजनेस है। मतलब कुल मिलाकर अंबानी अदानी है, सब यही काम कर रहे हैं, तो इनके जो बिजनेस है वो न्यू इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी में आ जाएगा करके, ठीक है। एक और चीज समझना, जो ये आपका पेट्रोलियम नेचुरल गैस वाला पाइपलाइन है एंड न्यू इंफ्रास्ट्रक्चर बिजनेस वाला जो पाइपलाइन, न्यू इंफ्रास्ट्रक्चर बिजनेस का जो है, पहली चीज तो ये गवर्नमेंट से अप्रूव्ड होने चाहिए दोनों बिजनेस। एंड गाइस ये सिर्फ इंडियन कंपनी ही कर सकती है, उसके अलावा कोई नहीं कर सकता। इंडियन कंपनी और group of Indian company में consortium of the Indian company है, वही ये बिजनेस कर सकती है और कोई बिजनेस नहीं कर सकता। एक और चीज समझना, अगर स्पेसिफाइड बिजनेस में आपने कोई असेट खरीदा बाबू और वो असेट को क्या किया पता है, आपने बेच दिया, तो अगर आप उस असेट को बेचते हो जिस पे आपने डिडक्शन थर्टी फाइव एडी में ले लिया है, तो जो आपका सेलिंग प्राइस रहेगा ना वो सीधा entire selling price P G B P में टैक्सेबल हो जाएगा। अगर आपने थर्टी फाइव एडी में डिडक्शन लिया और उसके बाद उस असेट को आपने बेच दिया, तो जितने में आप बेचोगे ना वो एंटायर आपका सेल प्राइस है वो पीजीबीपी में टैक्सेबल हो जाएगा। एक और चीज समझना, लेकिन आपने अगर कोई भी असेट है जो स्पेसिफाइड बिजनेस के लिए आपने एक्वायर की अब क्वेश्चन ये आता है कि उसको आपको नॉन स्पेसिफाइड बिजनेस में ट्रांसफर नहीं करना। जैसे मान लो मेरा एक होटल का बिजनेस है और एक क्लासेस का बिजनेस है, दोनों मेरे ही है। मैंने क्या किया, पहले एसी खरीदा वो होटल के बिजनेस में खरीदा, पहले जो एसी खरीदा वो होटल के बिजनेस में खरीदा और उस एसी को मैं लेके आ जाता हूं क्लासेस के बिजनेस में। तो उस एसी को मैं अगर क्लासेस के बिजनेस में ले आता हूं तो क्वेश्चन ये आता है कि क्या मैं क्लासेस के बिजनेस में उसको ला सकता हूं? Answer is no. For eight years तक मैं नहीं ला सकता। अगर लाया तो क्या होगा? तो देखो, अगर आपने कोई भी असेट है जो स्पेसिफाइड बिजनेस के लिए खरीदी तो from the year of acquisition eight years तक आपको एक्सक्लूसिवली स्पेसिफाइड बिजनेस के लिए यूज करना है। अगर आपने उसको नॉन स्पेसिफाइड बिजनेस में ला लिया तो जितना पहले डिडक्शन आपने लिया था वो वापस से रिवर्स होगा। कैसे? जितना आपने पहले डिडक्शन लिया था वो ले लीजिए, दूसरा उसमें से कुछ तो लेस होगा। क्या लेस होगा पता है? क्योंकि स्पेसिफाइड बिजनेस में जब आपने डिडक्शन लिया होगा तो उस पर डेप्रीशिएशन नहीं मिला होगा, तो कम से कम यार डेप्रीशिएशन तो दे दो, चुट्टू सा जो भी रहता है करके छोटू सा। तो आपको जितना डेप्रीशिएशन अलाउेबल होता, अगर आप थर्टी फाइव एडी डिडक्शन नहीं लेते तो कितना डेप्रीशिएशन अलाउ होता वो लेस कर दीजिए, जो भी बचेगा वो आपका P G B P का इनकम होगा। And guys non specified business में जब असेट को लाया तो नॉन स्पेसिफाइड बिजनेस में अब उस असेट को ब्लॉक में ऐड करेंगे, तो ब्लॉक में ऐड करेंगे वो कौन सी वैल्यू पर करेंगे? तो यहां पे लॉ मेकर्स बोलते हैं कि जो उसकी एक्चुअल कॉस्ट थी उस असेट की वो ले लीजिए, माइनस ऐसा समझिए कि उस असेट को अगर आपने स्टार्टिंग से ही जब से एक्वायर किया था तब से अगर उसको नॉन स्पेसिफाइड बिजनेस के लिए ही यूज किया होता तो कितना डेप्रीशिएशन होता वो आप लेस कर दीजिए, जो भी बचेगा वो आपका एक्चुअल कॉस्ट आ जाएगा। तो वापस से बता रहा हूं, देखो मैंने क्या बताया, कोई भी असेट जो स्पेसिफाइड बिजनेस के लिए आप एक्वायर करते हो from the year of acquisition within eight year from the year of acquisition it should not be transfer to the non specified business. If it is transfer to non specified business तो जितना पहले डिडक्शन आपने लिया था वो लो, माइनस डेप्रीशिएशन अलाउेबल, अगर सेक्शन थर्टी फाइव एडी नहीं होती तो कितना होता वो लेस कर दो, वो P G B P का इनकम बन जाएगा। एंड गाइज यहां नॉन स्पेसिफाइड बिजनेस में उसको ब्लॉक में ऐड करेंगे, एक्चुअल कॉस्ट क्या लेंगे, जो उसका ओरिजिनल एक्चुअल कॉस्ट था माइनस, ये मानो कि अगर उसको नॉन स्पेसिफाइड बिजनेस के लिए ही असेट को पहले से यूज किया होता तो कितना डेप्रीशिएशन अलाउ हो जाता, वो लेस कर दीजिए, जो भी बचेगा वो आपके ब्लॉक में ऐड कर दीजिए, वो आपकी एक्चुअल कॉस्ट आ जाएगी। You got my point और not? Yes. So this is the section thirty five A D. Next section पे चलते हैं थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स क्या बोलती है? सर्टेन खर्चों का डिडक्शन आपको थर्टी सिक्स में मिल जाएगा। तो कुछ ऐसे खर्चे जिसका डिडक्शन आपको थर्टी सिक्स में मिलता है, बहुत सिंपल सिंपल है। यहां पे बहुत सारे क्लॉजेज है, thirty six one one, thirty six one two, one B and all. एक बात बताऊं आपको, सिर्फ थर्टी सिक्स वन याद रखना है। थर्टी सिक्स सेक्शन है, सब सेक्शन वन। सबसे पहला, अगर मान लो स्टॉक इन ट्रेड का इंश्योरेंस करवाया तो उसका प्रीमियम अलाउ होगा या नहीं? तो जो एम्प्लॉयर है, एम्प्लॉयर ने क्या किया, स्टॉक इन ट्रेड है उसका इंश्योरेंस करवाया तो क्या उसका प्रीमियम अलाउ होगा? Answer is yes, premium allow हो जाएगा। क्या दिक्कत है? स्टॉक का इंश्योरेंस करवाए, जैसे ज्वेलर्स होते हैं वो क्या करते हैं, ज्वेलरी का इंश्योरेंस करवाते हैं तो इंश्योरेंस प्रीमियम है वो अलाउ हो जाएगा।
दूसरी चीज कि सर, दूसरा पॉइंट ये बोलता है कि एम्प्लॉय के लिए जो हेल्थ इंश्योरेंस करवाता है एम्प्लॉयर, तो एम्प्लॉयर बहुत बार क्या करता है, एम्प्लॉय के लिए हेल्थ इंश्योरेंस का पैसा पे करता है। तो हेल्थ इंश्योरेंस का प्रीमियम अगर पे किया तो क्या वो अलाउ होता है? आंसर is yes, बिल्कुल हेल्थ इंश्योरेंस का प्रीमियम पे किया तो वो भी अलाउ हो जाता है एम्प्लॉय के लिए। लेकिन एक चीज समझना, वो premium should be paid by any mode other than cash. Cash में पे नहीं करना, अगर कैश में पे किया तो अलाउ नहीं होता, अदर देन कैश पे किया है तो वो अलाउ हो जाएगा। अब एक पॉइंट आता है section thirty six sub section one clause number two, bonus and commission to employee. कि एम्प्लॉय को अगर बोनस एंड कमीशन दिया जाता है तो क्या वो अलाउ है या नहीं, पी एंड एल के डेबिट में जाएगा या नहीं? आंसर is yes, बिल्कुल चला जाएगा। तो बोनस एंड कमीशन अगर एम्प्लॉय को देते हैं तो वो अलाउ हो जाएगा, पी एंड एल के डेबिट में चला जाएगा। लेकिन उसमें एक कंडीशन है कि भैया यहां पे एक सेक्शन टांग अड़ाती है, पता है फोर्टी थ्री बी। फोर्टी थ्री बी अभी मैं थोड़ी देर में आपको समझा दूंगा। फोर्टी थ्री बी ये बोलती है कि एम्प्लॉय का जो भी कमीशन एंड बोनस रहेगा it has to be paid up to the due date of return filing. Return filing की ड्यू डेट तक पे किया तो अलाउ हो जाएगा, अगर रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट तक पे नहीं किया तो अलाउ नहीं होता है। एक और चीज समझना, बोनस एक्ट में बोला हुआ है कि हर साल एक सैलरी बोनस देनी चाहिए, मींस एक महीने की सैलरी होती है वो बोनस देनी चाहिए। अगर एक महीने से ज्यादा की सैलरी बोनस दी तो क्या वो भी अलाउ हो जाएगी? आंसर is yes, वो भी अलाउ हो जाएगा करिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट आता है इंटरेस्ट ऑन लोन। अगर लोन लिया तो क्या लोन का इंटरेस्ट अलाउ है या नहीं? जैसे लोन अगर आपने पर्सनल पर्पस के लिए लिया, मजे करने के लिए, शादी करने के लिए, खाना खाने के लिए, घर लेने के लिए, पर्सनल पर्पस के लिए अगर आप कोई लोन लेते हो तो ऑब्वियसली उसका इंटरेस्ट अलाउ नहीं होता। लेकिन अगर आप बिजनेस पर्पस के लिए लोन लेते हो तो इंटरेस्ट अलाउ हो जाएगा। लेकिन इसमें एक चीज ध्यान रखना, अगर लोन जो लिया है वो शेड्यूल बैंक से लिया है, P F I P F I public financial institution से लिया है, स्टेट फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन से लिया है, स्टेट इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेशन से लिया है या एन बी एफ सी से लिया है तो इंटरेस्ट अलाउ होता है। लेकिन उसमें एक सेक्शन फोर्टी थ्री बी टांग अड़ाएगी और फोर्टी थ्री बी क्या बोलती है, ये इंटरेस्ट एक्चुअली पे किया up to the due date of return filing तो अलाउ हो जाएगा, और अगर रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट तक पे नहीं किया तो फिर वो इंटरेस्ट अलाउ नहीं होगा। अब एक और चीज समझना, अगर लोन किसी और से लिया है लेकिन आपने बिजनेस पर्पस के लिए लिया है तो इंटरेस्ट अलाउ हो जाता है, भले आप पे करो या नहीं करो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट आता है जीरो कूपन बॉन्ड्स। अब एक बात समझना, वो आपके डिस्काउंट पे होते और रिडीम्ड होते हैं, वो पार पे होते हैं, इस पे कोई भी इंटरेस्ट वगैरह नहीं मिलता। जैसे एटी रुपीस में कोई बॉन्ड इशू हुआ और हंड्रेड रुपीस में रिडीम्ड हो रहा है, that is called zero coupon bonds. Zero coupon bonds में जो ट्वेंटी रुपीस का जो गैप होता है उसको अपन बोलते हैं डिस्काउंट। क्या बोलते हैं? डिस्काउंट। अब क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि डिस्काउंट अलाउ हो जाएगा या नहीं। तो जो भी कंपनी ने जीरो कूपन बॉन्ड्स इशू किए हैं तो वहां उसका जो डिस्काउंट होता है वो डिस्काउंट अलाउ होता है। डिस्काउंट को अमोर्टाइज करना पड़ता है over the life of the bond. तो बॉन्ड का जितना भी लाइफ है उसमें अमोर्टाइज करना पड़ेगा। यहां पे एक चीज ध्यान रखना कि बॉन्ड्स का जब आप लाइफ निकालते हो तो आप बॉन्ड्स की जो लाइफ है उसको कैलेंडर मंथ में निकाल दो। लेकिन कैलेंडर मंथ कैलकुलेट करते टाइम ध्यान रखना, किसी भी मंथ में अगर फिफ्टीन डेज या उससे ज्यादा है तो उसको पूरा मंथ कंसिडर करना है, और अगर फिफ्टीन डेज से कम है तो उसको आपको छोड़ देना है, और जितने कैलेंडर मंथ आएंगे, जितना टोटल डिस्काउंट है वो उतने कैलेंडर मंथ में आप अमोर्टाइज कर दीजिए। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है that is employer contribution for the benefit of the employee. आपको पता रहेगा एम्प्लॉयर बहुत बार क्या करता है, एम्प्लॉय के लिए प्रोविडेंट फंड में पैसा डालता है, एम्प्लॉय के लिए ग्रेचुइटी फंड में डालता है। तो क्वेश्चन ये आता है कि जब एम्प्लॉयर, मेरे वर्ड्स पे ध्यान देना, एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के लिए अगर कंट्रीब्यूट कर रहा है तो क्या एम्प्लॉयर को उसका डिडक्शन मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो ध्यान रखना, एम्प्लॉयर ने अगर कंट्रीब्यूशन किया स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में या फिर रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में, कितना अच्छा नाम है, statutory provident fund, recognised provident fund या अप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड में या अप्रूव्ड ग्रेचुइटी फंड में या किसी भी फंड में as per the law, as per the law किसी भी फंड में एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूशन किया तो बेटा एम्प्लॉयर को उसका डिडक्शन मिल जाएगा, अलाउ है। लेकिन एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूशन किया अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में, अनअप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड में, अनअप्रूव्ड ग्रेचुइटी फंड में या किसी अदर फंड में जो कि लॉ के हिसाब से नहीं है, तो वो आपका not allowed, this is not allowed. तो देखिए एम्प्लॉयर अगर कंट्रीब्यूशन करता है, कहां पे कंट्रीब्यूशन करता है? एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन करता है या तो approved superannuation approved approved superannuation fund, approved gratuity fund, statutory provident fund, recognised provident fund या किसी भी फंड में जो एज पर लॉ, तो अलाउ हो जाएगा। लेकिन अगर अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड है, अनअप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड है, अनअप्रूव्ड ग्रेचुइटी फंड है या एनी अदर फंड है तो अलाउ नहीं होगा। एक चीज समझना, यहां पे अलाउ होता है और यहां पे लेकिन एक सेक्शन टांग अड़ाती है तैंतालीस बी। तैंतालीस बी ये बोलती है कि रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले ये एक्चुअल में कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉयर को करना पड़ेगा तो ही अलाउ होगा, अदरवाइज अलाउ नहीं होगा। नेक्स्ट सेक्शन ये बोलती है कि एम्प्लॉयर बहुत बार क्या करता है, एम्प्लॉय के लिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशन स्कीम है या जिसको अपन न्यू पेंशन स्कीम भी बोलते हैं, नेशनल पेंशन स्कीम भी बोलते हैं, जो सेक्शन अस्सी सी सी डी में दे रखा है, उसमें अगर कंट्रीब्यूशन करता है तो क्या एम्प्लॉयर को डिडक्शन मिलेगा? आंसर is मिलेगा। लेकिन गाइस यहां पे लिमिट है कि एम्प्लॉयर जितना कंट्रीब्यूशन करेगा वो कंट्रीब्यूशन और टेन परसेंट ऑफ सैलरी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। सैलरी का मतलब होता है एम्प्लॉय का basic salary plus D A in terms वाला जो डी ए है वो आप ले लीजिए, which ever is lower है उतने का डिडक्शन एम्प्लॉयर को मिल जाएगा। यहां पे भी जो सेक्शन है वो तैंतालीस बी टांग अड़ाएगी और तैंतालीस बी ये बोलती है रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले इसका एक्चुअल में पेमेंट करना पड़ेगा तभी एम्प्लॉयर को डिडक्शन मिलेगा, अदरवाइज एम्प्लॉयर को डिडक्शन नहीं मिलेगा। अब एक चीज समझना, बहुत बार क्या होता है, एम्प्लॉयर क्या करता है, एम्प्लॉय का कुछ पैसा काट के अपने पास रखता है। जैसे एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय का काटा, क्या काटा? एम्प्लॉय का पी एफ काटा, ई एस आई का पैसा काटा, ऐसे फंड का पैसा काटता है। तो एम्प्लॉयर ने क्या किया, एम्प्लॉय का जो पी एफ का वगैरह पैसा काटा है ना, वो पैसा उस फंड की ड्यू डेट तक एम्प्लॉयर को जमा कराना पड़ेगा। और पी एफ का ड्यू डेट क्या होता है पता है? अगले महीने की, आपकी अगले महीने की पंद्रह तारीख। जैसे जो दिसंबर मंथ का कंट्रीब्यूशन है वो आपको क्या करना पड़ेगा, फिफ्टींथ ऑफ जनवरी तक डिपॉजिट कराना पड़ेगा। जो आपका मार्च मंथ का कंट्रीब्यूशन है वो फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल तक जमा कराना पड़ेगा। तो एम्प्लॉयर ने क्या किया, एम्प्लॉय का पैसा काटा टुवर्ड्स the provident fund या ई एस आई वगैरह, वो एम्प्लॉयर को क्या करना पड़ेगा, वो पैसे को उस फंड में जमा कराना पड़ेगा। कब तक पता है? Up to the due date of that fund, वो फंड की ड्यू डेट तक जमा कराना पड़ेगा। अगर उसने वो फंड की ड्यू डेट तक जमा नहीं कराया तो वो एम्प्लॉयर की इनकम बन जाएगी, वो एम्प्लॉयर की इनकम बन जाएगी। एक और चीज बता रहा हूं, देखो एम्प्लॉयर का खुद का कॉन्ट्रीब्यूशन था ना, वहां पे फोर्टी थ्री बी टांग अड़ाती थी, means up to the due date of return filing था। बट यहां पे guys up to the due date of fund है, वो फंड की ड्यू डेट तक जमा कराना पड़ेगा, अदरवाइज वो एम्प्लॉयर की क्या बन जाएगी, इनकम बन जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि अगर आपके बिजनेस में कोई भी एनिमल्स यूज होते हैं लेकिन वो एनिमल्स स्टॉक इन ट्रेड नहीं है, तो उस पर्टिकुलर केस में उसका डिडक्शन कैसे मिलेगा? आपने बैलेंस शीट में उसको लाइव स्टॉक बताया होगा। लॉ मेकर्स बोलते हैं उस एनिमल्स की जिस ईयर में डेथ हो जाती है या जिस ईयर में वो परमानेंट यूजलेस हो जाता है उस ईयर में आप उसका डिडक्शन ले सकते हो। डिडक्शन आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। कौन से ईयर में? जिस ईयर में उसकी डेथ हो जाती है या परमानेंट यूजलेस हो जाता है। तो आपका जितना एनिमल का कॉस्ट था माइनस अगर उससे कोई स्क्रैप वैल्यू आई है तो वो लेस कर दो, जो बचेगा वो आप डिडक्शन पी एंड एल के डेबिट में ले सकते हो। अब नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है बेड डेट्स। बेड डेट्स का क्या होगा? तो देखिए बेड डेट्स में दो पार्ट। सबसे पहले प्रोविजन फॉर बेड डेट्स अगर आपने बनाया तो प्रोविजन फॉर बेड डेट्स है वो अलाउ नहीं होता। प्रोविजन फॉर बेड डेट्स अगर आपने बनाया तो प्रोविजन फॉर बेड डेट्स है वो अलाउ नहीं होता, एक्चुअल बेड डेट्स है वो अलाउ हो जाएगा। एक्चुअल बेड डेट्स में भी ध्यान रखना, बेड डेट्स अगर आपका सेल्स से रिलेटेड है तो आप उसको डिडक्शन ले सकते हैं, वो अलाउ हो जाएगा। लेकिन बेड डेट्स अगर लोन से रिलेटेड है तो आपको अलाउ नहीं होगा। लेकिन अगर आपका मनी लेंडिंग का बिजनेस है तो लोन से रिलेटेड बेड डेट्स है वो भी अलाउ हो जाएगा। तो देखिए मैंने क्या बोला, provision for bad debts not allowed, banks को अलाउड होता है, किसको होता है वो अपन देखेंगे। दूसरी चीज, अगर आपका एक्चुअल बेड डेट्स है तो वो अलाउ हो जाएगा, actual bad debts related to sale है तो आपको अलाउ होगा, लोन से रिलेटेड है वो अलाउ नहीं होगा। एंड गाइस लोन से रिलेटेड बेड डेट्स अलाउ हो जाएगा। अगर आप मनी लेंडिंग का बिजनेस है तो लोन से रिलेटेड बेड डेट्स है वो भी अलाउ हो जाएगा। एक चीज समझना, बेड डेट्स क्लेम करने के लिए क्या आपको प्रूव करना पड़ेगा कि आपका डेट बैड हो गया? Answer is no, there is no need to prove. लेकिन बेड डेट्स क्लेम करने के लिए दो कंडीशन सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी। पहली कंडीशन तो यह है कि भैया वो जो डेटर है वो कभी ना कभी आपकी इनकम में कंसिडर हुआ हो। इसके लिए मैं बोल रहा हूं कि सेल से रिलेटेड बेड डेट्स है उसी का डिडक्शन आप ले सकते हो। और दूसरी कंडीशन यह है कि वो जो बेड डेट्स है ना उसको आपको अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में राइट ऑफ करना पड़ेगा। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती है तो आप बेड डेट्स क्लेम कर सकते हो, अदरवाइज आप बेड डेट्स क्लेम नहीं कर सकते। अब एक बात समझना, बहुत बार क्या होता है कि आई सी डी एस में क्या होता है, आई सी डी एस है जब आप रिटर्न फाइल करते हो वो तो आई सी डी एस के हिसाब से फाइल करते हो, लेकिन आप जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाते हो वो आप ए एस इंड ए एस के हिसाब से बनाते हो, अकाउंट्स के हिसाब से। अब बहुत बार क्या होता है, ऐसा होता है कि कुछ इनकम ऐसी होती है जो आई सी डी एस के हिसाब से आपने अपने रिटर्न में ले ली, लेकिन as per the accounting standard, as per the Ind A S उसको आपने अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में नहीं ली, और मान लो उस इनकम का बेड डेट्स हो गया तो तो उस इनकम का बेड डेट्स हो गया तो राइट ऑफ कैसे करेंगे? राइट ऑफ तो कर ही नहीं सकते क्योंकि आपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में अकाउंट्स में तो उस इनकम को दर्शाया ही नहीं है, अकाउंट्स में तो उस इनकम को आपने इंक्लूड ही नहीं किया, तो उसको राइट ऑफ करने का सवाल ही नहीं होता। तो यहां पे इन्होंने बोला कि अगर ऐसा हुआ कि बहुत बार आई सी डी एस के हिसाब से आपने इनकम को इनकम में इंक्लूड कर दिया, लेकिन आपने अगर बुक्स ऑफ अकाउंट्स के हिसाब से उस इनकम को इनकम में इंक्लूड नहीं किया है एंड उसका बेड डेट्स हो जाता है, तो आप बेड डेट्स ले सकते हो without writing off that income, means without writing off that debt है वो आप इनकम वो उसको क्या बोलते हैं, बेड डेट्स क्लेम कर सकते हो। आगे जाके अगर बेड डेट्स का रिकवरी हुआ तो क्या होगा? तो गाइस एक चीज ध्यान रखना, अगर बेड डेट्स आपने क्लेम किया है तो बेड डेट्स का रिकवरी है वो टैक्सेबल होगा उस ईयर में जिस ईयर में आपको बेड डेट्स रिकवर हो रहा है। जिस ईयर में आपको वो बेड डेट्स रिकवर हो रहा है उस ईयर में टैक्सेबल होगा, भले आपका वो बिजनेस एंड प्रोफेशन है या नहीं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। And this will be taxable under the head P G B P only under section forty one four करके। अब एक और चीज समझना।
नेक्स्ट पॉइंट आता है फैमिली प्लानिंग पे एक्सपेंडिचर, फैमिली प्लानिंग एक्सपेंडिचर। अब एक बात समझना, बहुत बार क्या होता है कि कंपनियां क्या करती है, अपने एम्प्लॉय की फैमिली प्लानिंग पे खर्चा करती है। तो कंपनीज ने क्या किया, ये डिडक्शन सिर्फ कंपनीज को मिलेगा पहली चीज, और उन्होंने अगर अपने एम्प्लॉय की फैमिली प्लानिंग के लिए खर्चा किया तो लॉ मेकर्स बोलते हैं कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हंड्रेड परसेंट allow है, सीधा पी एंड एल के डेबिट में डाल दो, लेकिन अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर है तो उसका फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट में डिडक्शन मिल जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है, मैंने आपको पता है कैपिटल गेन हेड में क्या बताया था कि आपको S T T C T T allow नहीं होता। जो भी एस टी टी होता है, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स है, वो कैपिटल गेन हेड में तो अलाउ नहीं होता, लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि क्या वो बिजनेस हेड में अलाउ होगा या नहीं। तो अगर आप शेयर ट्रेडिंग के बिजनेस में है या फिर आप जो कमोडिटी ट्रेडिंग के बिजनेस में है और ट्रेडिंग के बिजनेस में आपका जो एस टी टी पे होता है, सी टी टी पे होता है, वो पी एंड एल के डेबिट में डाल सकते हैं। बिल्कुल यस, आप डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर आपका कोई भी एस टी टी है या सी टी टी है और आप शेयर और कमोडिटी ट्रेडिंग बिजनेस में है, आपका स्टॉक इन ट्रेड है कमोडिटी और शेयर, तो एस टी टी सी टी टी आप पी एंड एल के डेबिट में डाल सकते हैं due to section thirty six one. अब एक और सेक्शन आती है थर्टी सेवन। हमने चालू किया था पढ़ना, बेटा कहां से पढ़ना चालू किया था? हमने पढ़ना चालू किया था आपके कौन सी सेक्शन से पढ़ना चालू किया था? थर्टी से लेके हम खर्चे पढ़ रहे हैं। हमने सेक्शन थर्टी पढ़ा, थर्टी वन पढ़ा, थर्टी टू डेप्रीशिएशन पढ़ा, थर्टी फाइव साइंटिफिक रिसर्च पढ़ा, थर्टी फाइव डी पढ़ा, थर्टी फाइव डी डी ए पढ़ा, थर्टी सिक्स में ऐसे बहुत सारे खर्चे पढ़े, लेकिन अभी भी सर बहुत सारे खर्चों के बारे में तो हमने डिस्कशन किया ही नहीं है। तो क्वेश्चन ये आता है कि सर अदर खर्चे जैसे प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी का खर्चा, एडवर्टीजमेंट का खर्चा, वो सब खर्चे अलाउ होते हैं या नहीं? राइट आंसर is वो खर्चे सेक्शन थर्टी सेवन में अलाउ होते हैं। तो सेक्शन थर्टी सेवन क्या बोलती है कि कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो सेक्शन थर्टी सिक्स से थर्टी से लेकर थर्टी सिक्स में कवर नहीं हुए, वो थर्टी सेवन में अलाउ हो जाएंगे अगर आपको तीन कंडीशन सेटिस्फाइड करनी पड़ेगी। सर कौन कौन सी तीन कंडीशन? सबसे पहली कंडीशन यह है कि वो खर्चा आपका होली एंड एक्सक्लूसिवली आपके बिजनेस या प्रोफेशन पर्पस के लिए होना चाहिए। Means that expenditure should be wholly and exclusively for your business and profession purpose. Means wholly and exclusively आपके business and profession purpose के लिए वो expenditure होना चाहिए। दूसरी कंडीशन, वो एक्सपेंडिचर रेवेन्यू नेचर का होना चाहिए। और तीसरी कंडीशन, वो खर्चा लीगल होना चाहिए। अगर कोई भी तुम्हारे इलीगल खर्चा है, जैसे हफ्ता है, ब्राइब है, सीक्रेट कमीशन है, वो सब अलाउ नहीं होते, वो तुम्हारे इलीगल खर्चे हैं। अब आप मुझे बोलोगे सर इलीगल एक्सपेंडिचर बोलते किसको है? तो इलीगल खर्चे का मतलब अगर मान लो आप किसी ऐसे पर्पस के लिए खर्चा करते हैं जो कि ऑफेंस है या प्रोहिबिटेड इन the law, या तो आप किसी ऐसे पर्पस के लिए खर्चा करते हैं जो कि प्रोहिबिटेड है या ऑफेंस है as per the law of the India या फिर law of the foreign country. Foreign country के लॉ के हिसाब से या इंडिया के लॉ के हिसाब से अगर कोई भी ऐसा पर्पस है जो प्रोहिबिटेड है, उस पर्पस के लिए अगर आप कोई खर्चा करते हैं तो वो तुम्हारा इलीगल है। या फिर आप किसी को कोई भी बेनिफिट या परक्यूजिट देते हैं, मींस किसी पर्सन को कोई बेनिफिट या परक्यूजिट देते हैं और आगे वाला पर्सन वो बेनिफिट या परक्यूजिट ले रहा है, वो इलीगल काम कर रहा है।
आगे वाले को वो लेना अलाउ नहीं है, तो आप जो दे रहे हो ना वो भी आपका डिसअलाउड हो जाएगा, इलीगल हो जाएगा। एग्जाम्पल के लिए आपको पता रहेगा बहुत सारी फार्मास्यूटिकल दवाई बनाने वाली कंपनियां हैं, तुम्हारी डोलो सिक्स फिफ्टी वगैरह, तो वो लोग क्या करते हैं, डॉक्टर को फ्री में सैंपल देते हैं, डॉक्टर को बहुत सारे ट्रिप वगैरह देते हैं, डॉक्टर को फ्री सैंपल देते हैं। जो लेबोरेटरी वाले होते हैं वो लेबोरेटरी वाले डॉक्टर को रेफरल कमीशन देते हैं। एक बात बताऊं, ये डॉक्टर ले नहीं सकता। डॉक्टर के ऊपर जो लॉ होता है ना, वो लॉ ये बोलता है कि डॉक्टर ऐसे सब एक्सेप्ट नहीं कर सकता, रिसीव नहीं कर सकता। तो डॉक्टर अगर रिसीव कर रहा है वो उसके लिए इलीगल है, तो आप जो खर्चा कर रहे हो वो भी आपके लिए इलीगल एक्सपेंडिचर है, आप जो खर्चा कर रहे हो वो आपके लिए इलीगल एक्सपेंडिचर है। उसके बाद में एक और चीज समझना, अगर आपने कोई ऑफेंस किया था और उस ऑफेंसिंग ऑफेंस का कंपाउंडिंग कर रहे हो और कंपाउंडिंग के लिए कोई पैसा पे करते हो तो वो भी तुम्हारा इलीगल है। एग्जाम्पल के लिए मान लो आपको एक बिल्डिंग बनाना के लिए गवर्नमेंट ने परमिशन दिया था, टेन फ्लोर का बिल्डिंग बना सकते हो, लेकिन आपने क्या किया, टेन फ्लोर की जगह आपने फिफ्टीन फ्लोर का बिल्डिंग बना दिया। तो जब आपने टेन फ्लोर की जगह फिफ्टीन फ्लोर का बिल्डिंग बना दिया तो यहां पे आपने गलत किया। अब बहुत बार क्या होता है, वो बिल्डिंग को गिरा दी जाती है, लेकिन बहुत बार क्या किया जाता है, उस ऑफेंस को कंपाउंड किया जाता है, बोला चलेगा कोई दिक्कत नहीं। तो उसके लिए गवर्नमेंट कोई चार्ज करती है, अथॉरिटी कुछ पैसा लेती है, that is called compounding fees for violating of the bylaws of the government. तो उसके लिए जो पैसा आप देते हो वो भी तुम्हारा इलीगल एक्सपेंडिचर है। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर अगर corporate social responsibility expenditure C S R का खर्चा है, क्या वो अलाउ है या डिसअलाउड? देखो कंपनीज एक्ट तो बोला है सी एस आर करना पड़ेगा, लेकिन इनकम टैक्स ये बोलता है कि अगर आप सी एस आर का खर्चा करते हो तो वो आपका डिसअलाउड हो जाएगा, क्योंकि C S R expenditure is not for the purpose of business and profession, तो ये खर्चा आपका डिसअलाउड हो जाएगा। अब क्वेश्चन ही आता है सर एडवर्टाइजमेंट का खर्चा अलाउ है या नहीं? आंसर is yes, advertisement का खर्चा अलाउ है। लेकिन एक चीज समझना, अगर आप एडवर्टाइजमेंट करते हो किसी पॉलिटिकल पार्टी के न्यूज़पेपर में, पॉलिटिकल पार्टी के ब्रोशर में, पॉलिटिकल पार्टी के पैम्पलेट में, पॉलिटिकल पार्टी के सोवेनियर में, तो उस पर्टिकुलर केस में वो तुम्हारा एडवर्टाइजमेंट का खर्चा अलाउ नहीं है। तो पॉलिटिकल पार्टी के न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट किया तो डिसअलाउड हो जाएगा खर्चा, और अगर बाकी नॉर्मल टाइम्स ऑफ इंडिया में वगैरह एडवर्टाइजमेंट किया तो वो खर्चा अलाउ हो जाएगा। उसके बाद में आप अपने एम्प्लॉय को गिफ्ट देते हो, अलाउ है, कोई दिक्कत नहीं। अगर जो कस्टमरी एक्सपेंसेस होते हैं, दिवाली पूजा के खर्चे, न्यू ऑफिस इनॉग्रेशन के खर्चे वगैरह, वो अलाउ है। जो सीए रहते हैं, सीए के वहां पे जो सेमिनार वगैरह अटेंड करने के लिए जाते हैं, उसका जो सीपी सेमिनार का जो फीस होता है वो भी अलाउ है। डिविडेंड अलाउ नहीं है, क्योंकि डिविडेंड एक्सपेंडिचर नहीं होता, dividend is appropriation of the profit, तो ये तुम्हारा खर्चा नहीं है, तो डिविडेंड not allowed. अब क्वेश्चन ये आता है कि सर एक बात बताओ, इनकम टैक्स में हम अगर कोई टैक्सेस भरते हैं, टैक्सेस में डायरेक्ट टैक्स होते हैं, इनडायरेक्ट टैक्सेस होते हैं, तो क्या टैक्सेस अलाउ है या नहीं? क्या टैक्सेस हम पी एंड एल के डेबिट में डाल सकते हैं या नहीं? तो मैं आपको बताऊं, देखो इनकम टैक्स में इनकम टैक्स अलाउ नहीं है, तो डायरेक्ट टैक्स में एक चीज ध्यान रखना, इनकम टैक्स में income tax not allowed. Income tax का अगर इंटरेस्ट हुआ तो इंटरेस्ट भी not allowed, और अगर इनकम टैक्स की कोई पेनल्टी है तो पेनल्टी भी not allowed. तो देखो पी एंड एल के डेबिट में अगर इनकम टैक्स दे रखा है डिसअलाउड करो, इनकम टैक्स का इंटरेस्ट है डिसअलाउड करो, इनकम टैक्स की कोई पेनल्टी है उसको भी आप डिसअलाउड करो। लेकिन सर इनडायरेक्ट टैक्सेस अलाउ है या नहीं? राइट आंसर is, देखो जी एस टी वगैरह पी एंड एल के डेबिट में डाला है तो जी एस टी अलाउ है, कस्टम अलाउ है, इनडायरेक्ट टैक्सेस अलाउ है। इनडायरेक्ट टैक्सेस का इंटरेस्ट होता है वो भी अलाउ है, लेकिन बेटा पेनल्टी है वो पेनल्टी अलाउ नहीं होती। लेकिन एक बात बताओ, मैंने आपको बोला कि इनडायरेक्ट टैक्सेस है वो अलाउ है, इनडायरेक्ट टैक्सेस का इंटरेस्ट भी अलाउ है, लेकिन यहां पे एक सेक्शन तैंतालीस बी टांग अड़ाती है। एंड तैंतालीस बी क्या बोलती है कि रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले, जो रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट है वो रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले, रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले, रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले अगर आपने वो टैक्सेस का पेमेंट कर दिया तो ही वो अलाउ होगा, अदरवाइज अलाउ नहीं होगा। मिस तैंतालीस बी यहां पे टांग अड़ाती है इनडायरेक्ट टैक्सेस के केस में, बट डायरेक्ट टैक्सेस तो अलाउ होता ही नहीं है। एक और चीज समझना, पेनल्टी अलाउ नहीं है, लेकिन पेनल्टी दो तरह की होती है, एक तो होती है penalty for breach of law और एक होती है penalty for breach of contract. ध्यान रखना, penalty for breach of law है तो अलाउ नहीं होता, लेकिन penalty for breach of contract है तो अलाउ हो जाएगा। Answer is yes. So penalty for breach of contract है वो अलाउ है, but penalty for breach of law है वो आपका अलाउ नहीं होता। अब एक और चीज समझना, अगर आप कोई फ्रीबीज वगैरह जो देते हैं, डॉक्टर जो है, डॉक्टर को फार्मास्यूटिकल कंपनीज फ्रीबीज देती है, वो इलीगल खर्चा है, अलाउ नहीं होता। एक और चीज समझना, इनकम टैक्स अलाउ नहीं है, बट इनकम टैक्स पे करने के लिए आपने लोन लिया तो क्या उसका इंटरेस्ट अलाउ हो जाएगा? आंसर is no, वो भी अलाउ नहीं है। और कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी का प्रीमियम है वो अलाउ है, भले पार्टनरशिप फर्म ने पार्टनर के लिए कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी ली और उसका जो प्रीमियम है वो आपको अलाउ हो जाएगा। अब एक सेक्शन आती है सेक्शन चालीस, और सेक्शन चालीस बोलती है कि कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो स्पेसिफिकली आपको डिसअलाउड है। Means there are certain expenditure वो स्पेसिफिकली डिसअलाउड है, वो खर्चा सीधा डिसअलाउड है। सर कौन कौन से खर्चे है वो सीधे डिसअलाउड है? सबसे पहला एक चीज ध्यान रखना, section forty clause number A sub clause number one ये बोलता है कि अगर आप किसी नॉन रेजिडेंट को या फॉरेन कंपनी को कोई पेमेंट करते हो या उसका अकाउंट क्रेडिट करते हो एंड गाइस उसका आपने टी डी एस नहीं काटा, उसमें टी डी एस काटना था बट आपने अगर उसका टी डी एस नहीं काटा या फिर टी डी एस काटा बट गवर्नमेंट को जमा नहीं कराया up to the due date of return filing, return filing की ड्यू डेट तक वो टी डी एस जमा नहीं कराया तो आपका हंड्रेड परसेंट खर्चा इस साल में डिसअलाउड हो जाएगा। फिर जिस ईयर में वो टी डी एस जमा कराओगे उस ईयर में वो खर्चा अलाउ हो जाएगा। तो देखिए आपका कोई खर्चा हुआ, आप जो पेमेंट कर रहे हो वो किसी नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी को कर रहे हो, आपने टी डी एस नहीं काटा या फिर आपने टी डी एस काटा बट गवर्नमेंट को जमा नहीं कराया up to the due date of return filing, तो आपका हंड्रेड परसेंट खर्चा है वो आपका डिसअलाउड हो जाएगा। एक और चीज समझना, यहां पे एक सेक्शन होती है that is section forty clause A sub clause one A, वो क्या बोलती है, अगर आप किसी रेजिडेंट को पेमेंट कर रहे हो अगर आप किसी रेजिडेंट को पेमेंट कर रहे हो और आपने उसका टीडीएस नहीं काटा या टीडीएस काटा बट गवर्नमेंट को जमा नहीं कराया, तो आपका thirty percent of expenditure disallowed होगा। तो देखो, नॉन रेजिडेंट को पेमेंट कर रहे हो, टीडीएस नहीं काटा या काटा बट गवर्नमेंट को जमा नहीं कराया up to the due date of return filing, तो नॉन रेजिडेंट के केस में तो हंड्रेड परसेंट डिसअलाउड होता था और रेजिडेंट के केस में आपका थर्टी परसेंट है वो डिसअलाउड हो जाएगा। अब एक चीज समझना, टीडीएस अगर आप सबसीक्वेंट ईयर में काटते हो या फिर करंट ईयर में काटा बट आपने रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट के बाद में जमा कराया, तो बेटा जिस ईयर में वो टीडीएस जमा कराओगे उस ईयर में आपको वो खर्चा है वो अलाउ हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, मान लो आपने पेमेंट किया किसी नॉन रेजिडेंट या फिर रेजिडेंट को, बट आपने उसका टीडीएस नहीं काटा, लेकिन वो जो बंदा है जिसको आपने पेमेंट किया, वो जो बंदा है वो बड़ा ऑनेस्ट है। उसने क्या किया, आपने जो पेमेंट किया था वो उसने अपनी इनकम में जोड़ दिया। मींस आपने जो पेमेंट किया था वो आगे वाले ने अपनी इनकम में जोड़ दिया, आगे वाले ने उस पर जो टैक्स आता था वो भर दिया और उसने अपना रिटर्न भी फाइल कर दिया। और आप एक सीए का सर्टिफिकेट लाके दे देते हो, तो गाइस जिस ईयर में वो पर्सन ने अपना रिटर्न फाइल किया ना, उस ईयर में ये माना जाएगा कि आपने टीडीएस काट के गवर्नमेंट को जमा कराया है, तो उस ईयर में वो अलाउ हो जाएगा आपको खर्चा। तो देखो मैंने क्या बोला, समझने की कोशिश करना। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल मैंने क्या किया, मैंने पेमेंट किया हमारे शुभम केशवानी सर को। केशवानी सर ऑडिट पढ़ाते हैं, मैंने पेमेंट किया शुभम केशवानी सर को और मैंने उनका टीडीएस काटा ही नहीं। लेकिन केशवानी सर ऑनेस्ट है, उन्होंने क्या किया, वो इनकम को अपनी इनकम में कंसीडर कर दिया, उस पर टैक्स आता था वो भर दिया, उन्होंने अपना रिटर्न फाइल कर दिया और हम एक सीए का सर्टिफिकेट ला लेते हैं। तो बेटा जिस डेट को शुभम केशवानी सर ने अपना रिटर्न फाइल किया उस दिन ये माना जाएगा हमने टीडीएस काटा है एंड गवर्नमेंट को जमा कराया, अकॉर्डिंगली हमको खर्चा अलाउ हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है, करंट ईयर में तो डिसअलाउड होगा, बट जिस ईयर में केशवानी सर अपना रिटर्न फाइल करेंगे उस ईयर में वो खर्चा अलाउ हो जाएगा। You got my point और not? Yes, हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, नेक्स्ट सेक्शन है फोर्टी क्लॉज है सब क्लॉज थ्री। ये क्या बोलता है कि अगर मान लो आप इंडिया के बाहर किसी नॉन रेजिडेंट को, मतलब इंडिया के बाहर किसी को या इंडिया के अंदर किसी नॉन रेजिडेंट को आप सैलरी पेमेंट करते हो, ये पॉइंट सिर्फ सैलरी के लिए है, मींस इंडिया के बाहर किसी को या इंडिया के अंदर किसी नॉन रेजिडेंट को आप सैलरी पे करते हो तो आपको सैलरी पे टीडीएस काटना पड़ेगा और सैलरी पे टीडीएस काट के आपको गवर्नमेंट को जमा कराना पड़ेगा टीडीएस की ड्यू डेट तक। टीडीएस की ड्यू डेट होती है अगले महीने की सात तारीख, मींस नेक्स्ट मंथ सेवन तक, और मार्च के लिए होती है थर्टीएथ अप्रैल। आपको वो टीडीएस गवर्नमेंट को जमा कराना पड़ेगा। अगर आपने नहीं जमा कराया तो आपका जो सैलरी है वो हंड्रेड परसेंट डिसअलाउड हो जाएगा। तो मैंने क्या बोला, इंडिया के बाहर किसी को या इंडिया में अगर नॉन रेजिडेंट को आप कोई सैलरी पे करते हो तो उस पर टीडीएस काटना है और काट के गवर्नमेंट को जमा कराना है up to the due date of return filing नहीं बाबू, टीडीएस की ड्यू डेट तक। अगर आपने नहीं किया तो वो सैलरी डिसअलाउड हो जाएगी। उसके बाद एक सेक्शन होती है section forty clause A sub clause five. ये क्या बोलता है कि अगर बहुत बार एम्प्लॉयर है ना, वो एम्प्लॉय को जो नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट देता है, उस नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट पे जो टैक्स है वो एम्प्लॉयर खुद की जेब से भरता है।
एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट देता है और नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट पे जो टैक्स है वो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का खुद अपनी जेब से भर रहा है, तो एम्प्लॉयर है वो एम्प्लॉय का जो नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट का टैक्स है वो खुद की जेब से भर रहा है, तो क्या वो पी एंड एल के डेबिट में अलाउ होगा? आंसर is no, वो अलाउ नहीं होगा, क्योंकि वो टैक्स का अमाउंट है ना वो एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल भी नहीं है, due to section ten ten C C करके उससे एग्जेम्प्ट हो जाता है, तो वो टैक्स का अमाउंट है वो एम्प्लॉयर को डिसअलाउड हो जाएगा। नेक्स्ट सेक्शन आती है forty clause forty A sub section two. ये सेक्शन ये बोलते हैं कि अगर आप अपने रिलेटिव को पेमेंट करते हो, स्पेसिफाइड पर्सन को पेमेंट करते हो, तो रीजनेबल खर्चा अलाउ हो जाएगा, अनरीजनेबल डिसअलाउड होगा। रीजनेबल खर्चा है वो अलाउ हो जाएगा, अनरीजनेबल खर्चा है वो डिसअलाउड हो जाएगा। लेकिन रिलेटिव का डेफिनेशन क्या होता है? तो अगर इंडिविजुअल के लिए बात करूं तो spouse, mother, father, brother, sister, lineal ascendant, lineal descendant. Partnership firm के लिए जो पार्टनर होते हैं एंड पार्टनर के रिलेटिव, कंपनी के लिए डायरेक्टर एंड डायरेक्टर के रिलेटिव, ए ओ पी बी ओ आई के लिए मेंबर एंड उनके रिलेटिव करके, ठीक है, एच यू एफ के लिए मेंबर एंड उनके रिलेटिव, ये जो है वो रिलेटिव होते हैं। अब इसमें एक और चीज समझना, अगर मान लो इधर कोई भी पर्सन है, means any person, any person कुछ भी हो सकता है, individual, H U F, company, partnership firm, कोई भी, और अगर इधर भी कोई भी पर्सन है, एनी पर्सन, अगर ये फर्स्ट पर्सन का दूसरे के बिजनेस में सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है या दूसरे का पहले के बिजनेस में सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, उनके रिलेटिव का मिलके अगर सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है तो उस पर्टिकुलर केस में दोनों क्या बन जाएंगे, रिलेटिव बन जाएंगे। जैसे मान लो मैं किसी कंपनी का डायरेक्टर नहीं हूं, बट उस कंपनी में मेरे पास में पच्चीस परसेंट का शेयर्स है, तो शेयर्स पच्चीस परसेंट होना, मैं शेयर होल्डर हूं, तो मेरा सब्सटेंशियल इंटरेस्ट हुआ, क्योंकि सब्सटेंशियल इंटरेस्ट का मतलब होता है कंपनी के केस में बीस परसेंट और मोर का equity share holding and guys partnership firm, A O P, B O I वगैरह के केस में बीस परसेंट और मोर का पी एस आर। तो अगर आपका किसी के बिजनेस में सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है तो आप दोनों रिलेटिव बन जाओगे करके, ठीक है। चलिए एक और चीज समझना, अगर मान लो कोई कॉमन होल्डिंग कंपनी है और उसकी दो सब्सिडरी कंपनी है, तो होल्डिंग सब्सिडरी तो रिलेटिव है ही है गाइस, सब्सिडरी सब्सिडरी भी आपस में रिलेटिव बन जाएगी। चलिए नेक्स्ट सेक्शन आती है सेक्शन फोर्टी ए सबसेक्शन थ्री, जो सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे लाइक like आपकी फेवरेट सेक्शन है। ये सेक्शन क्या बोलती है, in a single day single person को अगर आप कोई खर्चे का पेमेंट कर रहे हो तो टेन थाउजेंड से ज्यादा है तो वो आप कैश में नहीं कर सकते। मीन्स आपको या तो अकाउंट पे ही चेक से, अकाउंट पे डिमांड ड्राफ्ट से, या any mode of electronic clearing system से ही करना पड़ेगा। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, अगर आप ट्रांसपोर्टर को पेमेंट कर रहे हो तो ट्रांसपोर्टर के केस में ये लिमिट थर्टी फाइव थाउजेंड हो जाएगी। लेकिन ध्यान रखना ये थर्टी फाइव थाउजेंड का लिमिट यहीं पे है। आपको जो मैंने कैपिटल असेट के केस में बताया था, कैपिटल असेट में जो एक्चुअल कॉस्ट के केस में कि डेप्रिशिएबल असेट आप एक्वायर करते हो और वहां टेन थाउजेंड से ज्यादा किसी को कैश में पेमेंट किया तो वो एक्चुअल कॉस्ट में नहीं जुड़ेगा, वहां ट्रांसपोर्टर के केस में थर्टी फाइव थाउजेंड का लिमिट नहीं है, सिर्फ यहां पे है। तो देखो अगर आप किसी भी पर्सन को सिंगल डे में सिंगल पर्सन को टेन थाउजेंड से ज्यादा का कैश में पेमेंट नहीं कर सकते, अगर आप ट्रांसपोर्ट करते हो तो थर्टी फाइव थाउजेंड से ज्यादा का कैश में पेमेंट नहीं कर सकते, और अगर आपने कैश में पेमेंट किया तो वो खर्चा डिसअलाउड हो जाएगा। लेकिन मान लो आपने खर्चे का डिडक्शन पहले ही ले लिया, जैसे फॉर एन एग्जाम्पल चार साल पहले मैंने कोई परचेज की थी और वो परचेज पे मैंने खर्चे का डिडक्शन ले लिया है, मिस परचेज को पी एंड एल के डेबिट में डाल दिया है, बट वो आउटस्टैंडिंग था। इस साल में आपने पेमेंट किया कैश में और टेन थाउजेंड से ज्यादा का कैश में पेमेंट किया, तो लॉ मेकर्स बोलते हैं क्या होगा, इस साल में वो आपकी इनकम बन जाएगी। मिस पहले आपने उसका डिडक्शन ऑलरेडी ले लिया है, लेकिन करंट ईयर में आप क्या कर रहे हो, कैश में पेमेंट कर रहे हो और टेन थाउजेंड से ज्यादा है in a single day to a single person, तो इस साल में वो आपकी क्या बन जाएगी, इनकम बन जाएगी। एक और चीज ध्यान रखना, यहां पे क्रॉस चेक भी अलाउ नहीं है। मीन्स देखो जहां जहां मैंने बोला ना account payee cheque, account payee demand draft, any mode of electronic clearing system, any mode of electronic clearing system का मतलब होता है N E F T, R T G S, I M P S, debit card, credit card, Bhim U P I and Q R code. ये क्रॉस चेक या बियरर चेक वगैरह है वो अलाउ नहीं होते करके, ठीक है। चलिए अब एक और चीज समझना, बहुत बार क्या होता है करके, ठीक है, कि आपने किसी के साथ अग्रीमेंट कर लिया था पहले और अग्रीमेंट में ये लिखा था मैं तो तुमको कैश में ही पेमेंट करूंगा, लेकिन बाद में आपने बीबी सर के लेक्चर अटेंड किए, उसमें पता चला ओ कैश में पेमेंट किया तो डिसअलाउड हो जाएगा, तो आपने है ना क्या किया, चेक में पेमेंट कर दिया। तो क्या वो आगे वाला बंदा आपके खिलाफ कोर्ट जा सकता है? नहीं, आगे वाला बंदा है वो आपके खिलाफ कोर्ट नहीं जा सकता, वो कहीं पे भी इस डिस्प्यूट को रेज नहीं कर सकता। कोर्ट में जाएगा तो कोर्ट देखेगी फोर्टी ए सबसेक्शन फोर करके लिखा हुआ है और उसमें यह लिखा हुआ है फोर्टी ए सबसेक्शन फोर में कि वो कोई भी आपके खिलाफ केस फाइल नहीं कर सकता। लेकिन एक चीज समझना, कुछ ऐसे एक्सेप्शनल केसेस होते हैं जहां आप कैश में पेमेंट कर सकते हैं। पहला तो अगर आप पेमेंट कर रहे हैं आर बी आई को या एल आई सी को या बैंक को या गवर्नमेंट को, तो आर बी आई को, एल आई सी को, बैंक को, गवर्नमेंट को, इनको कैश में पेमेंट करो चलेगा, कितना भी करो चलेगा। या फिर N E F T, R T G S, debit card ये वगैरह चलेगा, मैंने बोला हुआ है। या फिर बुक एंट्री करते हैं। बुक एंट्री का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो कोई पर्सन है वो आपके लिए डेटर है टेन लाख से और क्रेडिटर है फिफ्टीन लाख से। अब क्या होता है, टेन लाख से आप स्क्वायर ऑफ कर देते हो, बुक एंट्री कर देते हो, तो क्या ये माना जाएगा ये कैश में पेमेंट किया? ना बाबू ना, ये कैश में पेमेंट नहीं माना जाएगा। या फिर आप क्या करते हो, कुछ एग्रीकल्चर प्रोडक्ट या फॉरेस्ट प्रोडक्ट या पोल्ट्री प्रोडक्ट या फिश प्रोडक्ट या लाइव स्टॉक खरीदते हो किसी प्रोड्यूसर से, तो कैश में पेमेंट कर सकते हो। जैसे फार्मर से जाके आपने चावल खरीदे और किसी मान लो फिशरमैन से जाके आपने फिश खरीदी और उसको आप कैश में पेमेंट करना चाहते हैं टू लाख रुपए का, क्या कर सकते हैं? आंसर is yes, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। या फिर आप अपने एम्प्लॉय को रिटायरमेंट बेनिफिट जैसे ग्रेचुइटी पेंशन वगैरह है उसका पेमेंट करते हो और अगर वो अप टू फिफ्टी थाउजेंड तक का पेमेंट है तो आप कैश में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। या फिर क्या होता है, अगर मान लो आपका एम्प्लॉय है उसको आप शिप पे भेज रहे हो या किसी और जगह पे भेज रहे हो फिफ्टीन डेज या उससे ज्यादा के लिए, तो उसको सैलरी कैश में दे सकते हो अगर वहां पे बैंक फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। तो आप क्या करते हो, अपने एम्प्लॉय को किसी और जगह पे भेज रहे हो या शिप पे भेज रहे हो फिफ्टीन डेज या उससे ज्यादा के लिए और वहां पे बैंक फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, तो आप उसको कैश में पेमेंट कर सकते हैं। या फिर आप पेमेंट करते हो किसी ऐसी जगह जहां पे बैंकिंग फैसिलिटी अवेलेबल ही नहीं है, तो आप कैश में पेमेंट कर सकते हो करके, ठीक है। एक और चीज समझना, आप अगर पेमेंट कर रहे हो अपने एजेंट को और आगे जाके एजेंट को कैश में ही पेमेंट करना है, जैसे मान लो मैंने मेरे एजेंट को बोला कि पंजाब जाके और वहां से गेहूं खरीद के आ जा पांच लाख का, और फार्मर से खरीद के आना, तो वो जाएगा पंजाब और वहां फार्मर को पेमेंट करेगा, वो कैश में पेमेंट करेगा करके, ठीक है। तो मैंने एजेंट को कैश में पेमेंट किया, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक और चीज समझना, जो भी ये तुम्हारे ऑथोराइज मनी चेंजर होते हैं, जो मनी डीलर होते हैं, जो पैसे चेंज करते हैं, इनको तो क्या करना पड़ता है, जैसे डॉलर खरीदना है तो कैश में पेमेंट करना पड़ेगा रुपीज का, तो अगर ये कैश में पेमेंट करते हैं तो चलेगा। एंड गाइस अगर मान लो आप कोई भी ऐसा प्रोडक्ट खरीदते हो किसी भी प्रोड्यूसर से और वो प्रोड्यूसर जो है वो कॉटेज इंडस्ट्री का, कॉटेज इंडस्ट्री का मतलब होता है जो हाथ से हाथ से जो चीजें बनाते हैं ना, that is called cottage industry. तो कॉटेज इंडस्ट्री में अगर कोई भी पर्सन काम कर रहा है और without aid of the power, means without help of the power वो कोई प्रोडक्ट बनाता है और उनसे वो प्रोडक्ट आप अगर खरीदते हो, जैसे वो हाथों से कोई स्वेटर वगैरह ऐसे कुछ बना रहे हैं कॉटेज इंडस्ट्री में, और उनसे अगर आप खरीदते हो तो उस पर्टिकुलर केस में आप कैश में पेमेंट कर सकते हैं करके, ठीक है। अब एक चीज समझना, एक सेक्शन होती है forty A subsection seven. Forty A subsection seven क्या बोलती है, प्रोविजन फॉर ग्रेचुइटी अलाउ नहीं होता। देखो मैंने आपको बोला ना provision for gratuity not allowed, but अगर एक्चुअल ग्रेचुइटी पे किया तो अलाउ है, एक्चुअल ग्रेचुइटी पे किया तो अलाउ है, अप्रूव्ड ग्रेचुइटी फंड में पैसा डाला तो अलाउ है, जो अप्रूव्ड ग्रेचुइटी फंड होता है उसमें पैसा डाला तो भी अलाउ है करके, ठीक है। या फिर कोई ऐसा प्रोविजन जो ग्रेचुइटी ऑलरेडी ड्यू हो चुकी है वो वाला प्रोविजन अलाउ है। जैसे इस साल में जो एम्प्लॉय रिटायर हो गए उनका ग्रेचुइटी ड्यू हो चुका है तो उनका प्रोविजन अलाउ है। लेकिन ध्यान रखना अगर फ्यूचर के लिए कोई प्रोविजन बनाते हो तो वो अलाउ नहीं होगा। अब एक सेक्शन आती है फोर्टी थ्री बी, और फोर्टी थ्री बी में इस बार अमेंडमेंट है। अमेंडमेंट क्या है वो मैं आपको बताऊंगा, बट अमेंडमेंट से पहले वाला पार्ट है वो मैं सबसे पहले बता देता हूं। सेक्शन फोर्टी थ्री बी ये बोलती है कि गाइस टोटल कुछ ऐसे पेमेंट है one two three four five six and seven. आप इतना याद रखिए, सेवन को मैं एक साथ में ही ले लूंगा, सिक्स के सेवन को डी के साथ में ले लूंगा। आप ये समझिए सिक्स पेमेंट ऐसे है, सिक्स ऐसे पेमेंट है जो आपने रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट तक पे कर दिया तो तो इस साल में अलाउ होगा, अदरवाइज वो उस ईयर में अलाउ होगा जिस ईयर में आप एक्चुअल पेमेंट करते हो। तो आप ऐसे याद रखिए, मेरी तरफ देखिए कि अगर यहां पे total six type of payment ऐसे है, अगर आपने रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले पेमेंट कर दिया तो तो इस साल में वो खर्चा अलाउ, अदरवाइज वो खर्चा उस ईयर में अलाउ होगा जिस ईयर में आप एक्चुअल पेमेंट करते हैं। सर ऐसे कौन कौन से खर्चे? तो देखिए सबसे पहला tax duty cess and fees. Tax duty cess and fees का मतलब होता है इनडायरेक्ट टैक्सेस, जैसे जी एस टी वगैरह है, कस्टम वगैरह है। तो आपका इस साल का खर्चा है तो रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट जो आएगी thirty first October, thirty first July, thirtieth November, तब तक आपको एक्चुअल में पेमेंट करना पड़ेगा, तो इस साल अलाउ होगा, अदरवाइज वो उस ईयर में अलाउ होगा जिस ईयर में आप एक्चुअल में पेमेंट कर रहे हो। दूसरा, अगर एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में, रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में, अप्रूव्ड ग्रेचुइटी फंड में, अप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड में, न्यू पेंशन स्कीम में या any fund as per the law. तीसरा, अगर बोनस एंड कमीशन एम्प्लॉय का है। चौथा, अगर आपने लोन लिया है और लोन किससे लिया है, या तो लोन आपने लिया है शेड्यूल बैंक से, या फिर लोन आपने लिया है पी एफ आई से, पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, या स्टेट फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन से, स्टेट इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेशन से, या फिर आपने लोन लिया है एन बी एफ सी से।
और इनका इंटरेस्ट है तो वो इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा up to the due date of return filing, तो तो वो इंटरेस्ट अलाउ है इस साल में, अदरवाइज वो इंटरेस्ट इस साल में अलाउ नहीं होगा। मैंने क्या बोला वापस से, लोन लिया है शेड्यूल बैंक से, पी एफ आई से, एस एफ सी से, एस आई आई सी से या फिर एन बी एफ सी से। और ध्यान रखना जितनी भी कोऑपरेटिव बैंक है वो सब शेड्यूल बैंक में आती है, तो कोऑपरेटिव बैंक से भी अगर आपने लोन लिया है तो आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा up to the due date of return filing, तो आपको इंटरेस्ट अलाउ है, अदरवाइज इंटरेस्ट अलाउ नहीं होगा। उसके बाद में आपका अगर कोई लीव सैलरी है, एम्प्लॉय का लीव सैलरी का मतलब होता है लीव एनकैशमेंट, जो अनयूटिलाइज्ड लीव होती है उसके लिए बहुत बार आप पैसा दे देते हो, तो ये पैसा up to the due date of return filing अगर आपने पे किया तो इस साल अलाउ होगा, अदरवाइज इस साल अलाउ नहीं होगा। या फिर मान लो इंडियन रेलवे का आपने कोई फैसिलिटी लिया है और इंडियन रेलवे की असेट यूज करने से रिलेटेड कोई पैसा है, जैसे बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां जैसे टाटा है, टाटा वगैरह क्या करती है, रेलवे को जो भाड़ा है, फ्रेट का पैसा बहुत लेट पे करती है। तो अगर रेलवे का असेट यूज किया है और उसका जो भाड़ा है वो up to the due date of return filing आपने पे किया तो अलाउ होगा इस साल में, अदरवाइज वो अलाउ होगा उस ईयर में जिस ईयर में आप एक्चुअल में पेमेंट करते हो। तो देखो मैंने सिक्स एक्सपेंडिचर बोले, मेरी तरफ देखो कौन कौन से। सबसे पहले एनी टैक्स ड्यूटी सेस मतलब indirect taxes, employer contribution to the like statutory provident fund, recognise provident fund, approved gratuity fund, approved superannuation fund, new pension scheme या any fund as per the law, या फिर bonus and commission to employee, bonus and commission to employee वाला सिर्फ, ठीक है। उसके बाद में अगर आपने लोन लिया है शेड्यूल बैंक से, पी एफ आई से, एस एफ सी से, एस आई आई सी से, एन बी एफ सी से, या फिर लीव सैलरी है, या फिर रेलवे का असेट यूज किया था उसका कुछ पेमेंट है, तो गाइज इनका पेमेंट आपको कब तक करना पड़ेगा, रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले। मींस इस साल का खर्चा है तो रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट से पहले पहले पेमेंट करो तो इस साल में डिडक्शन मिल जाएगा। और अगर आपने रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट तक पेमेंट नहीं किया तो फिर जिस ईयर में आप एक्चुअल में पे करोगे उस ईयर में डिडक्शन मिल जाएगा। अब यहां पे एक और चीज समझना, बहुत बार लोन जो होता है उसका इंटरेस्ट है, वो इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं, इंटरेस्ट को बहुत बार लोन में कन्वर्ट कर दिया जाता है। जैसे आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट था, उस आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट को उन्होंने लोन में कन्वर्ट कर दिया, तो क्या आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट को लोन में कन्वर्ट किया वो एक्चुअल पेमेंट माना जाएगा? ना बाबा ना, वो एक्चुअल पेमेंट नहीं माना जाएगा। तो जब भी आउटस्टैंडिंग लोन को अगर आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट को लोन में कन्वर्ट करते हैं वो एक्चुअल पेमेंट नहीं है। बट जब भी वो लोन का जब आप इंस्टॉलमेंट पे करोगे, जो कन्वर्टेड इंटरेस्ट था जो लोन में, उसका जब आप इंस्टॉलमेंट पे करोगे उस ईयर में आपको डिडक्शन मिल जाएगा। बहुत बार गाइस ऐसा भी होता है कि बहुत बार आपका जो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है उसको डिस्चार्ज किया जाता है by issuing the debenture. Company का आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट था किसी बैंक का, कंपनी ने क्या किया उसको डिबेंचर दे दिए या बॉन्ड्स दे दिए, कुछ और इंस्ट्रूमेंट दे दिए इंटरेस्ट के अगेंस्ट में। तो क्वेश्चन ये आता है क्या ये एक्चुअल पेमेंट माना जाएगा? आंसर is no, ये भी एक्चुअल पेमेंट नहीं माना जाएगा और इसमें आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। अब इस बार का अमेंडमेंट है that is M S M E से रिलेटेड है और इसको लेकर मैं बताऊं मार्केट में इतने सारे कंफ्यूजन चल रहे हैं। अब आपको यहां पे समझना है कि एम एस एम ई से रिलेटेड जो यहां पे पॉइंट डाला है इसका मतलब क्या है। इधर देखिए, नेक्स्ट पॉइंट जो इस बार से अमेंडमेंट आया है वो क्या बोलता है, एक बात समझना, सब लोगों का ध्यान इधर होना चाहिए। एक बार मैं थोड़ा आराम से यहां पे जाऊंगा क्योंकि इससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। मुझे ऐसा हंड्रेड परसेंट लग रहा है कि इससे रिलेटेड आइदर एम सी क्यू पूछा जाएगा या फिर आपको एग्जाम में हो सकता है कुछ जो बड़ा क्वेश्चन आता है उसमें भी कहीं ना कहीं पे ये पॉइंट डाला जा सकता है। अब एक बात समझना, एक पॉइंट डाला, आपको पता है जो एम एस एम ई एक्ट होता है, एम एस एम ई एक्ट का फुल फॉर्म होता है micro small and medium enterprise development act two thousand six. अपन प्यार से बहुत बार एम एस एम ई एक्ट बोलते हैं। अब एक चीज समझना, एम एस एम ई में जो माइक्रो एंटरप्राइज होती है और जो स्मॉल एंटरप्राइज होती है उनको बेनिफिट्स देने के लिए उनको बेनिफिट्स देने के लिए क्योंकि हमारी मोदी गवर्नमेंट है वो चाहती है माइक्रो एंटरप्राइज है उसको उठाते हैं, स्मॉल एंटरप्राइज को हम उठाते हैं, तो इन्होंने यहां पे एक पॉइंट डाला। पॉइंट ये डाला कि अगर आप माइक्रो या स्मॉल, यहां पे मीडियम वर्ड नहीं है ध्यान रखना, माइक्रो और स्मॉल, अगर आप माइक्रो या स्मॉल एंटरप्राइज से कुछ भी गुड्स खरीदते हो या उनसे सर्विस ऑब्टेन कर रहे हो तो आपके पी एंड एल के डेबिट में जाएगा, परचेज में जाएगा। अब एक चीज समझना, यहां पे इन्होंने पॉइंट डाला कि आपको उस माइक्रो या स्मॉल एंटरप्राइज को एक्चुअल में पेमेंट करना पड़ेगा up to the due date of return filing नहीं, up to the due date mention in section fifteen of the M S M E Act two thousand six. अगर आपने एम एस एम ई एक्ट दो हज़ार छह में जो सेक्शन पंद्रह में ड्यू डेट दे रखी है उस डेट तक आपने अगर पेमेंट कर दिया तो तो आपको खर्चा इस साल में अलाउ हो जाएगा, अदरवाइज आपको खर्चा उस ईयर में अलाउ होगा जिस ईयर में आप एक्चुअल में पेमेंट करते हो। तो बड़ा सिंपल है कि देखो देखो ऊपर जितने भी पॉइंट्स थे उसमें क्या था कि वो सिक्स एक्सपेंडिचर का पेमेंट आपने रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट तक किया तो तो इस साल में डिडक्शन, अदरवाइज जिस ईयर में आप पे करोगे उस ईयर में डिडक्शन। अब ये पॉइंट क्या बोलता है कि अगर आपने माइक्रो या स्मॉल एंटरप्राइज से कोई भी गुड्स खरीदा, सर्विस ऑब्टेन की, तो उसका पेमेंट कब तक करना है, एम एस एम ई एक्ट की सेक्शन पंद्रह में जो टाइम लिमिट दे रखी है उस टाइम में कर दिया तो तो आपको करंट ईयर में डिडक्शन मिल जाएगा, अदरवाइज डिडक्शन उस ईयर में मिलेगा जिस ईयर में आप एक्चुअल पेमेंट करते हो। अब आप मुझे बोलोगे माइक्रो एंटरप्राइज या स्मॉल एंटरप्राइज बोलते किसको है, तो माइक्रो एंटरप्राइज उस एंटरप्राइज को बोलेंगे जिसमें प्लांट एंड मशीनरी में और इक्विपमेंट में जो इन्वेस्टमेंट है वो अप टू वन करोड़ होना चाहिए, मींस वन करोड़ से ज्यादा नहीं। एंड गाइज उसका जो टर्नओवर है वो अप टू फाइव करोड़ होना चाहिए। ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए, means investment in the plant and machinery equipment up to one crore and turnover है वो अप टू फाइव करोड़ होना चाहिए, उसको माइक्रो एंटरप्राइज बोलेंगे। एंड गाइज स्मॉल एंटरप्राइज किसको बोलेंगे, जिसमें प्लांट एंड मशीनरी में investment up to ten crore है एंड टर्नओवर है वो अप टू फिफ्टी करोड़ है। तो यहां पे गाइज अगर मान लो ये कंडीशन सेटिस्फाइड हुई तो उसको माइक्रो एंटरप्राइज बोलेंगे, अदरवाइज उसको स्मॉल एंटरप्राइज बोलेंगे। अब एक बात समझना, अगर कोई, तो मैंने क्या बोला कि एम एस एम ई एक्ट में दो हज़ार छह में आपकी एक सेक्शन होती है फिफ्टीन, फिफ्टीन में दे रखा है कि एम एस एम ई में आपको माइक्रो या स्मॉल एंटरप्राइज को पेमेंट कब तक करना है। अगर आपने ड्यू डेट के अंदर अंदर पेमेंट किया, ड्यू डेट उस एक्ट में जो दे रखी है वो ड्यू डेट, उसके अंदर पेमेंट किया तो खर्चा इस साल में अलाउ होगा, अदरवाइज है वो जिस ईयर में आप पेमेंट करोगे उस ईयर में अलाउ होगा। तो देखो एक बार मैं वापस से इसको रिकैप करता हूं, ध्यान रखना। देखो अगर आप कोई भी माइक्रो एंटरप्राइज या स्मॉल एंटरप्राइज से आप गुड्स परचेज करते हो या सर्विस ऑब्टेन करते हो तो उसका पेमेंट आपने section fifteen of the M S M E act में जो टाइम लिमिट दे रखा है उसके अंदर कर लिया तो तो इस साल में डिडक्शन मिल जाएगा, अदरवाइज आपको डिडक्शन उस ईयर में मिलेगा जिस ईयर में आप एक्चुअल में पे करते हो। अब आप मुझे बोलोगे कि एम एस एम ई एक्ट की सेक्शन फिफ्टीन में टाइम लिमिट दे क्या रखा है, तो एम एस एम ई एक्ट में टाइम लिमिट ऐसे दे रखा है कि अगर बायर और सेलर के बीच में अग्रीमेंट है, बायर और सेलर ने एक रिटन अग्रीमेंट कर रखा है, एक अग्रीमेंट कर रखा है करके, ठीक है, और वो अग्रीमेंट में लिखा हुआ है कि आप मुझे इतने दिन में पेमेंट करोगे, तो वो टाइम लिमिट है वो आपके एम एस एम ई एक्ट section fifteen की टाइम लिमिट हो जाएगी। अगर बायर और सेलर के बीच में राइटिंग में अग्रीमेंट है और उस अग्रीमेंट में लिखा हुआ है कि हमको पेमेंट करना है वो थर्टी डेज में करना है, थर्टी फाइव डेज में करना है, फोर्टी डेज में करना है, अगर ऐसा लिखा हुआ है करके, ठीक है, तो बेटा उस टाइम के अंदर अंदर पेमेंट करना पड़ेगा, वो तुम्हारी ड्यू डेट हो जाएगी। लेकिन ध्यान रखना ये डेट कभी भी फोर्टी फाइव डेज से ज्यादा नहीं हो सकती। मीन्स जैसे आपने राइटिंग में अग्रीमेंट बना के लिखा कि हम तो पेमेंट सेवेंटी डेज में करेंगे, तो नहीं, आपकी ड्यू डेट जैसे ही फोर्टी फाइव डेज कंप्लीट होगा, मीन्स आपने गुड्स खरीदा उसके बाद जैसे ही फोर्टी फाइव डेज कंप्लीट होगा, वो फोर्टी फाइव डेज की एंड होगी, वही तुम्हारा ड्यू डेट हो जाएगा, उतने में आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो करंट ईयर में डिडक्शन, अदरवाइज जिस ईयर में आप एक्चुअल पेमेंट करोगे उस ईयर में डिडक्शन मिलेगा। लेकिन मान लो अग्रीमेंट ही नहीं है, अगर अग्रीमेंट नहीं है ना तो तो गाइस जिस डेट को आप गुड्स परचेज करते हो या जिस डेट को आप सर्विस ऑब्टेन करते हो, मींस जिस दिन आपका एक्सेप्टेंस होता है गुड्स या सर्विस का, तो वहां से फिफ्टीन डेज है वो ड्यू डेट होगी। फिफ्टीन डेज के अंदर अंदर पेमेंट कर दिया तो करंट ईयर में, अदरवाइज जिस ईयर में आप पेमेंट करोगे उस ईयर में आपको डिडक्शन मिल जाएगा। तो देखो मैंने क्या बोला, समझने की कोशिश करना। अगर आप माइक्रो या स्मॉल एंटरप्राइज से कोई भी गुड्स परचेज करते हो या सर्विस ऑब्टेन करते हो तो उनका एक्चुअल में पेमेंट आपको करना पड़ेगा up to the due date given under section fifteen of the M S M E act. अगर वो ड्यू डेट में पेमेंट कर दिया तो खर्चा करंट ईयर में अलाउ हो जाएगा, अदरवाइज उस ईयर में होगा जिस ईयर में आप एक्चुअल में पेमेंट कर रहे हो। अब एम एस एम ई एक्ट में ड्यू डेट क्या है, तो देखो अगर बायर सेलर के बीच में अग्रीमेंट है रिटर्न, तो जो अग्रीमेंट की डेट है वो ही, लेकिन वो अग्रीमेंट कभी भी पैंतालीस डेज से ज्यादा का टाइम दिया हुआ है तो मैक्सिमम पैंतालीस डेज लेना है। बट अगर अग्रीमेंट नहीं है तो जिस डेट को आप गुड्स या सर्विस को एक्सेप्ट करते हो उससे फिफ्टीन डेज के अंदर अंदर है वो आपको पेमेंट करना पड़ेगा, फिफ्टीन डेज है वो आपकी ड्यू डेट मानी जाएगी। मैंने यहाँ पे दो एग्जाम्पल दिए हैं, ये दोनों एग्जाम्पल को आप ढंग से देखोगे और ढंग से देख के जाओगे, एग्जाम में कोई गलती होने का चांस मत रखना करके, ठीक है। चलिए इकतालीस का सबसेक्शन वन, सबसेक्शन वन ये बोलता है कि अगर मान लो आपने किसी खर्चे का पहले डिडक्शन ले चुके हो, पहले किसी खर्चे का डिडक्शन ले चुके हो, जैसे परचेज बुक कर चुके हो, या मान लो आपने कोई खर्चे का डिडक्शन ले लिया और आगे जाके उसका आपको रिफंड मिल जाता है, या फिर अगर कोई ट्रेडिंग लाइबिलिटी था वो सीज टू एग्जिस्ट हो जाता है, मींस आगे वाला पर्सन को वो पेमेंट करने का जरूरत ही नहीं है, तो लॉ मेकर्स बोलते हैं वो वापस से आपकी इनकम बन जाएगी and it will be taxable under section forty one one. तो अगर जैसे मान लो मैंने कोई परचेज किया था और परचेज किया था, क्रेडिटर खड़ा था, अब क्रेडिटर ने मान लो बैड डेट्स में डाल दिया या उसकी डेथ हो गई, मुझे पेमेंट करने की जरूरत ही नहीं है, तो ये वापस से मेरा इनकम बन जाएगा under section forty one one. या मान लो इलेक्ट्रिसिटी का बिल था जो पी एंड एल के डेबिट में डाला था, मैंने पे किया नहीं था, अब उस बिल को वेव कर दिया गवर्नमेंट ने, बोला इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे करने की जरूरत नहीं है, तो अब वो वापस से मेरी इनकम मानी जाएगी। अब क्वेश्चन यहां पे ये आता है कि सर एक बात बताइए, अगर मान लो कोई लोन है, लोन का वेव ऑफ हो गया तो क्या वो आपका इनकम बनेगा या नहीं? तो एक चीज ध्यान रखना, लोन में आपको ये देखना पड़ेगा लोन कौन सा है। अगर लोन आपने गवर्नमेंट से ले रखा है तो गवर्नमेंट से अगर कोई लोन ले रखा था और उसका वेव ऑफ हो जाता है तो वो हमेशा इनकम माना जाता है, वो गवर्नमेंट सब्सिडी में आता है, गवर्नमेंट ग्रांट में आता है, उसको सीधा टैक्सेबल करने का, क्योंकि गवर्नमेंट से कोई भी अगर सब्सिडी वगैरह है तो वो टैक्सेबल होगा। लेकिन वो अदर लोन है तो उसमें आपको ये देखना पड़ेगा क्या वो वर्किंग कैपिटल लोन है। अगर वर्किंग कैपिटल लोन, क्योंकि वर्किंग कैपिटल लोन लेके आपने रेवेन्यू खर्चे किए होंगे और भैया वही लोन अगर वेव ऑफ हो जाता है तो वर्किंग कैपिटल लोन है तो वो आपका टैक्सेबल हो जाएगा under section forty one one. But अगर मान लो कोई अदर लोन है तो वो टैक्सेबल नहीं होगा। लेकिन यहां पे एक और चीज समझना, क्या सर इंटरेस्ट हमारा आउटस्टैंडिंग था वो वेव ऑफ हो गया तो क्या यहां फोर्टी वन वन लगेगा? नहीं लगेगा, क्योंकि इंटरेस्ट जो आउटस्टैंडिंग था वो ऐसे भी सेक्शन फोर्टी थ्री बी ने टांग अड़ाई होगी और फोर्टी थ्री बी के हिसाब से वो अलाउ ही नहीं हुआ होगा, जो अलाउ ही नहीं हुआ तो वापस से आपको टैक्सेबल करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट सेक्शन आती है forty one three. Forty one three ये बोलती है कि अगर साइंटिफिक रिसर्च में आपकी कोई असेट यूज होती थी और वो साइंटिफिक रिसर्च वाली असेट अगर आप किसी को बेच देते हो तो क्या होगा? दो तरीके से बेच सकते हो। पहला, अगर मान लो आप लेबोरेटरी से सीधा बेच देते हो तो साइंटिफिक रिसर्च की असेट है वो लेबोरेटरी से सीधा बेच देते हो without use into the business, तो लॉ मेकर्स बोलते हैं कि उस असेट का जो सेलिंग प्राइस था या deduction already claim under section thirty five one four, जो थर्टी फाइव वन फोर में डिडक्शन लिया है, which ever is lower है वो आपका पीजीबीपी का इनकम बन जाएगा। तो मैंने क्या बोला कि जो सेलिंग प्राइस है और सेक्शन थर्टी फाइव में जितना डिडक्शन लिया था which ever is lower है वो पीजीबीपी का इनकम बन जाएगा। और एक और चीज ध्यान रखना, अगर सेलिंग प्राइस आपकी कॉस्ट से ज्यादा है तो यहां पे कैपिटल गेन भी होगा। लेकिन मान लो आप क्या करते हो, लेबोरेटरी से उसको सेल नहीं करते, आप क्या करते हो उस असेट को अपने बिजनेस में लाके यूज करने लग जाते हो। तो जब आप उसको अपने बिजनेस में लाके यूज करने लग जाते हो तो बिजनेस में पहले ब्लॉक ऑफ असेट में उसको ऐड करना पड़ेगा एट निल वैल्यू। ऐसा explanation number one of section forty three one में पढ़ा था। तो आप निल वैल्यू से उसको ऐड कर दोगे और उसके बाद में अगर ब्लॉक की असेट बेचते हो तो, तो जैसा मैंने आपको बताया था part block transfer, full block transfer, वही कॉन्सेप्ट लग जाएगा। बैलेंसिंग चार्ज और recovery of bad debts upon already पहले कंसिडर कर चुके हैं। चलिए section forty four double A है compulsory maintenance of books of accounts. Books of accounts किसको बनानी पड़ती है ये आप होमवर्क में खुद ही रीड कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं, forty four A B, that is compulsory audit of books of accounts. Sir एक बात बताइए, ऑडिट किसको करानी पड़ती है? Tax audit. तो मैं बताऊं टैक्स ऑडिट किसको करानी पड़ेगी, या तो आपके बिजनेस का टर्नओवर करंट ईयर का वन करोड़ से ज्यादा है, बिजनेस का टर्नओवर है वो करंट ईयर का वन करोड़ से ज्यादा है तो आपको ऑडिट करानी पड़ेगी। लेकिन एक चीज समझना, यहां पे वन करोड़ की जगह आपकी लिमिट है वो टेन करोड़ हो जाएगी। मींस वन करोड़ की जगह लिमिट टेन करोड़ हो जाएगी अगर इस पूरे साल में आपकी जो टोटल रिसिट है, receipt include turnover as well as other receipt also, total receipt है उसमें कैश का receipt up to five percent है एंड जितने टोटल पेमेंट्स किए हैं इस साल में उस पेमेंट में कैश का payment up to five percent है। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो गई, मींस दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हुई, कौन कौन सी, टोटल रिसिट में कैश का रिसिट फाइव परसेंट या उससे कम है एंड टोटल पेमेंट्स में जो कैश का पेमेंट है वो फाइव परसेंट या उससे कम है, तो बेटा यहां पे टर्नओवर की limit instead of one crore ten crore हो जाएगी। तो बिजनेस के केस में आपका टर्नओवर वन करोड़ से ज्यादा है या टेन करोड़ से ज्यादा है तो आपको यहां पे बेटा ऑडिट करानी पड़ेगी। अब एक और चीज समझना, मैं यहां पे कैश पेमेंट या कैश रिसिप्ट जब आप लेते हो तो ध्यान रखना, अगर कोई भी ऐसा चेक या डी डी है जो अकाउंट पे ही चेक नहीं है, जैसे बियरर चेक है या क्रॉस चेक है, तो वो तुम्हारा कैश ही माना जाएगा। अब एक और चीज समझना, अब बात आती है प्रोफेशन की, कि प्रोफेशन के केस में ऑडिट तब करानी है जब आपका ग्रॉस रिसिप्ट पूरे साल का फिफ्टी लाख से ज्यादा है। तो in case of the profession if your gross receipt is more than fifty lakh तब आपको ऑडिट करानी पड़ेगी। अब एक और चीज समझना, अगर आप फोर्टी फोर ए डी वाले में लेते हो, फोर्टी फोर ए डी सेक्शन है और उसमें अगर आप एट परसेंट या फिर सिक्स परसेंट से कम बताते हो एंड आपकी नेट टैक्सेबल इनकम है वो बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है तो आपको ऑडिट करानी पड़ेगी। या फिर फोर्टी फोर ए डी ए सेक्शन लेते हो और फोर्टी फोर ए डी ए आप नहीं ले रहे हो, बेसिकली वहां पे फिफ्टी परसेंट से कम इनकम बता रहे हो और आपका बेसिक एग्जेम्पशन है वो बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा नेट टैक्सेबल इनकम है तो आपको ऑडिट करानी पड़ेगी। एक और चीज समझना, अगर आपकी सेक्शन फोर्टी फोर ए ई है या forty four B B and forty four B B B है और इनमें जो परसेंटेज दे रखा है उससे अगर आप कम इनकम बताते हो तो जब आप उससे कम इनकम बताते हो तो अब आपको ऑडिट करानी पड़ेगी। ऑडिट कौन करेगा? चार्टर्ड अकाउंटेंट करेगा। ऑडिट जो है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट करेगा। कब तक ऑडिट की ड्यू डेट क्या रहती है? One month before the due date of return filing. तो नॉर्मली आपकी रिटर्न फाइलिंग की due date thirty first October होती है, तो उससे एक महीना पहले में थर्टीएथ सितंबर तक ऑडिट करेंगे। कौन से फॉर्म फाइल करते हैं? तो फॉर्म कौन से फाइल करने पड़ते हैं? Three C A and three C D या फिर three C B and three C D है, वो फॉर्म फाइल करने पड़ेंगे। फॉर्म अगर याद यहां पे नहीं रखोगे तो भी चलेगा। अब एक बात समझना, कुछ लोगों को ऑडिट नहीं करानी। एक तो ये forty four B and forty four B B A जो सेक्शन होती है कि नॉन रेजिडेंट इंडिया में शिप लेके आते हैं, एयरक्राफ्ट लेके आते हैं, उनको ऑडिट नहीं करानी। और दूसरी, अगर आप फोर्टी फोर ए डी या ए डी ए में अपनी इनकम बता देते हो, फोर्टी फोर ए डी में क्या होता है पता है आपको, एट परसेंट सिक्स परसेंट वाला, तो उसमें अगर आप अपनी इनकम बताते हो तो आपको ऑडिट कराने की जरूरत नहीं है। अगर आपने ऑडिट नहीं कराई तो यहां पे पेनल्टी लगेगी टू सेवेंटी वन बी में। पेनल्टी कितनी लगेगी? Point five percent of turnover, जो टर्नओवर है उसका पॉइंट फाइव परसेंट या फिर one lakh fifty thousand whichever is lower है उतने का आपको पेनल्टी लग जाएगा। चलिए अब अपन प्रिजम्पटिव सेक्शन पढ़ते हैं। सबसे पहली section forty four A D, forty four A D, A D A, A D A क्या, इधर देख करके, ठीक है। चलो फोर्टी फोर ए डी क्या बोलती है, ये छोटे छोटे बिजनेसेस के लिए है। लॉ मेकर्स बोलते हैं कि अगर कोई भी रेजिडेंट इंडिविजुअल है, रेजिडेंट एच यू एफ है, रेजिडेंट पार्टनरशिप फर्म है, बट एल एल पी को छोड़ के, एल एल पी को इस सेक्शन का बेनिफिट नहीं मिलता। तो resident individual, resident H U F या रेजिडेंट पार्टनरशिप फर्म है, जो कि टेन डबल ए वगैरह, एस ई जेड वगैरह, A T I S A, A T R R B के डिडक्शन क्लेम नहीं कर रहे। तो resident individual, resident H U F, resident partnership firm, और अगर वो बिजनेस कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? Business, this is business, business कर रहे हैं। और बिजनेस में भी फोर्टी फोर ए ई वाला बिजनेस नहीं होना चाहिए, एजेंसी बिजनेस नहीं होना चाहिए, कमीशन ब्रोकरेज वाला बिजनेस है वो नहीं होना चाहिए, एंड उस बिजनेस का turnover up to two crore है, बिजनेस का turnover up to two crore है, टू करोड़ से ज्यादा टर्नओवर नहीं होना चाहिए, तो असेसी सेक्शन फोर्टी फोर एडी ले सकता है। और अगर फोर्टी फोर एडी लेता है तो उसका पीजीबीपी का इनकम कैसे निकाला जाएगा पता है? टर्नओवर को सीधा मल्टीप्लाई कर दो एट परसेंट से, टर्नओवर का एट परसेंट is PGBP का इनकम। सपोज मैं बिजनेस कर रहा हूं और one crore fifty lakh is my turnover, तो मल्टीप्लाई बाय एट परसेंट कर दीजिए सीधा, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है, वो आपका पीजीबीपी का इनकम बन जाएगा। लेकिन एक चीज ध्यान रखना यहां पे गाइस, ये एट परसेंट की जगह असेसी सिक्स परसेंट ले सकता है अगर उसका टर्नओवर रियलाइज हो जाता है by account pay cheque, account pay demand draft और any mode of electronic clearing system through bank account up to the due date of return filing. Means return filing की जो ड्यू डेट आएगी थर्टी फर्स्ट जुलाई, अगर थर्टी फर्स्ट जुलाई से पहले पहले आपका टर्नओवर रियलाइज हो गया है by account pay cheque, account pay demand draft, any mode of electronic clearing system, तो गाइज आप जो है वो एट परसेंट की जगह यहां पे सिक्स परसेंट ले सकते हैं। अब एक और चीज समझना, इस सेक्शन में एक अमेंडमेंट हुआ है। अमेंडमेंट ये हुआ है कि आपको देखो ये सेक्शन कब मिलती है, जब आपका turnover up to two crore होना चाहिए, मींस टू करोड़ या उससे कम होना चाहिए। लेकिन गाइज यहां टू करोड़ की जगह ये लिमिट थ्री करोड़ हो जाएगी अगर आपका जो टोटल टर्नओवर है या ग्रॉस रिसिट है उसमें जो कैश का रिसिट है, जो कैश रिसीव्ड हुआ प्रीवियस ईयर में, वो फाइव परसेंट से ज्यादा नहीं है। मैंने क्या बोला कि अगर आपको टोटल अमाउंट रिसीव्ड हुआ है प्रीवियस ईयर में, उसमें जो कैश का पेमेंट है वो फाइव परसेंट से ज्यादा नहीं है आपके टर्नओवर का, तो उस पर्टिकुलर केस में आपका यहां पे लिमिट जो है ना, वो लिमिट बेटा टू करोड़ की जगह थ्री करोड़ हो जाएगा। तो मैंने क्या बोला, देखो समझने की कोशिश करना कि मैंने क्या बोला, नॉर्मली आप बिजनेस करते हो, टर्नओवर आपका टू करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए, लेकिन टू करोड़ की जगह थ्री करोड़ हो जाएगा अगर आपका जो टर्नओवर है उसमें करंट ईयर में जो टर्नओवर, प्रीवियस ईयर में जो रिसीव्ड हुआ पैसा, वो कैश में five percent of total turnover से ज्यादा नहीं है, तो यहां पे लिमिट थ्री करोड़ हो जाएगी। अब एक और चीज समझना, अगर कोई असेसी है वो फोर्टी फोर एडी के हिसाब से अपना इनकम बता देता है या फिर उससे ज्यादा इनकम बताना चाहता है, एट परसेंट सिक्स परसेंट से ज्यादा, तो क्या बता सकते हैं? Answer is yes. अगर आप ज्यादा बताओगे मोदी जी खुश होंगे, आपको शाबाशी देंगे करके, ठीक है। लेकिन अगर आप कम बताना चाहते हो तो क्या बता सकते हो? क्या एट परसेंट सिक्स परसेंट से कम बता सकते हो? बता तो सकते हो, बट अगर आप एट परसेंट सिक्स परसेंट से कम बताते हो एंड आपका net taxable income basic exemption से ज्यादा है, तो आपको ऑडिट करानी पड़ेगी और बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करनी पड़ेगी। अब एक और चीज समझना, यहां पे लॉ मेकर्स ये बोलते हैं कि जैसे आपने फोर्टी फोर एडी लिया, अगर आपने किसी ईयर में फोर्टी फोर एडी लिया तो बेटा जिस ईयर में लिया उसके अगले पांच साल तक आपको फोर्टी फोर एडी लेना पड़ेगा। अगर वो अगले पांच साल में किसी भी ईयर में फोर्टी फोर एडी नहीं लिया तो जिस ईयर में नहीं लिया उसके अगले पांच साल फिर फोर्टी फोर एडी का बेनिफिट आप नहीं ले सकते, और वो अगले पांच साल जिसमें फोर्टी फोर एडी नहीं लग रहा है उन ईयर में ऑडिट भी करानी पड़ेगी, आपको बुक्स ऑफ अकाउंट्स है वो भी बनानी पड़ेगी। नेक्स्ट सेक्शन आती है forty four A D A. Forty four A D A ये बोलती है कि अगर आप प्रोफेशनल्स हो एंड प्रोफेशनल में या तो रेजिडेंट इंडिविजुअल या रेजिडेंट पार्टनरशिप फर्म है other than L L P engaged in the profession, and आपका जो ग्रॉस रिसिप्ट है वो फिफ्टी लाख से ज्यादा नहीं है, लेकिन गाइस यहां फिफ्टी लाख की जगह आपका लिमिट है वो सेवेंटी फाइव लाख हो जाएगा अगर ग्रॉस रिसिप्ट में से आपका जो प्रीवियस ईयर में रिसीव हुआ वो कैश में अप टू फाइव परसेंट है, मींस फाइव परसेंट या उससे कम है, then you can take the seventy five lakh. तो आपका पीजीबीपी का इनकम कैसे निकालना है, जितना आपका ग्रॉस रिसिप्ट रहता है सीधा उसका फिफ्टी परसेंट कर दीजिए, वो आपका पीजीबीपी का इनकम। इससे ज्यादा बता सकते हैं, आंसर is yes. इससे कम बता सकते हैं, बता तो सकते हैं, बट अगर आप कम बताते हैं और आपका net taxable income basic exemption से ज्यादा है तो आपको ऑडिट करानी पड़ेगी, बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनानी पड़ेगी। अब एक बात समझना, फोर्टी फोर एडी और एडीए जब आप लेते हैं तो आपको क्वेश्चन ये आता है कि बाकी जो खर्चे हैं सेक्शन थर्टी से लेकर थर्टी सेवन के, क्या वो अलाउ होंगे? आंसर is no, वो अलाउ नहीं होंगे, ये मान लिया जाएगा वो deemed to be already allow. लेकिन आपको हर साल डब्ल्यूडीवी कैलकुलेट करते जाना पड़ेगा। अगर आप फोर्टी फोर एडी ले रहे हो, डेप्रिसिएशन अलाउ नहीं होता, बट आपको ब्लॉक में डब्ल्यूडीवी है वो एवरी ईयर कैलकुलेट करते रहना पड़ेगा। एक और चीज समझना, अगर आपने पार्टनर को रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट वगैरह दिया तो वो अलाउ है? Answer is no. एक और चीज समझना, फोर्टी फोर एडी एडीए लेते हो तो आपको एडवांस टैक्स भरने के लिए एक ही इंस्टॉलमेंट आएगी fifteen March of the previous year. Next section forty four A E. Forty four A E ये बोलती है कि अगर मान लो आप ट्रांसपोर्टर हो, ट्रांसपोर्टर का मतलब आप प्लाइंग, हायरिंग और leasing of the goods carriages के बिजनेस में हो, मींस आप ट्रांसपोर्टर हो एंड आपके पास किसी भी दिन पूरे प्रीवियस ईयर में टेन से ज्यादा व्हीकल नहीं है, means maximum vehicle can be the ten, ten से ज्यादा व्हीकल नहीं है, तो आप अपना पीजीबीपी का इनकम यहां पे प्रिजम्पटिव बेसिस पे बता सकते हो। तो अगर एनी पर्सन, कोई भी एसएससी हो, resident, non resident, individual, H U F, company, सबके लिए ये सेक्शन है। आपके पास दस से ज्यादा व्हीकल नहीं होने चाहिए at any time during the previous year, तो आपकी इनकम है वो प्रिजम्पटिव बेसिस पे बता सकते हो। कैसे? अगर जो हैवी गुड्स व्हीकल है उसके केस में वन थाउजेंड रुपीज पर टन ले लीजिए, one thousand rupees per ton of gross vehicle weight और unladen weight as the case may be for every month और पार्ट ऑफ the month. तो आप एक काम करिए, वन थाउजेंड रुपीज पर टन लेंगे of the gross vehicle weight, gross vehicle weight every month और पार्ट ऑफ the month. जैसे मान लो एक ट्रक है, वो हैवी व्हीकल है। हैवी व्हीकल का मतलब होता है कि ऐसा कोई भी व्हीकल, हैवी व्हीकल का मतलब होता है ऐसा कोई भी व्हीकल जिसका gross vehicle weight twelve thousand K G से ज्यादा है, मींस ट्वेल्व टन से ज्यादा है, जिसको बोलेंगे हैवी व्हीकल।
मान लो मेरे पास में एक ट्रक है जिसका ग्रॉस व्हीकल वेट है वो पच्चीस टन है, तो twenty five ton this is more than twelve ton, तो ये हैवी व्हीकल है। तो एवरी ईयर का इनकम कितना हो जाएगा, वन टन का one thousand, सो twenty five ton का twenty five thousand, so twenty five thousand rupees every month का इनकम हो जाएगा उस ट्रक का, एवरी मंथ और पार्ट ऑफ the month. जैसे मान लो मैंने कोई ट्रक एक्वायर किया, वो छब्बीस जनवरी को किया, तो जनवरी में मेरे पास फाइव डेज है, तो भी क्या पूरा लेना पड़ेगा मंथ का? Answer is yes. लेकिन जो अदर व्हीकल है, अदर व्हीकल के केस में आप एक काम करिए, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड है पर मंथ और पार्ट ऑफ the month है, वो आपका इनकम माना जाएगा। एक और चीज समझना, क्या आप इससे ज्यादा इनकम बता सकते हो? आंसर is yes, बता सकते हो, बट इससे कम इनकम बताना है तो फिर आपको ऑडिट करानी पड़ेगी, बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनानी पड़ेगी। एक और चीज समझना, इस सेक्शन का बेनिफिट तभी मिलेगा जब आपके पास मैक्सिमम दस से ज्यादा व्हीकल नहीं होने चाहिए, means maximum can be ten. अगर एक भी दिन आपके पास इलेवन व्हीकल हुए, आप इस सेक्शन का बेनिफिट नहीं ले सकते। एक और चीज समझना, बहुत बार क्या होता है, मान लो व्हीकल आपने ला तो लिया लेकिन उसको पुट टू यूज उस मंथ में नहीं किया, पुट टू यूज अगले मंथ में किया, तो भी क्या इस मंथ के लिए आपको ये सेक्शन में इनकम बताना पड़ेगा? आंसर is yes, because इस सेक्शन में पुट टू यूज की बात ही नहीं हुई, इस सेक्शन में ओन की बात हुई है। अगर आप व्हीकल को ओन करते हैं तो इस ईयर में आपको इनकम, इस मंथ में आपकी इनकम बताना पड़ेगा, भले आपने उसको पुट टू यूज नहीं किया। एक और चीज समझना, इस सेक्शन में यह बोला है कि अगर मान लो आप कोई रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट देती है पार्टनरशिप फर्म पार्टनर को, तो क्या वो रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट अलाउ होगा? आंसर is yes, वो रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट है वो प्रिजम्पटिव इनकम के सामने अलाउ हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, यहां पे भी खर्चे अलाउ नहीं होंगे और हर साल है वो आपको डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते रहना पड़ेगा। You got my point और not? Yes. अब एक बात समझ, अभी ये लास्ट सेक्शन है आपके P G B P की, सेक्शन चालीस क्लॉज नंबर बी। ये क्या बोलती है कि अगर कोई पार्टनरशिप फर्म है, वो पार्टनरशिप फर्म अपने पार्टनर को इंटरेस्ट देती है, रेम्यूनरेशन देती है, बोनस देती है, कमीशन देती है, सैलरी देती है, तो कितना अलाउ होगा? तो एक बात समझना, कोई भी पार्टनरशिप फर्म है या एल एल पी है, वो अपने पार्टनर को जो रेम्यूनरेशन देती है, इंटरेस्ट देती है, वो अलाउ होता है या नहीं अलाउ होता? तो देखो उसके लिए पांच कंडीशन है। पहली कंडीशन यह है कि रेम्यूनरेशन तभी अलाउ होता है जब आपने वर्किंग पार्टनर को दिया। अगर आपने स्लीपिंग पार्टनर को दिया तो रेम्यूनरेशन अलाउ नहीं है। रेम्यूनरेशन तभी अलाउ है जब आपने वर्किंग पार्टनर को दिया, लेकिन इंटरेस्ट है वो आप स्लीपिंग पार्टनर, वर्किंग पार्टनर दोनों को दे सकते हैं। दूसरी कंडीशन यह है कि रेम्यूनरेशन एंड इंटरेस्ट तभी अलाउ होगा जब authorised by the partnership deed होना चाहिए, पार्टनरशिप डीड से ऑथोराइज्ड होना चाहिए। तीसरी कंडीशन यह है कि रेम्यूनरेशन एंड इंटरेस्ट है वो तभी अलाउ होता है जब वो प्रोस्पेक्टिवली है, रेट्रोस्पेक्टिवली नहीं होना चाहिए। रेट्रोस्पेक्टिवली का मतलब होता है पहले से। एक बात बताओ, जैसे मान लो अपनी पार्टनरशिप फर्म है, आप और मैं पार्टनर है, हमारी पार्टनरशिप डीड में कुछ भी रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट का लिखा हुआ नहीं है। हम क्या करते हैं, आज डीड को अमेंड करते हैं और हम बोलते हैं कि फर्स्ट अप्रैल से हमको रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट मिलना चाहिए, और आज डीड को अमेंड कर रहे हैं, तो क्या फर्स्ट अप्रैल से अलाउ होगा? ना बाबू ना, आज या उसके बाद में जो आप रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट दोगे वो पार्टनरशिप फर्म को अलाउ हो जाएगा। एक और चीज समझना, पार्टनर को जो इंटरेस्ट देते हैं उसके कैपिटल पे या फिर लोन पे, वो मैक्सिमम अलाउ होता है twelve percent per annum simple interest की रेट से। तो maximum twelve percent per annum simple interest की रेट से इंटरेस्ट अलाउ होता है। लेकिन बेटा आपका रेम्यूनरेशन कितना अलाउ होता है? तो रेम्यूनरेशन मैं आपको बताऊं बुक प्रॉफिट बेसिस अलाउ होता है।
बुक प्रॉफिट बेसिस का मतलब होता है कि भैया बुक प्रॉफिट पहले कैलकुलेट कर लो। अब आप बोलोगे बुक प्रॉफिट किसको बोलते हैं, तो बुक प्रॉफिट का मतलब एक काम करो, सबसे पहले करंट ईयर का उस पार्टनरशिप फर्म का पीजीबीपी का इनकम निकालो। क्या निकालो? पीजीबीपी का इनकम। लेकिन पीजीबीपी का income just before remuneration, remuneration less करने से पहले पीजीबीपी का इनकम निकालो, रेम्यूनरेशन लेस मत करो। सर इंटरेस्ट लेस करना है यानी इंटरेस्ट ट्वेल्व परसेंट तक लेस कर दो, बट रेम्यूनरेशन लेस मत करो। अगर लेस कर रखा है तो उसको वापस से एड बैक कर दो करके, ठीक है, that is called your book profit. लेकिन एक चीज ध्यान रखना, यहां बुक प्रॉफिट निकालते टाइम आपको करंट ईयर का डेप्रिसिएशन तो लेस करना ही पड़ेगा, लेकिन तुम्हारा पुराना कोई अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन है ना, पुराना कोई अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन है तो वो भी आपको लेस करना पड़ेगा, वो आपका आ जाएगा बुक प्रॉफिट। अब एक और चीज समझना, जो बुक प्रॉफिट होता है ना उसमें एक काम करो, फर्स्ट थ्री लाख तक का बुक प्रॉफिट है उस पर आप बुक प्रॉफिट का नाइंटी परसेंट और one lakh fifty thousand whichever is higher low, means first three lakh of book profit पे बुक प्रॉफिट का नाइंटी परसेंट और one lakh fifty thousand whichever is higher low, and आपका बैलेंस बुक प्रॉफिट जो है उस पे बैलेंस बुक प्रॉफिट पे बुक प्रॉफिट का सिक्सटी परसेंट ले लीजिए, इतना मैक्सिमम आपको रेम्यूनरेशन अलाउ होगा। तो जो ये रेम्यूनरेशन अलाउबल रेम्यूनरेशन आया और एक्चुअल रेम्यूनरेशन कितना है, which ever is lower रहेगा उतना रेम्यूनरेशन है वो पार्टनरशिप फर्म को अलाउ हो जाएगा। एक और चीज समझना, पार्टनरशिप फर्म को जितना रेम्यूनरेशन अलाउ होता है ना उतना का उतना पार्टनर के हाथ में टैक्सेबल होता है, एंड जितना डिसअलाउड होता है वो पार्टनर के हाथ में शेयर ऑफ प्रॉफिट माना जाता है और वो एग्जेम्प्ट हो जाता है। तो यहां पे आपका कंप्लीट हो जाता है पीजीबीपी का टॉपिक। उसके बाद में लास्ट में ये इंटरेस्ट वाला पॉइंट दे रखा है, ये आप नहीं भी पढ़ोगे तो चलेगा इंटरमीडिएट में। अब एक बात समझना, पीजीबीपी के क्वेश्चन एग्जाम में कैसे आते हैं, तो पीजीबीपी के क्वेश्चन सॉल्व करने के दो तरीके हैं। पहला है तुम्हारा डायरेक्ट मेथड और दूसरा है इनडायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड क्या होता है, बड़ा सिंपल है कि डायरेक्ट मेथड में क्या करना है कि आप एक काम करिए, जो आपकी इनकम होती है सेक्शन अट्ठाईस में जो दे रखी है और इकतालीस में जो दे रखी है, पहले आप इनकम ले लीजिए और उस इनकम में से जितने भी खर्चे हैं ना वो खर्चे आप लेस कर दीजिए। इनकम लीजिए और इनकम में से जितने भी खर्चे हैं, खर्चे में section thirty, thirty one, thirty two, thirty five, thirty five D, D D A, A D, thirty six and thirty seven, इसके जो खर्चे वो लेस कर दीजिए, आपको पीजीबीपी का इनकम मिल जाएगा। लेकिन गाइस ये डायरेक्ट मेथड आपको तब फॉलो करना है जब आपको रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट दे रखा है। अगर एग्जामिनर जैसे किसी डॉक्टर का, किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट का रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट दे दे तो आपको डायरेक्ट मेथड से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। लेकिन अगर आपको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दे रखा है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट दे रखा है, तो बेटा आपको इनडायरेक्ट मेथड फॉलो करना रहता है। इनडायरेक्ट मेथड में क्या होता है, सबसे पहले you will start with the net profit as per P and L account. ये आपके अकाउंट्स के पी एंड एल के हिसाब से प्रॉफिट दे रखा होता है। उसमें पी एंड एल के डेबिट में जो जो खर्चे डिसअलाउड हो रहे हैं उसको एड बैक कर दो, जो जो खर्चे पी एंड एल के डेबिट में डाले हैं और वो डिसअलाउड हो रहे हैं उसको आप एड बैक कर दो। एंड अगर पी एंड एल के क्रेडिट में कोई ऐसी इनकम डाल रखी है जो इस हेड में नहीं आ रही वो लेस कर दो।
अब एक और चीज समझना, या फिर कोई ऐसा एक्सपेंडिचर है जो अलाउ होना चाहिए और आपने पी एंड एल के डेबिट में नहीं डाला तो उसको भी आप लेस कर दो। या फिर कोई ऐसी इनकम है जो वो इनकम हुई है लेकिन आपने पी एंड एल के क्रेडिट में नहीं डाली तो उसको आप इनकम को ऐड कर दो। तो कुल मिला के मैं बताऊं ऐड क्या क्या होगा, एक तो डिसअलाउड है वो ऐड कर दो, अलाउ है वो लेस कर दो करके, ठीक है। अब एक चीज समझना, अगर कोई ऐसी इनकम है जो आपने पी एंड एल के क्रेडिट में नहीं डाली तो आप उसको ऐड करना पड़ेगा, इनकम है ऐड हो जाएगा। या फिर कोई ऐसी एक्सपेंडिचर है जो पी एंड एल के डेबिट में नहीं डाला बट डालना चाहिए तो उसको आप लेस कर दो, आपको मिल जाएगा पीजीबीपी का इनकम। और ये पीजीबीपी का इनकम है, इस पे फिर आपको टैक्स भरना पड़ेगा। तो यहां पे आपका पीजीबीपी वाला टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाता है। मैंने क्लास में बहुत सारे क्वेश्चन कराए हैं और टोटल इनकम के कुछ क्वेश्चन आपको मैं सुपर थर्टी जो होगा वो सुपर थर्टी में भी मैं आपको दूंगा, और सुपर थर्टी अगर आप ढंग से करके जाओगे तो आपको बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है वो आपको मिलने वाले हैं टोटल इनकम के। चलिए अब गाइस एक और चीज बता दूं, अभी आपके एग्जाम में टाइम है वो बहुत कम बचा है। अभी आप हंड्रेड परसेंट पढ़ाई में लग जाइए, आपके लिए बाकी कुछ भी चीजें नहीं है, इधर उधर की चीजें, डिस्ट्रक्शन की चीजें वो सब नहीं करना है। Only just focus to your study. और अगर आप स्टडी को फोकस करेंगे तो आप अच्छे मार्क्स से एग्जाम में क्लियर कर सकते हैं। और एक और बात बता दूं, मेरे पास ये इंटरनल इन्फॉर्मेशन है कि इस बार का एग्जाम का रिजल्ट बहुत अच्छा रहने वाला है। तो जो आप एग्जाम दे रहे हो इसका रिजल्ट अच्छा रहने वाला है। सो जस्ट अपने आप को ऑल is well बोलिए एंड उसके लिए प्रिपेयर करना चालू करिए, अच्छे से प्रिपेयर करिए, अपनी पूरी मेहनत लगा लीजिए, जी जान लगा लीजिए, तैयारी करिए कि रैंक लाएंगे। एक बात बताओ, रैंक आना नहीं आना अलग बात है, तैयारी तो कर ही सकते हैं, ट्राई तो कर ही सकते हैं करके, ठीक है। Because जब आप ट्राई करते हो माउंट एवरेस्ट फतेह करने की, कि माउंट एवरेस्ट पे चढ़ना है, वो आप तैयारी करते हो, तो फिर छोटे मोटे पहाड़ पे तो चढ़ ही जाते हैं, भले माउंट एवरेस्ट नहीं चढ़े क्या फर्क पड़ता है। तो तैयारी रैंक की करो, आ जाए तो ठीक है, नहीं आए तो इतना तो होना चाहिए कि एटलीस्ट अपन पास हो पाए करके, पास होने लायक है, वो मार्क्स आ जाए, अच्छे मार्क्स आ जाए, एग्जेम्पशन आ जाए, वो तो अपन ट्राई कर ही सकते हैं। So guys best of luck for your examination. बाकी अपन अगले रिवीजन लेक्चर में मिलने वाले हैं।